हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut live. तो भाई कैसे हो आप सभी? I am sure कि सब बहुत हैप्पी होंगे, है ना। राजस्थान वाले तो खासकर बहुत हैप्पी होंगे क्योंकि उनका पेपर मेंटल एबिलिटी का तो भाई बिल्कुल इजी आया था और I am sure कि आपने बिना टाइम वेस्ट किए उस पेपर को बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा, है ना। देखो ये जो पेपर था ना वो बहुत इजी था, साथ ही साथ बहुत कम बच्चों ने भी अप्लाई किया था और उसमें से भी बहुत कम बच्चे ऐसे थे जो सेंटर पर पहुंच पाए। तो आप में से जिन्होंने तैयारी करी थी और जिन्होंने ये पेपर दिया था भाई उनको अच्छा करने से अब कोई नहीं रोक सकता। तो जो पेपर देकर आए हैं और यहाँ पर स्माइलिंग फेस लेकर बैठे हैं उनका खुश होना बनता है। तो चलिए देखते हैं आज हमारा कि क्या था पेपर और जो आप सॉल्व करके आए हो वो ठीक हुए या नहीं हुए। तो आज आप मैच करना मेरे साथ, हम देखेंगे वन बाय वन आपके क्वेश्चंस। वैसे जो रिपीट हो रहे हैं या जिनमें सेम ट्रिक लगेगी वो आप मुझे पता है कि कर ही आए होंगे, बट देख लेते हैं एक बार कि क्या है हमारा पेपर। हम जो करने जा रहे हैं डिस्कस वो राजस्थान का करने जा रहे हैं भाई स्पेशली, ठीक है। तो राजस्थान के बच्चों आपका जो पेपर था ना उसमें 80 जो क्वेश्चंस थे आउट ऑफ 100 वो तो भाई बिल्कुल इजी थे और मुझे पता है कि आपने बिना टाइम वेस्ट किए हुए 80 क्वेश्चंस तो बहुत स्मूथली अटेंड किए होंगे। किए या नहीं किए बताइए जरा। इतने इजी थे। ये जो 7 मॉडरेट है ना उसमें भी ऐसा नहीं था कि बहुत ज्यादा टाइम लगा, ये था कि इनके मुकाबले थोड़े से डिफिकल्ट रहे होंगे, थोड़े से, बहुत ज्यादा नहीं, उनसे हल्के से डिफिकल्ट 13 क्वेश्चंस थे, डिफिकल्ट नहीं बट थोड़ा सा टाइम लगने वाले, ठीक है। तो 80 क्वेश्चंस तो बिल्कुल ऐसे जो आप देखते रिप्लाई कर रहे थे और भाई 7 में हल्का फुल्का टाइम लग रहा और 13 में थोड़ा सा टाइम। बाकी क्वेश्चन कोई भी ऐसा नहीं था कि जिसमें आप बिल्कुल स्टक हो जाओ, बिल्कुल अटक जाओ और आंसर ना मिले, है ना ऐसी बात। बताओ जरा सबका कैसा हुआ पेपर और सबने इजीली किया या नहीं किया? भाई मेंटल एबिलिटी तो इतनी इजी आई हुई थी कि बच्चों आपके तो 100 आउट ऑफ 100 आने चाहिए मेंटल एबिलिटी में। आएंगे? चलिए बहुत अच्छी बात है, आएंगे तो हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन और देखते हैं कि क्या थे हमारे क्वेश्चंस। अब जैसे फर्स्ट ये आया हुआ था आर वी ए जी एन और यहां पर है क्वेश्चन मार्क और चार जो ऑप्शन थे उसमें से बताना था कि यहां पर क्या आएगा, ठीक है। अब इस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपने बहुत की होगी और हमने भी अपनी जो प्रिपरेशन मैराथन थी ना शुरू में जो हमने सैटरडे को की थी उसमें भी इस तरह के क्वेश्चंस बताए थे। यहाँ पर क्या करना था आपको, इनकी पोजीशन देखनी थी कि जो अल्फाबेटिक सीरीज में है इनका नंबर क्या बनता है, उसी से ही आपका आंसर निकल जाना था। अब देखो अगर आपको याद था तो बहुत इजीली इनके नंबर आप बता सकते हो। आर का नंबर 18 होता है ना, 18, और भाई वी का नंबर होता है 22, ए का नंबर होता है 1, जी सेवन होता है, जी सेवन कंट्रीज होती है ना उनका सबमिट हम करते हैं।
एन होता है फोर्टीन, एम होता है तेरह, तो एन होता है फोर्टीन। अब अगर इनको बहुत ध्यान से देखें तो इसमें क्या-क्या नंबर ऐड होकर नेक्स्ट नंबर बनता जा रहा है, सिर्फ वो बात हमें देखनी थी। देखो अठारह में चार ऐड किए तो बाईस बने, बाईस में कितने ऐड करेंगे कि एक बन जाएगा। अब बाईस में क्या ऐड करें कि एक बन जाए, तो ऐसे नहीं देखना इसको, इसमें देखना है कि जब Z के बाद A आएगा तो Z का मतलब छब्बीस, यहाँ पर लिखी मान लो Z, तो Z का मतलब छब्बीस, तो A का मतलब हो गया यहाँ पर सत्ताईस, ठीक है। तो A का मतलब क्या हो गया सत्ताईस, तो ये मतलब हो गया यहाँ पर फाइव। फिर वन में क्या ऐड करें तो सेवन बन जाए सिक्स, यहाँ पर क्या ऐड किया सेवन, और आगे हमें एट करना है ऐड। तो भाई फोर्टीन में एट ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, फोर्टीन में एट ऐड करेंगे तो क्या बनेगा बताओ, फोर्टीन में एट ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, और वही हमारा आंसर है, ठीक है। क्या लिखेंगे बताइए भाई, एट ऐड करने के एन के बाद चलो बता दो एट्थ क्या आएगा, एन के बाद एट्थ आएगा भाई हमारा क्या नंबर, एन के बाद एट्थ क्या आएगा वी, क्या बनेगा एन के बाद एट्थ वी। तो यहां पर हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या बनेगा, ऑप्शन टू वी। चलो अब है नेक्स्ट भाई, नेक्स्ट है हमारा A C F H K M P R. अब यहां भी अगर हम देखें, स्टार्टिंग वाला ले लो चाहिए, ए एफ के पी, ठीक है। अगर हम ए और एफ में देखें तो कितना कितना ऐड हो रहा है, ए और एफ में देखें तो कितना कितना ऐड हो रहा है फाइव, इसमें कितना ऐड हो रहा है फाइव, ये कितना ऐड होकर आ रहा है फाइव। तो पी में फाइव ऐड करके क्या बनेगा, पी में फाइव ऐड करके क्या बनेगा, Q R S T U, और यू है हमारे पास दो, ये भी है और यहां भी है, तो हम कौन सा देखेंगे, एक्स लेंगे या डब्ल्यू लेंगे, तो उसके लिए पीछे वाला देख लो भाई। पीछे है हमारा यहाँ पर सी एच एम और आर, क्या है सी एच एम और आर, तो यहाँ पर इसका मतलब है हमारा आ जाना चाहिए डब्ल्यू, क्या बन जाना चाहिए डब्ल्यू, क्योंकि सी के बाद एच कब आता है, काउंट करके देखो, D E F G H, यहां भी हमें क्या ऐड करना है, फाइव ही ऐड करना है, तो आर के बाद फाइव ऐड कर लो, S T U V W. तो करेक्ट आंसर यहां से बना भाई यू डब्ल्यू, तो करेक्ट ऑप्शन आपका हो गया ऑप्शन सी। अब बताना जरा कौन कौन से इसमें ऑप्शन सी ही लगाकर आए थे, कोई ऐसा तो नहीं है जो you x लगाया या फाइव फाइव करते हुए जाना था ना, हाँ कौन कौन करके आए, चलिए वेरी गुड, सभी ठीक करके आए इसको, ये तो बहुत अच्छी बात हो गई भाई।
आगे देखो, आगे है ये था हमारा एन जेड। अब देखो, देखो एक बात, इसमें कोई भी अलग क्वेश्चन है ही नहीं, यानी कि शुरू के जो चार पांच क्वेश्चन थे वो सारे के सारे ही अल्फाबेट से रिलेटेड, और उसमें भी सिर्फ उनकी पोजीशन कि अगर हमने सिर्फ ये याद रख लिया कि उनका क्या नंबर है तो हम इजीली पता लगा रहे हैं। अब यहाँ पर भी सेम वही चीज, और ये तो और भी इजी। कैसे, इसका फर्स्ट लेटर देखो एन एम, एन के बाद ओ पी क्यू आर, मतलब यहां आना चाहिए एस, ठीक है। अब एस कहां पर है, एस तो एक में ही है, तो करेक्ट ऑप्शन यहां से सीधा सा हमारा ऑप्शन फोर ही बन गया। अब बताओ इसमें क्या बना मुश्किल, कुछ भी मुश्किल नहीं था, यानी कि हमें तो दूसरा देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, सीधा हमने फर्स्ट फर्स्ट लेटर देखा एन ओ पी क्यू आर और एस, और एस देखो ऑप्शन में, ऑप्शन भी इतने इजी लिखे हुए हैं कि एस वाला कहीं दूसरा कोई है ही नहीं, यानी कि एग्जामिनर चाहता ही नहीं कि आप कंफ्यूज हो और मैट में तो टाइम वेस्ट करें, तो फटाफट से अपना आंसर फोर पर लगा दीजिए। तो आप लोगों ने वैसे कितने सेकंड लिए इस क्वेश्चन को करने में? बेटा ये राजस्थान स्टेट का है, कुछ बच्चे पूछ रहे हैं ना कौन सी स्टेट का है, तो ये राजस्थान स्टेट का है बच्चों। वैसे हर स्टेट का पेपर ही बहुत ईजी आया था, तो आप लोगों के स्टेट का पेपर कैसा था आप बता सकते हो, या आपको कैसा लगा, ठीक है। चलो अगला जो क्वेश्चन था वो भाई इस तरह से था, इसमें ये वर्ड लिखे हुए थे R A D I U S, R A D S I U. तो अगर बहुत ध्यान से आपने देखा हो इसमें तो क्या था इसमें, देखो ये तो सेम ही दिख रहा है, R A D R A D R A D R A D, but कमाल की बात ये है कि ऑप्शन में भाई क्या है हमारे यहाँ पे, आर ए डी इसमें है, किसमें है, आर ए डी इसमें है। तो क्या हम डायरेक्टली यहां से फिर थ्री को ही टिक कर दें, थ्री को टिक कर दें, या और भी ऑप्शन हमें चेक करने चाहिए, बताइए, और भी ऑप्शन चेक करने चाहिए या खाली थ्री को टिक कर दें? थ्री को ही कर सकते हैं क्योंकि ऑप्शन में ही इतना डायरेक्ट आंसर छुपा हुआ है। देखो R A D R A D R A D R A D, आगे वाले तो हमने देखे ही नहीं क्योंकि सारे ऑप्शन में आर ए डी सिर्फ थर्ड में ही था और थर्ड हमने टिक कर दिया। लेकिन अगर जिसने इस जो ट्रिक है या जो ये क्वेश्चन में लिखा हुआ था उसको समझ लिया भाई, वो इसको जल्दी से कर पाएगा। अगर आप में से कुछ जो थे इस ट्रिक को नहीं पकड़ पाए तो उन्होंने इसको जरूर देखा होगा, किसको, इस चीज को, I U S S I U, ये वाली चीज और ये वाली चीज, इससे भी कर सकते हो। कैसे, मान लेते हैं हम आई का मतलब वन हो गया, इसका टू हुआ, इसका थ्री हो गया, तो अब एस पहले है तो क्या हो गया थ्री वन और टू, एस का मतलब थ्री हुआ, ये टू और ये वन, यू का मतलब मान लो टू है, आई का मतलब वन है और थ्री है, तो अगला क्या बन जाएगा, अगला बन जाएगा भाई टू थ्री वन। तो टू का मतलब है यहां से यू, और वन का मतलब है आई और इसका मतलब है एस, तो यही लिखा हुआ है यू एस आई। तो आप में से कुछ ने ऐसे भी किया होगा इसको करने में, बट आप देख ही रहे हो इसको करने में दो चार सेकंड या हो सकता है उससे ज्यादा सेकंड आपने लगा दी हो, तो भाई उतना टाइम भी इसमें वेस्ट करने की जरूरत थी नहीं, है ना। सिर्फ आपने ऑप्शन देखे R A D R A D और कहीं पर और ऐसा ऑप्शन था ही नहीं, तो ऑप्शन थ्री है, ठीक है। अब बताओ जरा मुझे कि कितने बच्चों ने इसको विद इन सेकंड किया और कितनों ने थोड़ा सा टाइम लेकर किया पर करेक्ट किया। हम्म, बहुत जल्दी किया, चलिए वेरी गुड। अगला देखो आगे, ये के टू जेड, इसमें क्या कर दिए, लेटर ही यूज कर रहा है, बस बीच में क्या डाल दिए, नंबर्स डाल दिए। बीच में क्या डाल रखे हैं यहाँ पे, नंबर्स डाल रखे हैं, और नंबर की भी सीक्वेंस है, देखो टू थ्री फोर, तो अब ये तो पता चल गया भाई अगला नंबर बीच में तो फाइव ही आने वाला है। क्या आने वाला है, फाइव ही आने वाला है। बट यहाँ पर एग्जामिनर थोड़ा सा स्मार्ट है कि भाई सब में फाइव है, तो हम इसमें सेकंड में क्या देखो टी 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 टी, सबका फर्स्ट टी है, तो फर्स्ट वाला तो देखने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि सब में टी है तो आंसर हमें मिलेगा नहीं। तो बताइए क्या आंसर इसमें आएगा, लास्ट का देखकर बताइए कि क्या आंसर इसमें आना चाहिए। यहाँ पर है जे, यहाँ एन, वहां एस, तो क्या बनना चाहिए इसका आंसर, क्या क्या ऐड करके आना चाहिए, जे। जे में कितने ऐड करोगे कि एन बन जाए, काउंट करके देख लो, K L M N fourth number पर है, चार चार ऐड करने हैं, इसमें चार ऐड किए और इसमें भाई चार ऐड कर दो, वो यहाँ पर आ जाएगा। तो एस के बाद चार ऐड करेंगे तो क्या आएगा, T U V W. W कहाँ है भाई, डब्ल्यू इसमें नहीं है, तो चार ऐड कर लेना, तो चार ऐड करके क्या आएगा, आओ इसका मतलब है फोर नहीं करने, यहाँ पर फाइव करना है भाई, यहाँ पर फाइव ऐड करके एस आ रहा है और यहाँ पर फिर सिक्स ऐड करके आएगा, ठीक है। तो सिक्स ऐड करके आएगा तो क्या बनेगा, वाई, क्या बनेगा, वाई। आर के बाद सिक्स ऐड कर दो, R S T U V W X Y, तो करेक्ट आंसर यहां से बन गया हमारा टी फाइव वाई। तो ये भी इजी था, सिंपल सिंपल क्वेश्चन और सिंपल सिंपल आंसर। तो भाई अगर थोड़ी सी भी आपने तैयारी करी होगी और हमारी जो मैराथन क्लास थी सैटरडे को देखी होगी, तो मेरे ख्याल से इन क्वेश्चंस में तो बच्चों कोई प्रॉब्लम रही नहीं होगी, है ना। तो बताइए जरा आपको क्या लगता है कि आपके कितने स्कोर हो सकते हैं इसमें।
चलो आगे देखते हैं। आगे है इसका ऑप्शन तो ए आ गया। आगे है हमारा इस तरह का क्वेश्चन। अब भाई ये क्वेश्चन भी अगर कोई बच्चा बाय चांस गलत कराया तो इसका मतलब तो भाई बिल्कुल भी ध्यान से क्वेश्चन को नहीं पढ़ा, है ना। क्या था इस क्वेश्चन में, देखो कितना इजी था। टू थ्री फाइव, यानी कि टू में क्या ऐड करें कि टू और थ्री को ऐड करें तो क्या बन रहा है यहाँ पर, सीधा सीधा फाइव बन रहा है। क्या बन रहा है, सीधा सीधा फाइव बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। इस फाइव में ये थ्री ऐड कर रहे हैं तो भाई एट बन रहा है, ठीक है। एट में फिर फाइव ऐड कर रहे हैं तो थर्टीन बन रहा है, और थर्टीन में अगर ऐड कर दें तो नेक्स्ट बन जाना चाहिए। तो थर्टीन में अगर हम एट ऐड कर देंगे तो भाई कितना बन जाएगा, ट्वेंटी वन। कितना बन जाएगा, ट्वेंटी वन। तो यहां से करेक्ट ऑप्शन बिल्कुल सीधा सीधा हमारा क्या आ गया, ट्वेंटी वन। सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस नंबर को ऐड करना है, आपका आंसर आपके सामने है, है ना। क्या करना था, दो और तीन को ऐड करके पांच, और पांच और तीन को ऐड करके आठ, आठ और पांच को ऐड करके तेरह, तेरह और आठ को ऐड करके इक्कीस, इक्कीस और तेरह ऐड करके भाई चौंतीस आ गया। हाँ इक्कीस, सभी इक्कीस करके आए हो, चलिए बहुत अच्छी बात है ये तो भाई। चलो अच्छा, अब ये भी बता दो कि कोई ऐसा भी है जो यहाँ पर ट्वेंटी वन ना करके आया, कुछ और ही लिखा आया हो या कुछ और ही टिक करके आया हो बाय चांस बाय मिस्टेक, हम्म ऐसा तो नहीं है ना, क्योंकि इतना इजी क्वेश्चन भी रॉन्ग करेंगे तो बच्चों फिर तो गड़बड़ है। चलो चलो, सब कह रहे हैं भाई हम इक्कीस ही करके आए तो बहुत अच्छी बात है। आगे देख लेते हैं, करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन टू ट्वेंटी वन। आगे है हमारा eight, twenty four, twenty eight, one forty, one forty six, ये ये और आगे क्वेश्चन मार्क पूछा हुआ है। अब आप देख रहे हो कि सेम सेम से क्वेश्चन चल रहे हैं। पहले जो क्वेश्चन थे वो लगभग फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस ऐसे थे जो अल्फाबेटिक सीरीज पर ही थे सारे के सारे। उसमें भी सिर्फ क्या था, पोजीशन हमें पता होनी चाहिए थी, उसमें कितना कितना ऐड करके नेक्स्ट बन रहा है वही चीज निकालनी थी। अब देख रहे हो कि नंबर सीरीज चल पड़ी है, तो नंबर सीरीज या फिर कहो कि सीरीज से कितने सारे क्वेश्चंस थे, कुछ अल्फाबेट्स की फॉर्म में, कुछ नंबर्स की फॉर्म में और कुछ मिक्स की फॉर्म में। तो यानी कि ये आपको पहले ही बताया गया था कि इंपॉर्टेंट चैप्टर है, करनी है तैयारी तो भाई करी होगी तो बहुत सारे क्वेश्चंस तो इसके अटेम्प्ट हो गए होंगे। अब यहां से देखकर पता चल रहा है क्या आएगा, ये देखो एट और ट्वेंटी फोर का क्या रिलेशन बन रहा है। एट को किससे मल्टीप्लाई करें कि ट्वेंटी फोर आ जाए, थ्री से, तो इसका मतलब इसको मल्टीप्लाई किया हुआ है थ्री से, ठीक है। उसके बाद ट्वेंटी फोर में क्या ऐड करें कि ट्वेंटी एट बन जाए, चार ऐड किया हुआ है।
ठीक है, अब इस चार को किससे मल्टीप्लाई करें कि 140 बन जाए। मल्टीप्लाई इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि 28 के बाद सडनली बड़ा नंबर आ गया ना, तो भी बड़ा नंबर आ जाएगा तो मल्टीप्लाई करके आएगा, वो ऐड सब्ट्रैक्ट करके तो आएगा नहीं। तो कितना बनेगा, किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव से कर सकते हैं, आठ पंजे चालीस और आठ दूनी दस और चौदह आ गया इसमें, तो फाइव से मल्टीप्लाई। यहाँ पर भाई सिक्स ऐड किया हुआ है, फिर आगे किया हुआ है सेवन से मल्टीप्लाई, आगे किया हुआ है भाई एट ऐड, और नेक्स्ट जो नंबर आएगा वो आएगा नाइन से मल्टीप्लाई करके। ठीक है, नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, ट्वेंटी सेवन और nine, nine to seven zero, और नाइन टू सेवन जीरो है भाई ऑप्शन फोर, है ना। तो करेक्ट आंसर यहां से क्या हुआ, ऑप्शन फोर। तो कितने बच्चे इसको करके आए हैं, nine two seven four correct, correct कितने करके आए हैं नाइन टू सेवन जीरो को करके आए हो आप सही। चलिए बहुत अच्छी बात है, जो जो लिख रहे हैं कि सही करके आए हैं, सही करके आए हैं, बहुत अच्छी बात है भाई। इसका मतलब तो आप लोग तो सारे क्वेश्चन सही करके आए हो, क्योंकि अभी तक किसी भी बच्चे ने ऐसा लिखा ही नहीं कि भाई रॉन्ग करके आए हैं। तो इसका मतलब कि हंड्रेड नंबर तो आपके मेंटल एबिलिटी के पक्के माने हम, है ना। तो चलो फिर आगे बताओ कि कौन कौन से क्वेश्चन सही हैं। अगला देखो two nine three twenty eight four, और मुझे लगता है कि आप लोगों को बिलीव भी नहीं हो रहा होगा पेपर देते हुए कि आप जो ये पेपर कर रहे हो वो NTSE की मेंटल एबिलिटी है, है ना। वैसे पैटर्न में कोई चेंज नहीं था, जैसे लास्ट ईयर का था सेम वैसा का वैसा है, बट लेकिन क्वेश्चन भाई इजी थे अगर आपने तैयारी करी थी तो इजी थे ना। चलो फिर आगे बताओ, अब इसका आंसर क्या टिक करके आए हो आप भाई, क्या बनेगा यहां से अगर हम इनका रिलेशन देखें। ये हो गया नाइन, यहां पर है ट्वेंटी सेवन, सिक्सटी फाइव और आगे बताना है। तो टू और नाइन का क्या रिलेशन बनता है कि अगर हम टू के क्यूब में जो कि होता है एट, उसमें वन ऐड कर दें तो नाइन बन गया। ठीक है, टू के क्यूब में वन ऐड कर दिया तो नाइन हो गया। उसी तरह थ्री के क्यूब जो कि ट्वेंटी सेवन है उसमें वन ऐड करेंगे तो ट्वेंटी एट। फिर फोर का क्यूब, फोर का क्यूब होता है भाई सिक्सटी फोर, वन ऐड किया तो बना सिक्सटी फाइव। उसी तरह फिर फाइव क्यूब जो कि है वन ट्वेंटी फाइव, इसमें ऐड करेंगे तो बनेगा वन ट्वेंटी सिक्स। तो यहां से करेक्ट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन टू वन ट्वेंटी सिक्स। क्या रहेगा? ऑप्शन टू वन ट्वेंटी सिक्स। तो किस किस ने किया one twenty six? Correct option, option two, और बिल्कुल इजी, बिल्कुल स्मूथ, कोई इसमें सोचने की जरूरत नहीं थी। और मुझे लगता है कि 80 क्वेश्चंस में तो बिल्कुल एक सेकंड भी नहीं लगनी थी, है ना। इस तरह का क्वेश्चन हो सकता है कि थोड़ा काउंट करने में कुछ लग जाए टाइम, बट प्रैक्टिस करी होगी तो इसमें भी कोई टाइम नहीं लगा होगा। चलिए, अच्छा बिल्कुल करेक्ट किया है, चलिए बहुत अच्छी बात है। आगे देखते हैं।
आगे देखो, आगे कुछ इस तरह की स्टेटमेंट के क्वेश्चंस थे, है ना। स्टेटमेंट में हो सकता पढ़ने में थोड़ा आपको टाइम लग गया हो इसमें, लेकिन क्वेश्चन का आंसर बहुत इजी था। क्या था इसमें देखो, स्टेटमेंट ये दी हुई थी कि unemployment is one of the main reason for the poverty in country, यानी कि कंट्री में जो गरीबी का कारण है वो अनएम्प्लॉयमेंट है। ये क्या है? स्टेटमेंट है। अब कंक्लूजन ये दिया हुआ है कि to end poverty it is required to create employment opportunity, कि अनएम्प्लॉयमेंट को ऑब्वियसली गरीबी को खत्म करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी क्रिएट करनी चाहिए। दूसरा है all the people in the country are unemployed, unemployed, तो ये तो बिल्कुल ही रॉन्ग है कि भाई सारे के सारे पीपल कैसे अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयड हो सकते हैं। वो कह रहा है कि अनएम्प्लॉयमेंट एक मेन रीजन है पॉवर्टी का, बट सारे के सारे अनएम्प्लॉयड हो जाए ये कैसे हो सकता है। तो टू तो बिल्कुल ही क्या है, रॉन्ग, ठीक है। फर्स्ट है करेक्ट कि पॉवर्टी को एंड करने के लिए, खत्म करने के लिए भाई एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी क्रिएट की जाए, लेकिन ये आंसर नहीं है। आंसर इसके ऑप्शन पढ़ने से पता चलेगा। वो कह रहा है कि ओनली कंक्लूजन वन फॉलो, कि सिर्फ वन ही फॉलो होगा, या ओनली कंक्लूजन टू फॉलो कि टू फॉलो होगा, या फिर बोथ, या neither conclusion one nor conclusion two. अब दूसरा तो पूरी तरह ही गलत है, पूरी तरह गलत है ना, दूसरा तो हो ही नहीं सकता। All the people in the country are unemployed, तो जहां जहां सेकंड है वो तो हटा ही दो, यहां पर सेकंड है, यहां पर सेकंड है, यहां पर सेकंड है, बचा क्या, ओनली कंक्लूजन वन। तो जो बिना कंफ्यूज हुए ये करके आए हैं ए ऑप्शन बताना कितने, चलिए वेरी गुड। बहुत सारे बच्चे बार बार कहते हैं कि भाई हम करके आए हैं तो ये तो बहुत अच्छी बात है, इसका मतलब तो आप लोगों को भी पता है कि पेपर इजी था और आप लोगों का लगभग लगभग सही है। आगे चले, आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which one of the following Venn diagram correctly represent, किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, करेंसी, रुपीज और डॉलर। अब करेंसी तो अपने आप में क्या है, बड़ी चीज, और रुपी और डॉलर क्या है, करेंसी है। तो यानी कि अगर हम इसकी बात करें, ठीक है, तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, करेंसी को, और रुपी जो डॉलर है वो भी क्या है, करेंसी है। तो भाई इसके अंदर ये क्या हो गया, रुपी, और ये क्या होगा, डॉलर, ये दोनों मिलाकर है तो ये करेंसी। तो ऑप्शन सी इसमें क्या आएगा, करेक्ट ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी किया सभी ने।
ऑप्शन सी या ऑप्शन थर्ड हमारा क्या है यहाँ से करेक्ट ऑप्शन। अब ये वेन डायग्राम वाले वैसे भी इजी होते हैं, लेकिन आपके टेस्ट में तो और इजी आए हुए थे। तो आप बताइए जरा कितने बच्चों का ये ऑप्शन भी सही था, जल्दी जल्दी बताते जाइए कितने बच्चों का ये सही था। भाई ये तो बिना पढ़े भी कर सकते हो आप, यानी कि ये तो एक जनरल सी चीज है कि भाई करेंसी रुपी और डॉलर क्या इनका रिलेशन रहेगा, रुपीज एंड डॉलर वो क्या है, करेंसी तो है एक तरह से, तो option C is correct option. आगे है हमारा इनकोडेड लैंग्वेज। भाई कोडिंग के भी आए हुए थे अच्छे खासे क्वेश्चन, बट इजी भी थे। जैसे एक तो यही था कि भाई क्या लिखा हुआ है, ऑनलाइन को लिखा हुआ है L N O E N I और साइलेंट को लिखा हुआ है L S L I S T N E. हमें ये बताना था लिसन को क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर बहुत ध्यान से ऑनलाइन को देखें, O L I N E, और इसका जो बनाया हुआ था वो बना रखा था L N O E N I, ठीक है। तो ये हाफ हाफ करके रिवर्स कर रखे थे। इस एल को आगे लिखा हुआ है, ओ को पीछे, देखो एल आगे ओ पीछे, एन बीच में ही है, यहाँ पर ई आई बाद में और ई पहले, एन बीच में ही है, तो एन यहाँ बीच में ही है, ई को कर दिया इस तरफ और यहाँ से आई को इस तरफ कर दिया। यानी कि हमें सिर्फ क्या करने हैं, बीच के छोड़कर उनके जो आगे पीछे हैं उनकी प्लेस चेंज कर देना है। तो यहाँ से अगर हम चेंज करें, देखो L I S T E N, ठीक है, तो ये तीन ले लो और ये तीन ले लो, आई को रखो यहाँ बीच में, एस को इस तरफ ले आओ, एस इधर और एल इस तरफ, ई को रखो बीच में, एन आ गया इस तरफ और टी आ गया भाई इस तरफ, तो ये बन गया हमारा S I L N E T और ये है ऑप्शन थ्री। तो करेक्ट आंसर यहाँ से होगा भाई ऑप्शन थ्री, ठीक है। आगे है एक और, ये भी कोडेड लैंग्वेज का, कोडेड लैंग्वेज के भी बहुत सारे क्वेश्चंस थे, है ना। तो इसमें भी क्या है, इसमें ये लिखा हुआ है कि फोर सिक्स वन का मतलब है वेयर are you और वन सिक्स नाइन का मतलब, फोर सिक्स वन का मतलब है वेयर आर यू और वन सिक्स नाइन का मतलब है यू आर गुड। अब देख रहे हो इसमें यू आर इसमें भी है, यू आर इसमें भी है, और सिक्स और वन इसमें भी है, सिक्स और वन इसमें भी है, यानी कि सिक्स और वन किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यू आर को। हमें बताना है, क्या बताना है, एग्जाम्स आर नॉट बैड में नॉट का मतलब, किसका मतलब बताना है, नॉट का मतलब बताना है इसको देखकर, एट सिक्स फाइव टू, ठीक है। तो अब सिक्स तो भाई हो नहीं सकता, ऑप्शन में देखो, ऑप्शन में कहीं एट है नहीं, टू है नहीं, फाइव बचा, सिर्फ फाइव ही तो बचा। तो यहाँ से करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन थ्री फाइव।
आगे है एक और, इसमें क्या करना है, इसमें ये बताना है कि भाई दो पोजीशन डाइस की गिवन है, टू के ऑपोजिट साइड में क्या होगा, टू के ऑपोजिट साइड में। अब ये मत सोचना कि कोई ऐसी दो डाइस ला देगा हम उछाल उछाल कर देखेंगे, भाई सिंपल सा ये देखना है कि टू के साथ में कौन कौन से नंबर दे रखे हैं, टू के साथ में कौन कौन से नंबर है, टू के साथ है वन, सिक्स, थ्री और फाइव। इसका मतलब one six five three two के पीछे तो हो नहीं सकते अगर वो उसके साथ में है। तो भाई अगर वन थ्री फाइव सिक्स पीछे हो नहीं सकते तो कौन सा नंबर बचा खाली, कौन सा नंबर बता, बचा? देखो फाइव को मैं काट दूं, सिक्स को काट दूं और थ्री को काट दूं, क्या नंबर बचा? फोर नंबर बचा। तो करेक्ट आंसर यहां से क्या होगा? ऑप्शन टू फोर। ठीक है, आगे है मिरर इमेज। मिरर इमेज के भी बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे और बिल्कुल इजी। मिरर क्या करना, मिरर को रखना यहाँ राइट साइड में, यहाँ मिरर को रखेंगे तो जो मिरर के पास है वो मिरर के पास और जो दूर है भाई दूर है। ऐसी पोजीशन कौन सी है? ये पोजीशन है यहाँ पर, तो करेक्ट ऑप्शन हो गया भाई ऑप्शन टू। बिल्कुल सेकंड भी नहीं लग रहे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, तो अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान दिया होगा ना तो बिल्कुल इजी रहे होंगे। तो बताइए भाई किस किस के सही थे? हम्म, बहुत सारे बच्चे बहुत खुश हो रहे हैं, इसका मतलब कि आप तो बिल्कुल अच्छा करके आए हो ये पेपर। तो चलिए एक क्वेश्चन और डिस्कस कर लेते हैं, फिर आपको आरुषि मैम बताएंगी आगे के और क्वेश्चंस की भाई कैसे आपने सॉल्व किए या आप लोगों के सही हैं या नहीं, इसको देख लेते हैं जल्दी से। इस क्वेश्चन में आपको क्या करना था, इसमें आपको मल्टीप्लाई एट को टू से मल्टीप्लाई किया तो आया भाई सिक्सटीन, और सिक्सटीन में से वन माइनस करके आ गया था फिफ्टीन। उसी तरह पंद्रह को करना था दो से मल्टीप्लाई, यहां से बना तीस, तीस में से एक माइनस करोगे ट्वेंटी नाइन, फिर ट्वेंटी नाइन को करना था टू से मल्टीप्लाई, ये आ जाता फिफ्टी एट, फिफ्टी एट में से वन माइनस करोगे बचेगा फिफ्टी सेवन, फिर फिफ्टी सेवन को करना था टू से मल्टीप्लाई और ये आ जाएगा भाई कितना वन वन फोर, और इसमें से कर देंगे वन माइनस तो आ गया वन वन थ्री, तो वन वन थ्री है हमारा सेकंड ऑप्शन, तो second option is correct option. चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर, ये तो बिल्कुल इजी था भाई, ये लिखा हुआ है कि फोर्टीन दिसंबर को ट्वेंटी ट्वेंटी मॉर्निंग के चार ओ क्लॉक, फिफ्टीन दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी मॉर्निंग के चार ओ क्लॉक, तो how many times minute hand and hour hand clock overlap, चौबीस घंटे में दोनों कितनी बार मिलेंगी? तो भाई जो घड़ी की सुइयां होती है वो चौबीस घंटे में बाईस बार ही मिलती है अगर सेम टाइम गिवन है। तो यहाँ पे फोर ओ क्लॉक गिवन है तो भाई four o'clock to four o'clock चौबीस घंटे में बाईस बार ही मिलती है, तो इसमें तो कुछ कैलकुलेट करना ही नहीं था, बाईस आपको सीधा ही टिक करना था। हाँ नहीं पड़ा होगा तो फिर तो निकालने बैठे होंगे अलग अलग हैंड बनाकर और भाई उनको देखने में कि कब कब ओवरलैप कर रही है। तो चलिए आप लोगों को देख के तो लग रहा है कि सब बहुत खुश हैं और बहुत अच्छा करके आए हैं और भाई बहुत अच्छे नंबर लेने वाले हैं। तो चलिए आरुषि मैम के पास चलते हैं और देखते हैं कि वो आपके आगे वाले क्वेश्चंस के क्या सोल्यूशन बताती हैं। तो चलिए Arushi ma'am.
Okay so hello students, कैसे हो आप सभी? अभी बढ़िया से सबने देखा कि हमने क्या-क्या गलतियां भी करी होंगी और क्या-क्या हमारे करेक्ट आंसर्स थे, है ना। तो आगे वाले क्वेश्चंस देखें कि कैसे करने हैं सॉल्व। चलो देखते हैं कि किसका कितना सही हुआ पेपर और किसका कितना गलत हुआ, राइट। कोई बात नहीं, आगे के लिए मेहनत कर लेंगे, है ना। कभी कोई और एग्जाम होगा, कोई और कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा, उसमें बढ़िया कर लेंगे। अगर इस बार नहीं हुआ तो नो प्रॉब्लम। चलो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। Okay, as clay is related to pottery, in the same way gold is related to which of the following. भाई क्ले से क्या हो रहा है? पॉटरी, है ना। क्ले से क्या बन रहे हैं? पॉट्स बन रहे हैं। सो गोल्ड किससे रिलेट होगा? गोल्ड रिलेट होगा ऑर्नामेंट्स से, है ना। गोल्ड से क्या बनेंगे? ऑर्नामेंट्स बनेंगे। बहुत आसान। इस बार का पेपर तो इतना इजी था ना सबका, अगर थोड़ी सी भी मेहनत की होगी तो सबके अच्छे मार्क्स आए होंगे, राइट। चलो जी देख लेते हैं, आंसर है हमारा 2। Next, as bird is related to kite, in the same way fish is related to which of the following. Bird और काइट दोनों ही आसमान में उड़ते हैं, है ना। सो फिश पानी में तैरता है और सबमरीन भी पानी में तैर, तैरता है, तो इसीलिए हमारा आंसर क्या है? आंसर 2, यानी कि सबमरीन। क्लियर? बहुत आसान पेपर था भाई इस बार तो। चलो next, in numbers 5 8 1 3 2 7 6 4, how many digits are such with at the same distance from the beginning as if arranged in ascending order? यानी कि अगर हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो हमारा क्या आएगा? इन नंबर्स को, ये जो नंबर्स गिवन है हमें, उनको आप एक बार असेंडिंग, डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करो। नंबर्स क्या गिवन है? 5 8 1 3 2 7 6 4। डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो पहले क्या आएगा? 8, then 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, है ना। किसी की भी पोजीशन सेम नहीं है। 8 पहले कौन से पोजीशन पे था? सेकंड पोजीशन पे, और यहाँ पे क्या है? फर्स्ट पोजीशन पे। आप देखोगे किसी की भी पोजीशन सेम नहीं है, तो इसीलिए क्या है? नन ऑफ दीज, यानी कि आंसर क्या है हमारा? ऑप्शन 4 है, है ना। चलो next, ईच बेस्ड ऑन, अब ये जो तीन क्वेश्चंस दिए हैं हमें, ये सेम टाइप के ही क्वेश्चंस हैं, इंफॉर्मेशन इनके लिए क्या दी गई है, सेम दी गई है। Each based upon the following 5 3 digit numbers, यानी कि ये हमें 3 डिजिट नंबर दिए हैं, 386, 752 एंड सो ऑन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है वो, if unit place and hundred place digit of every number is interchanged, then what will be the sum of the units digit and the tens place digit of the greatest number? क्या क्या इंटरचेंज करने को बोला है हमें, units place and hundreds place, ठीक है। सो हर नंबर में आपको क्या क्या चेंज करना है, यूनिट्स प्लेस और हंड्रेड्स प्लेस चेंज करना है। तो करो, 386 में क्या हो जाएगा, 368 हो जाएगा, है ना। 752 क्या हो जाएगा, 725 हो जाएगा, ठीक है। देन 961 क्या होगा, 961 हो जाएगा, 916 हो जाएगा। ओ सॉरी, यहाँ पे हमने यूनिट्स प्लेस और हंड्रेड्स प्लेस चेंज करनी है, यूनिट्स प्लेस और हंड्रेड्स प्लेस, तो ये मिडिल वाली नंबर सेम रहेगी, यानी कि ए 683, then this becomes 257, यहाँ पे क्या बन जाएगा ये 169, नेक्स्ट 375, देन ये बन जाएगा 938। क्लियर? अब वो बोल रहे हैं कि क्या बताओ हमें जो ग्रेटेस्ट नंबर है उसके यूनिट्स प्लेस की डिजिट को और टेंस प्लेस के डिजिट को क्या करना है, ऐड करना है। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, ये है 938। सबसे बड़ा नंबर 938 है, दैट मीन्स उसके यूनिट्स प्लेस पे और टेंस प्लेस पे क्या है, 3 और 8, उनको ऐड करोगे क्या आएगा, 11, और वही हमारा आंसर है। ऑप्शन 2 क्या है हमारा आंसर है। सो क्वेश्चन को अगर जरा सा भी आप लोगों ने ध्यान से पढ़ा होता या थोड़ी बहुत तैयारी करी होती ना पहले, तो आपका इस बार का पेपर तो पक्का पक्का क्लियर हो जाता। बट कोई बात नहीं, निराश नहीं होना है, हार नहीं माननी है। चलो नेक्स्ट, वही same, if units place digit and tens place, अब वो बोल रहे हैं कि टेंस प्लेस और यूनिट्स प्लेस को इंटरचेंज करो, ठीक है। सो यूनिट्स प्लेस और टेंस प्लेस को इंटरचेंज करना है, then what will be the second greatest number. So units और टेंस प्लेस को चेंज करो, 368, 725, 916, देन 537, 893, ठीक है। तो सेकंड ग्रेटेस्ट नंबर पूछा है, ग्रेटेस्ट नहीं सेकंड ग्रेटेस्ट। तो सबसे बड़ा, सबसे बड़ा ये है, तो सेकंड ग्रेटेस्ट क्या है, ये है, यानी कि 893, दैट इज ऑप्शन 1 इज करेक्ट, ठीक है।
आसान है, है ना। चलो next, if the digits of every numbers are arrange, rearranged in such a way that they form the smallest, क्या बोल रहे हैं वो कि हम हर नंबर को अरेंज कर रहे हैं, रीअरेंज कर रहे हैं ऐसे तरीके से कि भाई वो स्मॉलेस्ट पॉसिबल नंबर बन पाए। यानी कि 386 को मैं कैसे अरेंज करूं, रीअरेंज करूं कि वो छोटे से छोटा पॉसिबल नंबर बन पाए। यानी कि मैं इसे लिख सकती हूं 368, लिख सकती हूं ना, बाय द नंबर्स। ओके ठीक है, पहले सबको लिख लेते हैं। 752 को मैं कैसे लिख सकती हूँ, 257, सो 257। देन 961 को मैं लिख सकती हूँ 169, सो 169। 573, तो 357। देन 839, 839 को 389, ऐसे लिख सकते हैं सारे नंबर्स को कि सबसे छोटा पॉसिबल नंबर बन पाए, है ना। सो यहाँ पे क्या होगा, by the digits then what will be the biggest number out of them. अब इनमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा दिख रहा है हमें, इनमें से सबसे बड़ा नंबर दिख रहा है हमें 389, तो इसीलिए हमारा ऑप्शन 4 क्या हो गया, करेक्ट हो गया, है ना। ओके चलो next, in the arithmetic expression given below if the digit 4 and 3 are interchanged then what will be the solution. यानी कि 4 और 3 को क्या कर दो, आपस में इंटरचेंज कर दो। देखो कितने आसान आसान से क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा ना टाइम मैनेजमेंट और पैनिक नहीं होना था, है ना। अगर पैनिक हो गए हबड़ा दबड़ी में सब गलत हो जाएगा, है ना। ओके चलो, सो 4 और 3 को इंटरचेंज करते हैं। यहाँ पे आ जाएगा 3 into two plus eight minus four divided by two. तो यहाँ पे क्या लगेगा, बोर्ड मास, है ना, बोर्ड मास एप्लीकेबल होगा यहाँ पे। अब बोर्ड मास एप्लीकेबल होगा तो ब्रैकेट और ऑफ तो है नहीं, सबसे पहले क्या लगेगा, डिवाइड। डिवाइड कर लेते हैं, 3 into two plus eight minus two. फिर क्या करोगे, multiply, so 6 plus eight minus two, then add, so 6 plus eight is 14, so 14 minus 2 यानी कि 12 इज आवर आंसर। सो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, ऑप्शन 4 इज करेक्ट। ठीक है, ऑप्शन 4 क्या है हमारा, करेक्ट है। बहुत आसान था इस बार का पेपर तो, है ना। चलो next, in the arithmetic expression, वही सिमिलर क्वेश्चन है, बस अब वो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, साइंस चेंज करने को बोल रहे हैं, मल्टीप्लीकेशन और डिवाइड का साइन इंटरचेंज कर रहे हैं अगर वो। In the arithmetic expression given below, if the sign multiplication and divide are interchanged then what we will be get, यानी अब हमारा सॉल्यूशन क्या होगा, सो 8 divided by 3 minus 2 plus 3 multiply by 3। अब ये बन जाएगा हमारा एक्सप्रेशन। ये एक्सप्रेशन बनते ही अब कैसे सॉल्व करोगे इसे, Eight divided by three यानी eight upon three minus two plus nine, है ना। अब इसे सॉल्व कर लो, एलसीएम ले लो थ्री, क्या आएगा, eight minus six plus twenty seven, eight minus six two plus twenty seven upon three यानी कि twenty nine upon three is our answer. इसीलिए ऑप्शन वन क्या है हमारा, करेक्ट है। तो आंसर क्या है, ऑप्शन वन यानी कि ट्वेंटी नाइन अपॉन थ्री, है ना। तो बढ़िया हुआ था सबका पेपर। चलो फटाफट से तो पहले कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि बढ़िया हुआ सबका पेपर या नहीं, क्या क्या क्वेश्चंस गलत हुए पता चला अभी आप लोगों को? ओके चलो आगे बढ़े, साथ साथ बताते रहो मुझे कमेंट सेक्शन में। चलिए, if 50% books in a library are English language, यानी कि 50% बुक्स जो लाइब्रेरी में पड़ी है ना वो क्या है, इंग्लिश लैंग्वेज में है, ठीक है, okay. And seven by tenth of, okay किसी एक स्टूडेंट ने लिखा है Mithun I am yet to write exam. Okay बेटा कोई बात नहीं, बढ़िया है, आप लोगों के लिए तो प्रिपरेशन हो रही है, है ना, वेरी गुड। ओके चलो, If 50% of books in a library are in English exam and 7 by 10th of the rest in Hindi language, यानी कि क्या है, 50% बुक्स हैं इंग्लिश लैंग्वेज में और 7 by 10th of them are in Hindi language. So अगर 50% बुक्स क्या हैं, अगर 50% बुक्स इंग्लिश में हैं तो बाकी की जो बची हुई हैं वो क्या होंगी, बाकी की बची हुई कोई और लैंग्वेज में होंगी। सो 50% क्या है, अदर लैंग्वेज में है, राइट। और उनमें से भी रेस्ट जो बची हुई है, यानी यही है रेस्ट, सो इनमें से सेवन बाय टेन क्या है, हिंदी लैंग्वेज में है। So seven by ten of fifty percent वो क्या है, हिंदी लैंग्वेज में है, है ना। सो ये क्या हो जाएगा, seven by ten into fifty upon ten, fifty upon hundred, क्योंकि फिफ्टी परसेंट है। सो जीरो से जीरो कैंसिल, ये क्या हुआ थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड, यानी कि थर्टी फाइव परसेंट। अब थर्टी फाइव परसेंट तो इनमें से कौन सा थर्टी फाइव परसेंट दिखा रहा है, ऑप्शन फोर तो हमें फिफ्टी परसेंट दिखा रहा है, है ना। ऐसे ही ऑप्शन थ्री हमें फिफ्टी से ज्यादा दिखा रहा है, राइट, सेवेंटी फाइव परसेंट दिखा रहा है। ये हमें, ये भी हमें फिफ्टी परसेंट से ज्यादा दिखा रहा है और सेवेंटी फाइव परसेंट से थोड़ा कम दिखा रहा है। तो ये ही ऑप्शन टू ही एक ऐसा ऑप्शन है जो हमें फिफ्टी से कम और थर्टी फाइव परसेंट दिखा रहा है, तो इसीलिए ऑप्शन टू क्या है हमारा करेक्ट आंसर है। क्लियर है?
इजी है ना? चलो जी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन दी गई है हमें इन तीन क्वेश्चंस के लिए, चार क्वेश्चंस के लिए। Okay, read the information given below and answer the following questions. ठीक है, ओके, इसके लिए तो भाई हमें टेबल बनानी पड़ेगी और अभी बनाते हैं फटाफट। Kriti and Amit are two children of Shrimati and Shri Mittal. ठीक है, अब इसकी टेबल देखो क्या होगी। यहाँ पे हम लिखेंगे मित्तल। ऐसे टाइप के क्वेश्चंस बेटा बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, आप फर्दर कोई भी एग्जाम दोगे, आप में से जिन भी स्टूडेंट्स ने NC, NTSE का एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है जिनका, या फिर फर्दर NTSE का एग्जाम हो भी गया है, तो भी ये क्वेश्चन प्लीज ध्यान से सुन लो, क्योंकि कभी भी इन फ्यूचर कोई भी टाइप का अगर एग्जाम दोगे तो ये वाले क्वेश्चंस, रिलेशनशिप वाले क्वेश्चंस ना पक्का पक्का आते हैं। श्योर श्योर है कि एक क्वेश्चन तो पक्का आएगा जो रिलेशनशिप पे होगा, तो इसीलिए ध्यान से सुनो कि कैसे सॉल्व करोगे इन्हें। क्लियर? और ये वाला क्वेश्चन तो बड़ा ही आसान है। मित्तल, श्रीमती एंड श्री मित्तल के दो बच्चे हैं, कृति एंड अमित। तो दो बच्चे Kriti and Amit. Okay, then Amit married to Ananya. Married के लिए हम ना डबल साइन लगा रहे हैं, ठीक है। So Amit is married to Ananya, ठीक है, Amit is married to Ananya, तो मैरिड के लिए हम डबल साइन लगा रहे हैं। Clear? Who is daughter of Shrimati Goyal? Shrimati Goyal की डॉटर है वो, सो डॉटर है तो यहाँ पे गोयल लिख दिया, ठीक है, okay. Then Shri Goyal had married to Rita, यानी श्री गोयल जो है वो मैरिड है रीटा से, तो यानी कि ये जो है इनका नाम है रीटा, मिसेस गोयल का नाम है Rita, and Shri Goyal is married to Rita, ठीक है ना। तो श्री गोयल क्या है, रीटा से मैरिड है। Okay, Sonu and Rakesh are children of Samar and Rita, यानी कि सोनू एंड राकेश हैं वो जो रीटा हैं, और मिस्टर गोयल का नाम अब हमें क्या दिया हुआ है, श्री गोयल का नाम हमें क्या दिया हुआ है, समर। सो समर और रीटा के दो और बच्चे हैं, समर और रीटा के दो और बच्चे हैं, वो हैं Sonu and Rakesh. So Sonu and Rakesh, clear, ठीक है। अब Urvi and Purvi, Urvi and Purvi are daughters of Ananya and Amit. Ananya और अमित की जो डॉटर्स हैं उनका नाम है उर्वी एंड पूर्वी, ठीक है। ये टेबल बनी, यानी कि मित्तल के दो बच्चे कृति एंड अमित, अमित की वाइफ अनन्या, अमित और अनन्या के दो बच्चे उर्वी एंड पूर्वी। अनन्या किसकी बेटी है, रीटा गोयल एंड समर गोयल की, और समर और रीटा गोयल के दो बच्चे सोनू एंड राकेश। ये समझ आया? अब क्वेश्चन उन्होंने क्या पूछा है, what is the surname of Rakesh. Rakesh का सरनेम क्या होगा? राकेश क्या है, गोयल के बच्चे हैं, यानी श्रीमती एंड श्री गोयल के बच्चे हैं, तो यानी कि गोयल होगा उसका भी सरनेम। सो हमारा ऑप्शन वन क्या है? करेक्ट। आंसर क्या है? ऑप्शन वन। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, what is the relation of Urvi and Kriti? Urvi और कृति के बीच का रिलेशन क्या है? देखो उर्वी, उर्वी कहाँ है? यहाँ है, और कृति यहाँ है। उर्वी किसकी बेटी है? अमित की बेटी है, है ना। और अमित और कृति क्या हुए? बहन भाई हुए, क्योंकि मित्तल के बच्चे हैं वो। सो यानी कृति क्या हुई उसकी? उर्वी की बुआ, है ना, बुआ हुई। That means वो क्या हुई उसकी? नीज हुई, भतीजी हुई। सो इसका क्या मतलब है? नीज। उर्वी क्या हुई? नीज हुई उसकी। तो इसीलिए क्या है हमारा ऑप्शन टू क्या है? करेक्ट। ठीक है ना। चलो जी नेक्स्ट। एक बार आप लोगों ने ये फिगर यानी ये टेबल ढंग से बना ली ना ऐसे टाइप के क्वेश्चंस के लिए, फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व करना आसान हो जाता है, है ना। चलो नेक्स्ट, अब ये देखो, in this question triangle means greater than, square means less than and phi means equal to, this symbol means not equal to. Clear है? हमें ये सब दिया हुआ है, यानी कि C triangle A, C triangle A का क्या मतलब हुआ? सी ग्रेटर देन ए, ये मतलब हुआ, है ना। उसके बाद दिया है A square B, A square B का क्या मतलब है? Less than, so A is less than B, done, ये दिया हुआ है। Then D phi B, phi क्या दिया हुआ है? इक्वल टू, यानी कि डी इक्वल टू बी। उसके बाद हमें दिया हुआ है बी दिस प्लस सर्कल, फिर ये है नॉट इक्वल टू, तो यानी B not equal to C, ये दिया हुआ है हमें, राइट, ये दिया हुआ है। अब देखो वो बोल रहे हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शंस क्या दिए हैं हमें, ऑप्शन दिए हैं, ध्यान से देखो, ऑप्शन क्या है, D is less than C, ये है ऑप्शन। यहां पे क्या है, D is greater than C, A is greater than C and B is not equal to D. ये सारे क्या है हमारे पास ऑप्शंस, तो इनमें से कुछ भी ट्रू हो रहा है? कुछ भी ट्रू नहीं हो रहा। देखो डी और सी के बीच में तो रिलेशन ही नहीं दिया है ना, ए और सी के बीच में रिलेशन दिया है, लेकिन हमें यहाँ पे दिया है कि सी बड़ा है और यहाँ पे बोल रहे हैं सी छोटा है। हमें यहाँ पे बी और सी दिए हैं कि बराबर नहीं है और ऑप्शन में बोल रहे हैं बी और डी। तो अगर ऐसे टाइप के क्वेश्चन में आप कोई भी ऑप्शन टिक कराते ना, आपको मार्क्स मिल जाते हैं, क्योंकि ये आंसर क्या है, बोनस। ये गलत प्रिंटिंग एरर है, गलत क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इसीलिए नेगेटिव मार्किंग तो वैसे भी नहीं थी। तो अगर आप कोई भी आंसर टिक कराते तो आपका मार्क्स मिल जाते आप लोगों को, ठीक है। सो इसीलिए बोला जाता है कि ध्यान केयरफुली अटेंटिवली देना है पेपर, है ना। चलो जी next, Darshan walked four metres in east, east में वो फोर मीटर चला, तो क्या होता है, नॉर्थ साउथ नॉर्थ ऊपर, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, ऐसे होता है, है ना, ऐसे होती है डायरेक्शंस। तो वो चार मीटर चला ईस्ट में, यानी इस तरफ मूव किया वो ए टू बी गया फोर मीटर, ए से लेकर बी तक गया वो फोर मीटर ईस्ट में, ठीक है। उसके बाद देन ही टर्न राइट। अब मैं ए टू बी ऐसे आ गई, मैं ऐसे खड़ी हूं, तो या तो राइट और लेफ्ट ऐसे डायरेक्शन है, सो राइट बोल रहे हैं, यानी इस तरफ आऊंगी मैं, है ना। आप लोग अपनी नोटबुक को घुमा के देख सकते हो, एग्जाम में रफ शीट को घुमा के देख सकते थे, है ना। सो ये क्या हो गया, सेवन मीटर टुवर्ड्स सी आ गई मैं, ठीक है। देन ही टर्न लेफ्ट, अब मैं ऐसे खड़ी हूं, राइट और लेफ्ट, तो लेफ्ट मुझे इधर जाना है, यानी कि ऐसे टुवर्ड्स डी। कितना चली मैं, five metre, clear, okay. Then he turned left and walked five metres. अब मैं इधर खड़ी हूं, सो कहां चला, लेफ्ट, यानी कि this is right, this is left, so इधर यानी कि इस तरफ ऊपर, ठीक है, ओके। सो यहां पे चले हम seven metres and point E आ गया यहाँ पे, clear. Then he finally before stopping he turn right and walk three metres, यानी अब मैं इस तरफ आ गई, so this is my right and this is my left, so right, clear. So this is point F and this is three metres, और यहां पे आके वो रुक गया, यानी ए से चला और एफ पर आके रुक गया। तो वो क्या पूछ रहे हैं, how far is Darshan from his initial point, यानी ए से लेकर एफ तक कितना डिस्टेंस हुआ। देखो फोर और थ्री सेवन, और यहां पे ये क्या बन रहा है, ये बन रहा है फाइव, यानी कि सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व। सो इसीलिए ऑप्शन बी सी क्या है हमारा करेक्ट है, यानी आंसर क्या है हमारा twelve metre. So option three is correct. Answer क्या है हमारा ऑप्शन थ्री, यानी कि ट्वेल्व मीटर। ओके, चलें आगे बढ़े, चलो जी नेक्स्ट। अब देखो, if A and B are natural numbers, if A plus B is equal to twenty twenty, A और बी क्या है हमारे नेचुरल नंबर्स हैं, और ए और बी क्या है ट्वेंटी ट्वेंटी, यानी ए प्लस बी क्या है ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। Then what will be the value of minus a raised minus one raised to power a plus minus one raised to power b। ये देखो a प्लस बी क्या दिया है ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। अब पूछा क्या गया है, minus one raise to power a plus minus one raise to power b, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है, ओके। तो क्या निकालोगे इसका आंसर? देखो कोई दो नंबर्स हमारे इवन नंबर कब बन सकता है, यानी हमें इसकी वैल्यू निकालने के लिए ए भी चाहिए होगा, बी भी चाहिए होगा, है ना, तभी निकाल पाएंगे, राइट। सो कोई भी दो नंबर्स का सम हमारा इवन कब होगा, और ये दोनों ही दोनों क्या है, नेचुरल नंबर्स हैं, ठीक है। सो इवन कब होगा, या तो दोनों इवन नंबर्स होंगे या दोनों ऑड नंबर्स होंगे, है ना। सो ए और बी या तो दोनों इवन होंगे या ए और बी दोनों ही ऑड होंगे, है ना, तभी होगा। अब देखो two plus two, two plus four, दोनों इवन नंबर्स हैं तभी सिक्स आ रहा है, है ना। या तो फिर दोनों ही ऑड नंबर्स होंगे तभी हमारा इवन आएगा, ठीक है। तो यानी कि एक बार हमें केस लेना पड़ेगा कि ये इवन है और एक बार हमें केस लेना पड़ेगा ये ऑड है। सो, अगर मैं एक बार केस लूं कि ये इवन है तो इसका आंसर क्या आएगा, minus one raise to power even plus minus one raise to power even and negative की पावर इवन, तो आंसर क्या होता है, पॉजिटिव। सो यानी कि one plus one which is two. So एक बार तो आंसर आ गया टू। और अब मैं एक बार केस लूं कि दोनों के दोनों ऑड हैं, दोनों के दोनों अगर ऑड हैं, so minus one raise to power odd plus minus one raise to power odd, negative की पावर ऑड है, सो यानी आंसर क्या है, minus one plus minus one यानी कि माइनस टू। सो हमारा आंसर टू भी हो सकता है, माइनस टू भी हो सकता है, इसीलिए ऑप्शन फोर थोड़ा सा कट गया, कोई बात नहीं, ऑप्शन फोर था हमारा टू और माइनस टू, इसीलिए ऑप्शन फोर क्या है हमारा सही है। क्लियर है? ओके चलिए। सो आपकी मेंटल एबिलिटी तो बहुत ही आसान आई थी, बहुत ही आसान। सो अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान से पेपर को दिया होगा तो मेंटल एबिलिटी में तो आपके पूरे सारे क्वेश्चंस हो पाए होंगे, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे और बहुत आसान से क्वेश्चंस थे, तो 120 मिनट्स में तो पक्का आपने मेंटल एबिलिटी कर ही ली होगी, है ना। चलिए देखते हैं आगे हमें क्या पढ़ना है अब। ओके, तो इसके बाद वाले सब्जेक्ट के लिए रेडी हो? कौन सा डिस्कस करना चाहते हो? मेंटल एबिलिटी तो हम डिस्कस कर चुके हैं, अब सोशल साइंस डिस्कस करनी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ्स, क्या डिस्कस करना चाहते हो अब? फटाफट से बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में। कौन सा सेक्शन आप सभी को इजी लगा, जल्दी बताओ। कौन सा सेक्शन आसान लगा था आप लोगों को, कौन सा मुश्किल लगा था एग्जाम में? जिन भी स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया है जल्दी बताओ कौन सा आसान लगा था section. I am waiting for your answers dear. कौन सा एग्जाम, कौन सा मुश्किल लगा था, कौन सा टॉपिक, जिन्होंने भी एग्जाम दिया है आपको कौन सा सेक्शन, कौन सा टॉपिक मुश्किल लगा था एग्जाम में या कौन सा टॉपिक इजी लगा था?
ओके चलो देखें, सबको समझ आए सारे क्वेश्चंस? कहीं पर भी कुछ भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में, जिन्होंने अभी एग्जाम नहीं दिया है, बिकॉज मिथुन आपका मुझे दिख रहा है कि आपने अभी एग्जाम नहीं दिया है, है ना, अभी आपका होना है एग्जाम। सो आपको अगर कहीं पर भी डाउट है, जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक NTSE का एग्जाम नहीं हुआ है जिनका, उनको अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो बेटा आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, मैं फिर से समझा सकती हूँ। टेबल समझ आई थी ये सबको? ये वाली टेबल क्लियर हुई थी? अगर मैं पूछ लूं कि बताओ मुझे कि कोई और, मैं क्वेश्चन पूछती हूँ कि अनन्या और कृति, अगर ऐसे टाइप का क्वेश्चन आ जाए, अनन्या और कृति के बीच में क्या रिलेशन है, तो बता पाओगे आप लोग मुझे? ओके चलिए, तो आप लोग रेडी हो फिजिक्स के लेक्चर के लिए? चलो okay, so bye bye, take care, physics के लिए तैयार हो जाओ।
हाँ तो बच्चे लोग, अब फिजिक्स का टाइम आ गया बेटा। सो अब आपका फिजिक्स का पेपर, अ, डिस्कस करने वाले हैं हम, ठीक है। तो जल्दी से देखते हैं आपका पेपर जो भी था, जैसा भी था, NTSE का जो भी पेपर आया था, जो क्वेश्चंस आए थे, जल्दी जल्दी डिस्कस कर लेते हैं क्या क्या था, क्या क्या चीज़ें आई थी, क्या क्या चीज़ें उसमें, अ, इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। फिजिक्स का पोर्शन क्या है, फिजिक्स का आपका क्या भाग था इसमें। तो बेटा पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, इसमें पहला क्वेश्चन जो दिया था, ठीक है, ये पहला क्वेश्चन दिया है कि group of vector quantities are. आप देख सकते हैं कि चार ऑप्शन आपके पास हैं। पहले हम लिखा है displacement velocity time. Displacement velocity time बेटा इसमें देखो तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि इसमें डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों है। पहले तो आपको वेक्टर और स्केलर दोनों का डिफरेंस पता होना चाहिए। जैसे कि हम वेक्टर की बात कर रहे हैं, स्केलर की जब बात करते हैं, ठीक है, स्केलर और वेक्टर, तो जब हम स्केलर की बात करते हैं बेटा तो इसमें सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है। और जब हम बात करते हैं बेटा वेक्टर की, तो इसमें मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दोनों होता है बेटा, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड डायरेक्शन जब दोनों होता है तो जैसे कि हम डिफ-, अ, इसको हम यहाँ पर दिखें, अगर देखें तो पहले हम लिखा है डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट को अगर लेट से एस से निरूपित कर रहा हूँ या, अ, डिस-, डिस्प्लेसमेंट को हम एस से डिनोट कर रहे हैं, तो एस को हम दिखाएँगे वेक्टर के साथ बेटा। अगर यहीं पर डिस्टेंस लिखा होता तो मैं सिर्फ एस अगर लिख देता, इसके ऊपर अगर ये, ये साइन नहीं लगाता तो ये फिर क्या होता है, ये स्केलर होता है। ये साइन लगा है मतलब ये वेक्टर है। तो डिस्प्लेसमेंट में क्या है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है। वेलोसिटी बेटा वेक्टर होता है क्योंकि हम लिखते हैं rate of change of displacement, ठीक है, मतलब D S by D T जो लिखते हैं बेटा, ये क्या होता है, वेलोसिटी होता है। और वेलोसिटी क्या होता है, एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, ठीक है। टाइम बेटा यहाँ पर वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, क्योंकि टाइम जब हम बताते हैं तो हम ये नहीं बोलते कि इस दिशा में या इस डायरेक्शन में, अ, जैसे आपसे पूछा जाए कि कितना समय हो रहा है तो मैं देख के कहूँगा कि अभी एक बज के या, अ, बारह बज के छप्पन मिनट हो रहे हैं, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि बारह बज के छप्पन मिनट, अ, पूर्व की तरफ हो रहा है, पश्चिम की तरफ हो रहा है, या उत्तर की तरफ हो रहा है, या दक्षिण की तरफ हो रहा है, ठीक है, या ऊपर की तरफ हो रहा है, नीचे की तरफ हो रहा है, श्रीलंका की तरफ हो रहा है कि, अ, कहाँ की तरफ हो रहा है, नहीं बोला जाता बेटा। क्यों? क्योंकि इसमें डायरेक्शन नहीं होता, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है यहाँ पर देखो तो टाइम में। दूसरे में देखो एरिया, डेंसिटी और मास। तो बेटा मास जो होती है क्वांटिटी ऑफ मैटर होता है जिसका कोई डायरेक्शन नहीं होता। डेंसिटी, फिर से डेंसिटी क्या बताता है, डेंसिटी बताता है मास अपॉन वॉल्यूम, ये भी क्या होगा एक तरह का स्केलर क्वांटिटी। एरिया, एरिया एक तरह का एरिया का वेक्टर ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्योंकि तीनों होनी चाहिए तो नहीं है। स्पीड क्या है बेटा, स्पीड क्या है यहाँ पर, स्केलर हो गया। लेंथ क्या है, स्केलर हो गया। इंपल्स क्या है, इंपल्स जे जिसको बोलते हैं, जे क्या होता है बेटा, एफ और क्या होता है डेल्टा टी। छोड़ थोड़े समय के लिए जो, अ, बल लगता है बेटा किसी भी ऑब्जेक्ट पर, किसी भी बॉडी पर, उसको हम इंपल्स बोलते हैं। तो ये वेक्टर है, लेकिन यहाँ पर तीनों होने चाहिए, तो हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है बेटा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और फोर्स। वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, फोर्स की बात करें तो वेलोसिटी को मैंने आपको दिखाया पहले ही। एक्सेलरेशन क्या होता है बेटा, एक्सेलरेशन होता है, छोटे ए से दिखाते हैं, और ये होता है rate of change of velocity, rate of change of velocity बेटा। तो इसमें हम लिखते हैं मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, लेकिन बोला जाता है किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में ये वेलोसिटी चेंज होती है, चेंज ऑफ वेलोसिटी की जो डायरेक्शन होती है वही बेटा एक्सेलरेशन या, अ, कह सकते हैं रिटार्डेशन भी होता है, लेकिन एक्सेलरेशन की बात करें तो एक्सेलरेशन की, ठीक है। और फोर्स क्या है बेटा, फोर्स भी यहाँ पर क्योंकि लिखते हैं हम F equals to M A, लिखे होगे आप F equals to M A, या एक और फॉर्मूला आप पढ़ते हैं न्यूटन सेकेंड लॉ का, एक अच्छा सा जो न्यूटन सेकेंड लॉ का सही वाला रूप है, ये तो बाद में निकल के आता है, वो होता है बेटा F इक्वल्स टू होता है D P by D T. P क्या है यहाँ पर बेटा, P यहाँ पर मोमेंटम है और ये भी वेक्टर क्वांटिटी है। तो F में क्या है, F में क्या है बेटा, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों है, मतलब ये हमारा फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं बेटा, the velocity time graph of an object moving with uniform velocity. Uniform velocity क्या मतलब, यूनिफॉर्म जब वर्ड लगा है बेटा, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म का अगर बात करें, यूनिफॉर्म वर्ड का मतलब होता है बेटा कि टाइम के साथ चेंज नहीं है, नो चेंज विथ टाइम। यहां पर लिख सकते हैं हम नो चेंज विथ टाइम, ठीक है, या विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है। टाइम के रिस्पेक्ट में बेटा चेंज नहीं हो रही है वेलोसिटी, यूनिफॉर्म है, बनी हुई है, जितनी थी उतनी ही है। तो यहां पर हम देखेंगे, अगर सभी को स्टडी करें, सभी ग्राफ को अगर देखें बेटा, तो पहला ग्राफ देखो अगर, तो टाइम बढ़ रहा है एक्स की डायरेक्शन में, वाई है, वाई के डायरेक्शन में वेलोसिटी लिया गया है, ठीक है। अब यहां पर पहले ग्राफ को देखो तो ये बोल रहा है कि जब जीरो टाइम था तो वेलोसिटी मैक्सिमम थी, ठीक है, सही बात है, चलो मान लेते हैं। लेकिन जैसे ही टाइम बढ़ना आगे चले, टाइम में हम आगे बढ़ के देख रहे हैं तो वेलोसिटी क्या हो रही है, नीचे आ रही है, वेलोसिटी कम होती चली जा रही है, कम होती चली जा रही है, जीरो की तरफ आ रही है। और इस टाइम पर लेट्स से कि ये टाइम टी है, इस टाइम टी पर पहुंच के वेलोसिटी जीरो हो गई, मतलब ये ग्राफ यूनिफॉर्म वेलोसिटी का नहीं है, घट रही है, यूनिफॉर्म नहीं है। इसमें अगर देखें बेटा तो टाइम बोल रहा है, टाइम देखो, टाइम यहां से यहां तक चल रहा था, यहां से जीरो से लेके इस पॉइंट तक कुछ कोई वेलोसिटी नहीं है क्योंकि जीरो है। लेकिन इस इंस्टेंट पर बेटा, इस टाइम पर हम देख सकते हैं, इस फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में या इस इंस्टेंट पर हम देख सकते हैं कि अचानक से दिखा रहा है कि वेलोसिटी जो है वो तीर का निशान लगा के बना रहा है कि अनंत है बेटा, मतलब कहां जा रही है, इनफाइनाइट। तो वेलोसिटी इनफाइनाइट एक पॉइंट पर नहीं हो सकती बेटा, एक ही पॉइंट पर कभी भी वेलोसिटी इनफाइनाइट नहीं हो सकती, पॉसिबल नहीं है। इस वजह से ये ग्राफ कैंसिल, ये ग्राफ ही पॉसिबल नहीं है। तीसरा यहां पर बोल रहा है कि जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे वेलोसिटी बढ़ रही है, देखो ये वेलोसिटी बढ़ती चली जा रही है, तो ये भी ग्राफ नहीं है। Four is the correct answer. तो आपको चौथा ऑप्शन चुनना था बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, थर्ड है if, if force momentum and displacement, force, force मतलब एफ, ठीक है, कैपिटल एफ, मोमेंटम मतलब P, small P, and displacement मतलब लेट्स से कि डिस्प्लेसमेंट को हम एस से दिखाते हैं या एक्स से दिखा लो, ठीक है, लेट्स से कि हम एक्स से दिखाते हैं, represented by A B and C. अच्छा यहां पर रिप्रेजेंट किया है respectively, then term A C by B will be. तो ए और सी को हम देख ले पहले, हमने क्या लिखा है, देखो ए से दिखाया गया है बेटा फोर्स को, ठीक है, बी से दिखाया गया बेटा, मोमेंटम को, ठीक है, और सी से दिखाया गया है बेटा किसको, डिस्प्लेसमेंट को, ठीक है। तो यहां पर बोल रहा है फॉर्मूला है हमारे पास A C by B, A C by B means A क्या है बेटा, फोर्स है, फोर्स मतलब लिख लेते हैं फोर्स मल्टीप्लाई बाई क्या लिखा है सी, सी क्या है बेटा डिस्प्लेसमेंट, तो लिख लेते हैं इसको डिस्प्लेसमेंट। डिवाइड बाय क्या हो जाएगा बेटा, लिखा है, अ, डिवाइड बाय क्या लिखा है बेटा, डिवाइड बाय बी लिखा है। बी, बी क्या है बेटा, मोमेंटम, मोमेंटम मतलब पी, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं पहले मोमेंटम। अब यहां पर अगर देखें तो फोर्स क्या है, एफ इंटू एस इंटू क्या है बेटा, मोमेंटम, मोमेंटम क्या है, पी। सबका फॉर्मूला पता है, एफ इक्वल्स टू होता है बेटा एम ए, ठीक है। और एस क्या है, एस क्या है, एस को एस ही लिखते हैं, चलो ठीक है। पी क्या है बेटा, मोमेंटम, मोमेंटम क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी। अब यहां पर देखें, यहां पर देखें तो मास से मास कट जाना चाहिए, फटाफट से कट जाएगा, देख सकते हैं आप, कट जाएगा कि नहीं, कट जाएगा ना। हमें दिखाना है कि क्या होगा, क्या होगा, किसको रिप्रेजेंट करेंगे। तो हम देखें तो मास इंटू, अ, एक्सेलरेशन इंटू क्या लिखा है, डिस्प्लेसमेंट, और यहां मास इंटू वेलोसिटी, तो मास से मास तो कट गया, बचा हमारे पास एक्सेलरेशन। सबकी यूनिट रख के देखते हैं। एक्सेलरेशन की यूनिट होती है बेटा, एक्सेलरेशन की होती है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय लिखा है डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या होती है बेटा, मीटर, तो ये हो जाएगा मीटर बटे, ठीक है, वी लिखा है, वी क्या होता है बेटा, मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। तो मी-, मीटर पर सेकंड अगर देखें तो सेकंड ऊपर जाएगा, मीटर से मीटर एक कट जाएगा, एक मीटर से एक मीटर कैंसिल हो जाएगा, सेकंड ऊपर जाएगा या सेकंड नीचे आएगा, एक सेकंड से एक सेकंड कट जाएगा, क्या बचेगा हमारे पास, बचेगा मीटर पर सेकंड। मीटर पर सेकंड क्या होता है बेटा, third number velocity. Metre per second क्या होता है बेटा, velocity. Third is the correct answer, ठीक है। मीटर पर सेकंड आया, देख सकते हैं मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड कट गया, ठीक है। बचा यहां पर सेकंड, तो सेकंड यहां पर है और मीटर एक बचा था तो मीटर पर सेकंड सिर्फ बचा, ये पूरा कट गया, ठीक है। यहां तक समझ में आया बेटा सबको, सही है, क्लियर है, यहां तक क्लियर है। चलो नेक्स्ट बेटा यहां पर देख सकते हैं the mass of a person लिखा है, the mass of a person on earth surface is 60 KG, 60 kilogram बेटा, एम का वैल्यू दे रखा है। His mass on moon will be, तो बेटा अगर आपसे वेट पूछा जाता, ठीक है, अगर आपसे पूछा, पूछा जाता वेट के बारे में, डब्ल्यू के बारे में, तो डब्ल्यू इक्वल्स टू हम जानते हैं एम जी होता है। तो ये चेंज हो सकता है क्योंकि अदर प्लानिट पे जाएंगे तो जो जी का वैल्यू है अर्थ पे बेटा ये होता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, या अप्रोक्सीमेटली इसको हम लिखते हैं 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये अर्थ पे है, ठीक है, तो जी ई लिख सकते हैं। लेकिन जी मून अगर लिखेंगे बेटा तो ये चेंज हो जाता है, ये होता है वन बाई टेन होता है जी के, सॉरी वन बाई सिक्स होता है जी के, ठीक है, वन बाई सिक्स टाइम्स होता है, मतलब जो जी का वैल्यू होता है अर्थ पर उसके सिक्स टाइम्स होता है, वन बाई सिक्स टाइम्स होता है, ठीक है। तो यहां पर इसका मतलब कि अगर, अगर हमसे वेट पूछा होता तो इसका वैल्यू चेंज होता, लेकिन हमसे पूछा गया है मास बेटा, तो मास चेंज होता ही नहीं कहीं। तो मास जो होता है बेटा, मास की अगर आपको डेफिनेशन या मास होता क्या है अगर ये आपको पता होगा तो आप इसका आंसर कर पाते। मास क्या होता है बेटा, क्वांटिटी ऑफ मैटर, जो कि किसी प्लेस पर डिपेंड नहीं करता कहीं भी, वो हर जगह सेम रहता है बेटा, हर जगह सेम रहता है। कहीं भी जाओ आप, अर्थ पे हर जगह चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, मतलब यूनिवर्स में कहीं चले जाओ, अदर प्लेनेट पे चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। मास जिस चीज का जितना है उतना ही रहेगा, बट वेट चेंज होता रहता है, क्योंकि ये जी की वैल्यू पर डिपेंड करता है। वेट, वेट जी की वैल्यू पर डिपेंड करता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो होता है इस पर डिपेंड करता है, और ये चेंज हो सकता है बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा इसका आंसर बेटा, यहाँ पर इसका आंसर कितना होगा, 60 केजी था तो 60 केजी ही रहेगा। Means option number 1 is correct. Okay cool, समझ में आ रहा है बेटा यहाँ तक? चलो अब यहाँ लिखा है फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, अगर हाफ कर दिया जाए डिस्टेंस बिटवीन टू मासेस, दो मास के बीच में, तो gravitational force between them will be. देखो बोल रहा है सीधा सीधा, हमने एक फॉर्मूला पढ़ रखा है, न्यूटन्स यूनिवर्सल लॉ जो होता है, ग्रेविटेशनल लॉ, इसको हमने पढ़ रखा है कि अगर इनके बीच में लेट्स से कि ये m1 है, ये m2 है, इनके बीच में कुछ डिस्टेंस दे रखा है, लेट्स से कि r डिस्टेंस है, ठीक है। तो इनिशियली इनके बीच में जो फोर्स लग रहा होगा बेटा, इनिशियली फर्स्ट वो क्या होगा, F equals to, F equals to लग रहा होगा बेटा G M one M two by R square, ठीक है। चलो चलो इक्वेशन वन मान लेते हैं। अब दूसरा बोल रहा है कि इसके डिस्टेंस हाफ कर दी गई, मींस कि यहाँ से जो आर था अब आर बाई टू डिस्टेंस पे इसको रख दिया गया, इस ऑब्जेक्ट को उठा के हाफ पे कर दिया गया। चलो करके देखते हैं, ठीक है, हाफ पे कर देते हैं, मतलब पास में ला दिया गया, बहुत पास में रख दिया गया, पास में रख दिया गया, ये M2 पास में आ गया। अब डिस्टेंस इनके बीच की बची है बेटा आर बाई टू, तो आर बाई टू हो जाएगी, तो जो दूसरा फोर्स होगा बेटा, या यही फॉर्मूले में देखो तो F कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखो तो ये हो जाएगा G M one M two बटे R by two means R by two, ठीक है, का वर्ग, आर बाई टू का वर्ग मीन्स इसको हल करेंगे या सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा four G M one M two by R का स्क्वायर। अब देखो G M one M two by R square क्या है, एफ है, तो जो नया फोर्स आ रहा है लेट से एफ डैश, तो एफ डैश जो है बेटा ये फोर टाइम्स है एफ के, मीन्स कि फोर्स जो होगा बेटा फोर टाइम्स हो जाएगा। Four times means option number three is correct. Okay, option number three is the correct option बेटा, आपको थर्ड नंबर ऑप्शन चूज करना था, ठीक है। कूल है, क्लियर है यहाँ तक बेटा, यहाँ तक क्लियर है सबको, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पर दिया है the speed of a wave is 250, ठीक है, स्पीड दिया है वेव की जो कि 250 मीटर पर सेकेंड है, and its wavelength is 50 centimetre. Wavelength lambda की वैल्यू दे रखा है 50 centimetre, then the frequency will be, frequency निकालना है, एफ की वैल्यू फाइंड आउट करना है बेटा। तो आपको दिया क्या क्या है पहले लिख लेते हैं। देखो फर्स्ट हमें दिया है स्पीड दिया है वेव का, मतलब वेलोसिटी दे रखा है, कितना है वेलोसिटी या स्पीड दे रखा है 250 मीटर पर सेकेंड। दूसरा हमें दे रखा है लैम्डा, लैम्डा इक्वल्स टू दे रखा है बेटा 50 सेंटीमीटर, लेकिन यहाँ पर देखो मीटर पर सेकंड है, यहाँ पर सेंटीमीटर में दे रखा है, इसको हम मीटर में चेंज कर लेंगे। मीटर में चेंज करेंगे तो क्या होगा बेटा, एक, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं बेटा, 100 सेंटीमीटर, तो 100 से भाग दे देंगे, ठीक है, डिवाइड कर देंगे तो 50 बाई 100 और ये हो जाएगा मीटर के। अब ये मीटर में हो चुका है, ठीक है। Then the frequency will be, हमें निकालना है थर्ड जो हमें पूछ रहा है वो पूछ रहा है फ्रीक्वेंसी एफ की वैल्यू क्या होगी। तो हमें पता है फॉर्मूला, फॉर्मूला हमें पता है बेटा क्या होता है, फॉर्मूला हमें क्या पता है, हमें ये पता है v जो होता है बेटा ये इक्वल होता है, होता है लैम्डा एफ के, ठीक है, v equals to lambda F। तो v equals to lambda F, तो f इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, f इक्वल्स टू हो जाएगा v बाई लैम्डा के। दोनों की वैल्यू पुट कर देते हैं, v की वैल्यू कितनी दे रखी है 250, 250 डिवाइड बाई लैम्डा, लैम्डा कितना है बेटा 50 बाई 100, 50 बाई 100 मीन्स 100 ऊपर चला जाएगा, ये हो जाएगा 250 इंटू 100 डिवाइड बाई 50। तो यहाँ से 0 से 0 कट गया, 5 से काटो 5 हो जाएगा, मतलब आ जाएगा ये 500, ठीक है, 500 हर्ट्ज। 500 हर्ट्ज जहां भी आपको दिख रहा है वो आपका आंसर होगा बेटा। तो कहां दिख रहा है आपको, सेकंड पे आपको इसको दिख रहा है, तो सेकंड नंबर आपका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, सेकंड ऑप्शन आपको चूज करना था। कूल है, समझ में आ रहा है बेटा यहां तक, है ना। चलिए अब लिखा है यहां पर an object of mass 10 gram is moving with an acceleration of 10 metre per second square, ठीक है, force acting on the object will be, ठीक है, अच्छी बात है। यहां पर आपको दे रखा है बेटा, क्या दे रखा है कि आपको m की वैल्यू दे रखा है मास की, जो कि है 10 ग्राम, तो इसको हमें चेंज करना है किलोग्राम में। तो एक किलोग्राम में 1000 ग्राम होते हैं, मीन्स ये हो जाएगा दस बटा एक हजार और ये हो जाएगा किलोग्राम, ठीक है, केजी में हमने चेंज कर दिया। एक्सेलरेशन दे रखा है इसका, ए की वैल्यू दे रखा है बेटा कितना है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। और क्या बोल रहा है, force acting on the object will be, तो एफ इक्वल्स टू होता है M A, F equals to क्या होता है बेटा एम ए, यही होता है। एम की वैल्यू क्या है यहां पर देखो, एम की वैल्यू कितनी है ten by hundred, ten by thousand, ten by thousand, ठीक है, मल्टीप्लाई बाई ए, ए कितना है बेटा 10, तो 10। सो यहां से देखो 0 0 0 0 कट गया, कितना बाई कितना बचा 1 बाई टेन, वन बाई टेन कितना होता है बेटा 0.1, और ये हो जाएगा न्यूटन में, ठीक है, क्योंकि फोर्स है, फोर्स की जो यूनिट होती है बेटा वो होती है न्यूटन। तो आपका बी नंबर या 2 नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है, 0.1 न्यूटन आपका करेक्ट आंसर है बेटा, ठीक है। यहां तक समझ में आ रहा है सबको ना, क्लियर है बेटा?
छोटे छोटे क्वेश्चन थे, ज्यादा कुछ है नहीं, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था बेटा, बहुत ही आसान पेपर थे। तो आप देख सकते हैं लेंस फॉर्मूला पूछा गया है, आपने जब चैप्टर पढ़ा था लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, उसी चैप्टर का ही है क्लास टेंथ में। लेंस फॉर्मूला जो होता है बेटा, देखो दो फॉर्मूले आपने पढ़े हैं, एक पढ़ा है अपना, पहला आपने पढ़ा है मिरर फॉर्मूला, ठीक है, और दूसरा आपने पढ़ा है लेंस, ठीक है, जो यहां पर पूछ रहा है, ठीक है, आपसे लेंस फॉर्मूला। अब अगर मिरर की बात करें तो यहां पर आपने पढ़ा है one by F equals to one by U plus one by V, इसमें प्लस होता है बेटा, इसमें एक डिफरेंस आ जाता है थोड़ा सा, one by F equals to one by V minus होता है वन बाई यू के। ये फॉर्मूला होता है आपका लेंस का, ठीक है। ये फोकस या फोकल लेंथ और distance of object and distance of velocity के बीच में एक रिलेशन होता है, जिसको जिसको हम बोलते हैं लेंस फॉर्मूला। लेंस के लिए ये दोनों के लिए होता है, कन्वेक्स और कनकेव दोनों के लिए होता है बेटा, ठीक है, चाहे कॉन्केव हो या चाहे कॉन्वेक्स हो, दोनों के लिए ये वैलिड है फॉर्मूला। तो आपको देखेंगे यहाँ पर तो आपको थर्ड नंबर ऑप्शन आपके इस, इस तरह दिखेगा, जो ऑप्शन है आपका थर्ड नंबर करेक्ट आंसर दिखेगा बेटा, ठीक है। तो आपको लगाना था थर्ड में, थर्ड आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कूल है बेटा यहां तक। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन है बेटा, नाइन्थ क्वेश्चन आपका क्या आया था देख सकते हैं आप। नाइन्थ क्वेश्चन बोल रहा है focal length of a lens is 50 centimetre, focal length in dioptre power of lens will be. देखो तो आपसे पावर पूछा है लेंस की कि पावर पी जो होती है ये क्या होती है, आपको एफ की वैल्यू दे रखी है, कितनी है बेटा 50 सेंटीमीटर दे रखा है। तो सेंटीमीटर के लिए पावर का फॉर्मूला क्या होता है, तो P इक्वल्स टू होता है बेटा 100 डिवाइड बाई एफ, लेकिन ये जब सेंटीमीटर में हो, अगर ये मीटर में होता, अगर हम मीटर में लिखते बेटा तो यही फॉर्मूला होता वन बाई एफ और यहां लिखते हैं मीटर, ठीक है, ठीक है, यही फॉर्मूला। तो हमें ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, तो P इक्वल्स टू देखोगे तो ये हो जाएगा 100 डिवाइड बाई एफ, सेंटीमीटर में कितना है बेटा 50, कुछ नहीं करना था आपको, बस और बस डिवाइड करना था, 5 से काटेंगे 5 दूनी 10, तो क्या आ जाएगा 2, और ये डायोप्टर को डी, कैपिटल डी से दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं आपका सेकंड नंबर आंसर बेटा आपका करेक्ट होगा, सेकंड, सेकंड आपका करेक्ट ऑप्शन है बेटा, ठीक है, सही है, समझ में आ रहा सबको। चलिए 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 आगे चलते हैं बेटा, फटाफट से देखते हैं सारे क्वेश्चंस को। टेंथ नंबर क्वेश्चन बोल रहा है correct relation between radius of curvature R capital R and focal length F of a spherical mirror. तो स्फेरिकल मिरर की जब हम बात करते हैं बेटा, स्फेरिकल मिरर दो तरह के होते हैं, हम जानते हैं, कॉन्वेक्स और कनकेव, ठीक है, ये दोनों हम जानते हैं। सॉरी, इसमें एक में अंदर की तरफ होगा, एक में अंदर की तरफ पॉलिश होती है, एक में बाहर की तरफ होती है, ठीक है। तो इसका ये रिफ्लेक्टिव सरफेस होता है, इसका ये अंदर वाला होता है। जिसका अंदर वाला होता है ये कनकेव होता है, ठीक है। केव मतलब गुफा की तरह होती है ना, केव, केव आप पढ़ते हैं। और ये होता है कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स मतलब ऊपर उभरा हुआ जो सतह होती है बेटा, जो इसका सरफेस होता है वो इसका रिफ्लेक्टिव होता है। तो यहाँ पर अगर देखें तो दोनों के लिए जो फॉर्मूला होता है, जो भी चीजें, जो भी पैरामीटर्स होते हैं सेम होता है, बस थोड़ा का, थोड़ा सा इनका जो, आ, जो हम देखते हैं कि इमेज फॉर्मेशन वो थोड़ा डिफरेंट होती है। अदरवाइज जो पैरामीटर्स, जो नेम होते हैं, जो रिलेशन होता है दोनों के लिए सेम होता है, चाहे वो लेंस फॉर्मूला हो चाहे इसके बीच में रिलेशन हो। तो हम देखते हैं कि जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है वो एक्चुअली बोला जाता है सेंटर जो होता है ना इसका, जिस, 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 जिस गोले से इसको काटा गया है, जिस स्फीयर से इसको काटा गया है, इसीलिए स्फेरिकल मिरर बोलते हैं। तो अगर इसको ऐसे बढ़ाया जाए डॉट डॉट करके, ठीक है, तो यहाँ पर इसका कहीं सेंटर आएगा, इसको सी बोलते हैं। और सेंटर और पोल के बीच का जो हाफ डिस्टेंस होता है बेटा वो इसका फोकस होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बोल रहा हूं हाफ डिस्टेंस, अर्थात कि P से C तक की जो, P से C तक की बेटा अगर देखा जाए तो P से C तक की जो डिस्टेंस है बेटा वो R होती है, और P से F तक की जो डिस्टेंस होती है बेटा वो F से या डिनोट करते हैं। तो यहां से हम बोल सकते हैं कि जो R होता है बेटा, हम अगर देखें तो टू एफ के बराबर होता है, ठीक है। या हम बोल सकते हैं कि F जो होता है, F जो होता है ये इक्वल होता है R बाई टू के। तो इसमें से जो भी आपको दिख रहा हो यहाँ पर क्या लिखा है, अच्छा यही वाला लिखा है R equals to two F. तो R equals to two F इसका करेक्ट आंसर होगा बेटा, थर्ड नंबर, ठीक है। चलिए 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 बेटा आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर यहां पर मैं बात करूं बेटा, यहां पर अगर मैं बात करूं तो यहां लिखा है reflection, sorry refraction denser to rarer, ठीक है। तो डेंसर मीडियम से जा रहा है बेटा रेयरर मीडियम में, तो यहां पर बोल रहा है for a light ray the value of angle of refraction at the condition of critical angle. Critical angle होता है बेटा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से के टाइम पर, ठीक है। हम बात कर रहे हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन TIR के बारे में। तो जब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है बेटा, जैसे कि हम बात करते हैं रेनबो की, ठीक है, जब रेनबो बनता है तो उस टाइम पर ये, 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 ये जो है ना, ये फिनोमिना इसी की वजह से होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से ही रेनबो का फॉर्मेशन हो पाता है। कलरफुल जो स्काई में हमें दिखता है, रेनबो बनता है रेनी सीजन में, तो उसका रीजन यही है कि TIR, total internal reflection. Total internal reflection के लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए कि जो लाइट है वो हमेशा हमेशा डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जानी चाहिए। कभी भी रेयर से डेंसर में आएगी तो काम नहीं होगा, ठीक है बेटा, हरदम डेंसर से रेयर में जाती हुई होनी चाहिए। तो जब डेंसर से, मान लो कि ये डेंसर है, डेंसर से ठीक है, ये डेंसर मीडियम है, ये रेयरर मीडियम है। तो डेंसर से रेयरर में जाती है जब, तो एक ऐसा एंगल होता है बेटा इंसिडेंस का, इंसिडेंट एंगल एक ऐसा होना चाहिए कि जो ये, जो ये नॉर्मल होता है, नॉर्मल के साथ एक ऐसा एंगल बनाए कि ये रिफ्लेक्ट होने के बाद, मतलब ऐसा होना चाहिए कि ये दूसरे में ट्रांसमिट ना हो, मतलब आगे ना निकले, दूसरे मीडियम में पास ही ना हो। कोई ऐसा एंगल होता है बेटा, डिसाइड होता है जिस पर, जिस पर जाने के बाद ये इसके, इसके क्या होती है बेटा, इसके पैरेलल हो जाती है, ठीक है। और यही एंगल जो होता है बेटा, ये एंगल जो होता है जो इसके साथ 90 डिग्री एंगल क्रिएट कर रहा है, इसी को बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। जब ये दूसरे मीडियम में ज-, ना जाके उसी मीडियम फिर से लौट आए, इससे अगर थोड़ा सा एंगल हम बढ़ा देंगे तो ये इधर लौटना स्टार्ट कर देगी, ठीक है। इसी को बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये क्रिटिकल एंगल है, ये वाला, ये जब पैरेलल हो रही है ना तो ये, ये इसको बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। इससे अंदर के जितने भी हैं वो अंदर वाले एंगल रिफ्लेक्शन एंगल हो जाते हैं बेटा, ठीक है। तो यहां पर हम देखें तो हम, हमारा क्या होना चाहिए बेटा, नाइंटी, 90 डिग्री, ठीक है, 90 डिग्री होना चाहिए। जो कंडीशन है जिसको मैंने अभी, अभी दिखाया आपको कि 90 डिग्री का एंगल क्रिएट होना चाहिए, तभी ये पॉसिबल है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, तो देख सकते हैं यहाँ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इलेक्ट्रिक पार्ट से आपका क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं the resistance of a bulb marked 220 volt and 110 watt, ठीक है। तो वाट क्या होता है बेटा, पावर होता है, और वोल्ट क्या होता है आपका, पोटेंशियल होता है, ठीक है, या पोटेंशियल डिफरेंस होता है। तो यहां पर दे रखा है आपको V की वैल्यू दे रखी है, आपको दे रखा है बेटा V की वैल्यू दे रखी है, कितना है 220 वोल्ट है, और P power जो होती है वो कितना दे रखा है बेटा, 10 वाट दे रखा है, ठीक है। अब इसके बाद हमसे पूछा गया कि रेजिस्टेंस क्या होगा बेटा, रेजिस्टेंस हमें निकालना है। तो रेजिस्टेंस के लिए हम जानते हैं पावर का फॉर्मूला हम जानते हैं P इक्वल्स टू होता है बेटा वी आई के, बट यहां पर तो हमें आई कहीं दिया ही नहीं है, तो कैसे करेंगे। अगर हमें आई नहीं दिया है बेटा तो हम जानते हैं ओम्स लॉ, ओम्स लॉ जानते हैं बेटा, हम जानते हैं V इक्वल्स टू होता है I R के। सो यहां से I का वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा V बाई आर, ठीक है। तो I के जगह पर हम V बाई आर लिखेंगे तो P इक्वल्स टू बन जाएगा बेटा V into V by R, तो ये हो जाएगा V square, sorry V square by R के। अब V स्क्वायर बाई आर में हम देखें तो V की वैल्यू पता है, हमें R की वैल्यू निकालना है, तो R की वैल्यू निकालेंगे तो ये बन जाएगा R equals to V square by P के। फटाफट से इसके वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा आंसर मिल जाएगा V स्क्वायर मीन्स 220 का स्क्वायर बटे P, P कितना दिया है 10, या इसी को हम बोल सकते हैं 220 मल्टीप्लाई बाई 220 डिवाइड बाई टेन, जीरो से जीरो कट गया, ट्वेंटी टू का ट्वेंटी टू ट्वेंटी में मल्टीप्लाई होगा बेटा, तो ये आ जाएगा आर इक्वल्स टू, आप देखेंगे तो ये आ जाएगा four eight four zero, four eight four zero ohm के, ठीक है, ये आपका आंसर है बेटा। तो देखो मैच करो कहां पर है, तो बेटा सेकंड नंबर हम देख पा रहे हैं, क्लियरली हम देख पा रहे हैं बेटा कि सेकंड नंबर इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, आपको सेकंड नंबर ऑप्शन चूज करना था इसके लिए, ठीक है, करेक्ट बेटा, यहां तक समझ में आ रहा है ना क्या चल रहा है, ठीक है, छोटी छोटी बातें हैं, समझ में आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, यहाँ पर थर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि a person of mass hundred kilogram reaches a height of ten, sorry five metre in ten second, ठीक है, find the power used by the person, और हमें g इक्वल्स टू दे रखा है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दे रखा है ten metre per second square. तो यहां पर क्लियरली हमसे पूछा गया है कि पर्सन की पावर क्या है या पर्सन ने कितना पावर लगाया है, ठीक है, ठीक है, उस आदमी ने कितना पावर लगाया और या उसकी पावर कितनी थी वो हमें निकालना है। चलो तो यहां पर जो दिया है पहले लिख लेते हैं, ठीक है। तो गिवन क्या है बेटा, गिवन जो होता है पहले लिख लेना चाहिए हमें। फिजिक्स में जब बहुत सारी चीजें दी हो तो लिख लो, तो उससे एक आइडिया लग जाता है किस फॉर्मूले में ये सेट होगा। तो m इक्वल्स टू दिया है हमें कितना बेटा, हंड्रेड के जी, ठीक है। उसके बाद दिया है हाइट h दे रखा है कितना, फाइव मीटर, और क्या दे रखा है बेटा, टाइम दे रखा है, ठीक है, टाइम t दे रखा है, कितना दे रखा है बेटा, टेन सेकेंड, ओके कूल। और हमें g की वैल्यू कह रहा है यूज करने के लिए कितना है, टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। चलो इतना हमें दे रखा है। अब एक चीज बताओ हमें यहाँ पर, अगर इसको देखें थोड़ा सा रियलाइज करें कि कैसे, मान लो ये अर्थ सरफेस है, ठीक है, कोई भी बॉडी थी, लेट्स से कि कोई बॉडी थी, ठीक है, अच्छा पर्सन ही था, चलो आदमी पहले यहां था, पहले यहां था, ठीक है। तो यहां पर जब अर्थ सरफेस पर होता है बेटा, तो इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो जीरो होती है अर्थ के रिस्पेक्ट में, हम मान के चलते हैं। अब जैसे जैसे ये हाइट में जाएगा, अब यहां से ये अगर अर्थ के रिस्पेक्ट में अगर देखा जाए एच हाइट पे पहुंच जाता है, मान लो ये कोई जगह थी जहां पर आके अब ये खड़ा है, ठीक है, यहां पर अगर इसको पहुंचना है जो कि हाइट एच है, जो कि हंड्रेड मीटर कितना है, फाइव मीटर के बराबर है, तो पोटेंशियल में चेंज जितना आएगा बेटा उतना ही वर्क डन होता है। चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी जो होता है बेटा, ठीक है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी ये बराबर होता है किसके, वर्क डन के, जो कि होगा बेटा कितने के, देखो नीचे की अगर इसका कुछ ना कुछ मास m है तो नीचे की तरफ क्या लग रहा है बेटा, इस पर जी फोर्स लग रहा है, जिसकी वजह से इसका वेट आ जाता है, होता है mg। अब mg फोर्स लग रहा है और ऊंचाई h गया, तो इसको हम बोल सकते हैं कि इसमें जो इसका इसने काम किया वो होता है mgh। mgh इसने काम किया, ठीक है। तो यहां से हमें पावर निकालना है अगर, पावर। P निकालना है तो हम जानते हैं ये होता है W या वर्क बटे वर्क डिवाइड बाय क्या होता है बेटा, टाइम के, ठीक है, वर्क डिवाइड बाय टाइम। तो P इक्वल्स टू आ गया बेटा W by T। W की वैल्यू क्या है, M G H, बाई कितना है T। सबका फॉर्मूला, सबकी वैल्यू हमें पता है। M की वैल्यू हमें दे रखा है 100, G की वैल्यू दे रखा है 10, H की वैल्यू दे रखा है 5 और T की वैल्यू दे रखा है हमें 10 सेकेंड मीन्स 10। तो 10 से 10 तो कट गया, हमारे पास बचा P इक्वल्स टू कितना आया बेटा, P इक्वल्स टू आ गया 500। और इसमें क्या होगा बेटा, इसकी, इसकी वैल्यू, इसका, इसका जो यूनिट होता है वो होता है वाट, तो W लिख दो, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। तो बहुत ही आसान से बहुत ही छोटी छोटी चीजें थी, आप देख सकते हैं आंसर आपका कौन सा है, ए नंबर करेक्ट आंसर है बेटा, ठीक है, या फर्स्ट नंबर करेक्ट ऑप्शन है। कूल, ठीक है। सो बेटा अब यहाँ पर, यहाँ पर आपका क्वेश्चन लगभग लगभग खत्म होने वाला है, ये लास्ट क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन है। और, uh, correct order of compressibility is, compressibility का लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर एक, एक लास्ट क्वेश्चन जो फिजिक्स का पोर्शन का है, हालाँकि ये क्वेश्चन आपको देखेंगे तो आपके साइंस का केमिस्ट्री का पोर्शन भी हो सकता है, ठीक है, तो केमिस्ट्री का भी एक पोर्शन बन सकता है, बट कोई बात नहीं, इसको फिजिक्स में डिस्कस कर लेते हैं, ज्यादा मजा आएगा फिजिक्स में। तो यहाँ पर बोल रहा है ऑर्डर ऑफ कॉम्प्रेसिबिलिटी। कॉम्प्रेसिबिलिटी आपको हालाँकि केमिस्ट्री में पढ़ाई जाती है टेंथ में, बट, uh, ये फिजिक्स में भी कहीं ना कहीं बिलोंग करती है, फिजिक्स के साथ भी इसका खासा रिलेशन है, काफी अच्छा इसका संबंध है फिजिक्स में भी। तो सॉलिड लिक्विड गैस, उसके बाद solid gas liquid, gas liquid solid, gas solid liquid, कौन सा होगा ये हमें देखना है। कॉम्प्रेसिबिलिटी का मीनिंग समझने के लिए हमें स्ट्रक्चर पे जाना पड़ेगा, तो हम पहले यहां पर सॉलिड लिख लेते हैं, यहां पर लिक्विड लिख देते हैं बेटा, और यहां पर गैस लिख देते हैं, ठीक है। चलो अब जब सॉलिड लिखे हैं तो इसका स्ट्रक्चर, एक कोई मटेरियल का स्ट्रक्चर हम देखते हैं तो इसमें जो पैकिंग होती है बेटा, जो, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बहुत पास पास अरेंज होते हैं, बहुत पास पास, और क्लोज्ड पैक्ड होते हैं बेटा, टाइटली पैक्ड होते हैं, मतलब इनके बीच में जगह बहुत कम होती है इनके मॉलिक्यूल्स के बीच में, ठीक है, जगह बहुत कम होती है, मीन्स कि एयर के लिए जगह नहीं है या कोई भी फ्री स्पेस ऐसा खाली सा पड़ा नहीं होता है, या ऐसा कह सकते हैं कि इतना ज्यादा खाली जगह नहीं होता, होता है तो बहुत मामूली, बहुत ना के बराबर, ठीक है। इसको बोलते हैं टाइटली पैक्ड है, एकदम मॉलिक्यूल्स एकदम एक दूसरे से कसे हुए हैं, भरे हुए हैं, ठीक है, खचाखच भरे हुए हैं, ऐसा बोल सकते हैं आप। अब यहां पर अगर देखें बेटा तो जो लिक्विड होता है उसके मॉलिक्यूल्स थोड़े दूर दूर होते हैं, तभी ये आसानी से बह पाते हैं, ठीक है, इसीलिए ये थोड़ा सा आसानी से बह सकते हैं, दूर दूर एक दूसरे से जा सकते हैं, क्योंकि इनके मॉलिक्यूल्स हैं तो बंधे हुए लेकिन इतने पास पास नहीं है, फ्री हैं, थोड़े थोड़े दूर तक बह सकते हैं। जैसे पानी को एक जगह डाल दो आप तो बह जाता है ना, या किसी भी, किसी भी, आप बर्तन में या किसी भी चीज में डाल दो तो उसी का शेप ले लेता है। क्यों? क्योंकि उसके मॉलिक्यूल्स जो होते हैं आसानी से एडजस्ट कर लेते हैं अपने आप को। बट अगर गैस की बात करें तो गैस में बेटा, गैस के अगर मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की बात करें तो काफी दूर दूर मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, काफी दूर दूर मीन्स कि ये आसानी से इधर उधर भाग सकते हैं, दौड़ सकते हैं, कूद सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब कंप्रेसिबिलिटी मतलब कि अगर फोर्स लगाया जाए, फोर्स अगर चारों तरफ से फोर्स लगाया जाए या एक तरफ से फोर्स, कोई भी फोर्स लगाया जाए, तो क्या इसको हम कंप्रेस कर सकते हैं? तो बेटा कर सकते हैं, लेकिन करेंगे तो क्योंकि इसके पास कंप्रेस कब कर सकते हैं बेटा कि इसके बीच में अगर जगह हो, स्पेस होगा तब कर पाएँगे। तो क्योंकि इसके बीच में स्पेस कम है तो सबसे कम होगा बेटा, सबसे कम ये कंप्रेस होगा, लेस, ठीक है, सबसे कम या मिनिमम बोल सकते हैं, मिनिमम कंप्रेसिबल है। ये क्या है, ये बीच में आता है बेटा, और ये सबसे हाईली, ठीक है, तो हाईली कंप्रेसिबल है बेटा ये। तो इसको मतलब कि ऑर्डर क्या होना चाहिए, gas is greater than liquid and greater than solid. तो सबसे कम सॉलिड है, बीच में आएगा लिक्विड, सबसे ज्यादा होगा गैस। तो इसका उल्टा ऑर्डर देखो कहीं लिखा है, आ, इसका ऑर्डर ये वाला, ये गलत है, ये वाला मत लगाना, इसके उल्टा लगाना होना चाहिए साइन, साइन इसका पलटा होना चाहिए, देखो उल्टा होना चाहिए। तो इसका यहाँ पर थर्ड नंबर, थर्ड नंबर हम देख सकते हैं बेटा यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है, third is correct option, gas then liquid then solid, solid सबसे कम होना चाहिए, ठीक है। तो इसी के साथ बेटा आपका जो फिजिक्स वाला पोर्शन है वो, अ, खत्म हो चुका है, ठीक है, फिजिक्स वाला पोर्शन आपका खत्म होता है। और अब केमिस्ट्री का portion, I think chemistry, right, chemistry का पोर्शन आने वाला है। बिल्कुल बेटा आपका केमिस्ट्री जो आपके साइंस का ये NTSE का जो पेपर है, इसमें जो केमिस्ट्री वाला पोर्शन है बेटा, इसका डिस्कशन अब होने वाला है। मैम आ चुकी हैं, ठीक है। तो केमिस्ट्री के बारे में जो भी क्वेश्चन थे, केमिस्ट्री के जो भी क्वेश्चन आए थे केमिस्ट्री से रिलेटेड, सारे के सारे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो बेटा, अ, तो बेटा यहाँ पर, अ, बस रेडी रहो, बस एक मिनट के अंदर अंदर मैम आ रही हैं, आपको केमिस्ट्री वाला जो पोर्शन है उसको करवाने वाली है, ठीक है। तो फटाफट से बस मैम आ रही है, बस एक मिनट, परेशान मत होना, ठीक है, ओके। और, अ, एग्जाम अगर आप लोगों ने दिया होगा तो आपको पता ही होगा कि एग्जाम कै-, कैसा आया था, क्या हुआ था। तो अब के मैम आ गई है, केमिस्ट्री का पेपर डिस्कस करने वाली है, बस एक मिनट बेटा, वो तुरंत जस्ट, जस्ट आपके सामने पेपर डिस्कस करने वाली है, परेशान मत होना, ठीक है, कूल। चलो लगा के तुम बोलना स्टार्ट करो, तब तक ये सेट कर लेंगे, ताकि बच्चे अभी लाइव, लाइव है ना, ये ले सकते हो चेंज करने के लिए। पेन राइचू कौन सा मेरा पेन
ये, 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 सॉरी।
वन प्लस है क्या?
हेलो एवरीवन, अच्छा माई आवाज आ रही है सभी को मेरी? लाइक सभी को मैम विजिबल है, सभी को दिख रही हूँ मैं?
चलो। सो, अभी सर ने कराया था आपको NTSE का फिजिक्स का पेपर, मैं आपको कराऊँगी, मतलब फिजिक्स के क्वेश्चंस डिस्कस किए थे। आ, एक बार मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देती हूँ, वैसे तो आप सब जानते ही होंगे, बट मेरा नाम है स्वाति और मैं आपकी केमिस्ट्री की टीचर हूँ, ठीक है। बट थोड़ी बहुत मुझे बायो भी आती है, तो आपका आज केमिस्ट्री और बायो का जो सेक्शन है आ, इस पेपर का, वो आप मेरे साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो, अगर बीच में किसी को कोई भी दिक्कत आ रही है या कोई भी इशू आ रहा है तो मुझे बता देना, ठीक है। सो अभी बस लगने वाली है स्लाइड्स। और जिन जिन ने पेपर दिया है, कैसा गया पेपर? मैंने चेक किया, काफी इजी आया था क्वेश्चन। हाँ, थोड़े बहुत मतलब टेंथ से ऊपर के क्वेश्चंस थे, इलेवेंथ वगैरह के थे, स्पेशली बायो में मतलब लाइट रिएक्शन वगैरह जैसी चीजें पूछी गई थी आपसे। बट ठीक है यार, इतना तो चलता है। अगर एक नेशनल लेवल का एग्जाम है, आगे जाके जब आप अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दोगे तो उनमें भी थोड़े ऊपर के तो क्वेश्चंस आएँगे ही। और मेरे बच्चे तो इतने धुरंधर हैं, उन्होंने कर ही दिया होगा पक्का, है ना, सभी का बढ़िया गया होगा। तो करे शुरू कंप्यूटर जी, करे शुरू, चलो बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं हम। चलो, हमारा ये है सबसे पहला क्वेश्चन। इसमें एक रिएक्शन दे रखी है हमको कि C U S O four plus zinc gives Z N S O four plus copper. तो अब आप मुझे बताइए कि इनमें से जो ये इक्वेशन दे रखी है, इस इक्वेशन के लिए इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो अब इस इक्वेशन में हम क्या देख पा रहे हैं, हमारे पास कॉपर सल्फेट था, उसने जब जिंक के साथ रिएक्ट किया तो कॉपर की जगह पर जिंक आ गया। एनसीईआरटी की इक्वेशन है ये। और जब मैं आप लोगों को पढ़ा रही थी तब भी एन नंबर ऑफ टाइम्स ये जो इक्वेशन है हम लोगों ने डिस्कस करी थी। तो ये बहुत ही ज्यादा इजी होनी चाहिए आपके लिए। अगर जिंक कॉपर की जगह पर आ रहा है, यानी कि zinc is more reactive than copper, वही ना, जैसे एक बहुत ही हट्टा कट्टा बच्चा ही एक दुबले पतले बच्चे को उसकी जगह से हटा पाएगा। सो, जो जिंक है that is more reactive than copper, then only it can displace copper को उसकी जगह से। तो जो ये पहली स्टेटमेंट है कि zinc is less reactive as compare to copper, ये स्टेटमेंट गलत होगी because only more reactive can displace the less reactive from its position. Second क्या है, जिंक इज, इसको थोड़ा ढंग से लिख देते हैं, zinc is more reactive as compared to copper. अब ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। अगली statement, reactivity of copper and zinc is equal, गलत। Zn is displaced by copper, गलत। Copper is displaced by zinc, ठीक है। अक्सर ऐसी टर्म्स में भी हमसे गलती हो जाती है, ठीक है। अगला, number of molecules present in 0.25 moles of water are. अब इसका सीधा सा फॉर्मूला है, ये देखो तुम्हारा आ, उसका टॉपिक है नाइन्थ क्लास में। नाइन्थ क्लास में जो एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स चैप्टर है उसमें पढ़ाती हूँ मैं बच्चों को, ठीक है। तो जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स का तुम्हारा मतलब अ, अगर वो यूनिटरी मेथड वाला फॉर्मूला लेके चलना है तो यूनिटरी मेथड लगा सकते हो, या फिर जो डायरेक्टली फॉर्मूला होता है कि number of molecule is equal to mole into N A, वो भी लगा सकते हो। Number of molecules Is equal to जितने मोल दे रखे हैं इंटू एन ए, यानी कि एवोगैड्रोज नंबर। कितने मोल में निकाल ले बेटा? 0.25 लिख दो 0.25। एन ए क्या होता है? एवोगैड्रोज नंबर जल्दी से बताओ, 6.022 into ten raise to the power 23। ठीक है, ये तुम्हारा निकल के आएगा समथिंग अप्रोक्सीमेटली 1.505, 1.5055 into ten raise to the power 23। Simple C multiplication है तो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन 3। अगला है substance having equivalent number of molecules as in 9 gram of water. तुम्हारे पास यहाँ पे चार ऑप्शंस दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें उतने ही नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं जितने 9 ग्राम ऑफ वाटर में। तो सबसे पहला स्टेप अपने को ये निकालना पड़ेगा कि भाई 9 ग्राम ऑफ वाटर में कितने मॉलिक्यूल्स हैं। ठीक है, मॉलिक्यूल्स निकालने के लिए क्या करना होता है? सबसे पहले नंबर ऑफ मोल निकालना पड़ता है। ठीक है, तो 9 ग्राम का नंबर ऑफ मोल निकालू मैं सबसे पहले। बहुत इजी क्वेश्चन है बेटा, 9th क्लास के टॉपिक पे आया है ये। Number of mole is given mass, यानी कि 9 अपॉन मॉलिक्यूलर मास। वाटर का मॉलिक्यूलर मास होता है 18, एक बटे दो, जीरो पॉइंट फाइव मोल। ठीक है, अब मुझे ये निकालना है कि इनमें से जिसमें 0.5 मोल होंगे उसमें उतने ही मॉलिक्यूल्स होंगे जितने 9 ग्राम ऑफ वाटर में होंगे आपके। समझे? मैं ऐसे कह रही हूँ कि जैसे मान के चलो, अब अगर मैं तुमसे पूछूँ कि बेटा मेरे को ये बता 0.5 मोल ऑफ वाटर के कितने मॉलिक्यूल्स हैं, तो तुम कहोगे मैम एक मोल ऑफ वाटर में जब Na मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है ना दिखे तो मुझे बता देना, तो मैम 0.5 मोल ऑफ वाटर में 0.5 इंटू Na होंगे। ठीक है, और इन चारों ऑप्शन में से जो ऐसा ऑप्शन होगा जिसमें 0.5 मोल होगा उसमें भी बराबर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे। तो सीधा ये करना है आपको ना, 0.5 इंटू Na नहीं करने लगना है, तुम्हें बस ये देखना है कि 0.5 मोल्स किसमें प्रेजेंट है। सबसे पहले देखो 12 ग्राम ऑफ मैग्नीशियम, देखो 12 गिवन मास, मॉलिक्यूलर मास कितना होता है इसका 24, आ गया हाफ, यानी कि 0.5 मोल। अब अगर मैं तुमको बोलूं कि बेटा एक मोल ऑफ मैग्नीशियम में कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो आप बोलोगे मैम एन ए मॉलिक्यूल्स होते हैं। तो मैं तुमसे पूछूँगी कि बेटा बताओ फिर 0.5 में कितने होंगे, आप बोलोगे ma'am very easy, 0.5 mole of magnesium में होंगे 0.5 इंटू एन ए, इसमें भी है 0.5 इंटू एन ए, तो तुम्हारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन 1। अब तुम बोलोगे मैम, अ, सेकंड ऑप्शन करेक्ट क्यों नहीं है? सेकंड ऑप्शन देखते हैं यहाँ पे, पहले सेकंड ऑप्शन के नंबर ऑफ मोल्स निकाले फटाफट से, ठीक है। चलो थर्ड देखते हैं, थर्ड वाला ज्यादा इजी होगा, थर्ड वाला देखते हैं। नंबर ऑफ मोल निकालो पहले, Number of mole, given mass कितना है जल्दी से बताओ मेरे को। नंबर ऑफ मोल नहीं आता बट जो गिवन है वो तो बता सकते हो। नंबर ऑफ मोल कितना है? 17। अमोनिया क्या होता है? NH3। मॉलिक्यूलर मास क्या होता है? 17। इसका आया एक, एक मोल, और अपने को तो पता है किसी भी कंपाउंड के एक मोल में Na एटम्स होते हैं, तो 17 ग्राम ऑफ अमोनिया में, सॉरी मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो 17 ग्राम ऑफ अमोनिया में कितने होंगे? Na मॉलिक्यूल्स। हमें बताना है कि 0.5 इंटू Na किसमें होंगे, और वो हमने निकाला कि भाई वो मैग्नीशियम में है। इजी क्वेश्चन, बढ़ू आगे, कोई दिक्कत हो, कुछ लिखा हुआ ना दिख रहा हो, हैंडराइटिंग समझ में ना आ रही हो, बिंदास बता देना मेरे को, मैं दोबारा समझा दूंगी, ठीक है। आगे चलते हैं। Atomic number of element symbol U N N T, ठीक है। वैसे तो ये यूजुअली अपना उसमें होता है, इलेवेंथ क्लास में आता है, एक पीरियोडिक क्लासिफिकेशन करके चैप्टर होगा, टेंथ में भी होता है, इलेवेंथ में भी आता है, पीरियोडिक टेबल कहते हैं जिसको हम, उसमें सीखते हैं हम, ठीक है। बट ये इसमें आ गया है आपका, तभी मैं कह रही हूँ ना कि थोड़ा तो हायर लेवल की चीजें देंगे ही वो आपको। तो यू एन एन टी को क्या लिखोगे तुम? उन नील, ये जो यू एन एन टी है इसको तोड़ तोड़ के कैसे लिख सकते हैं, मतलब ये शॉर्ट फॉर्म है, इसका जो कंप्लीट फुल फॉर्म है दैट इज उन नील ट्रियम, ट्रियम, ठीक है। ये उन जो है ना, ये इस यू और एन से मिलके बना है, ये टी जो है ये इस ट्रायम के टी से मिलके बना है, तभी बना यू एन टी, ठीक है। तो उन नील ट्रियम का क्या मतलब है? उन means one, nil means zero and trium means three. तो समझ जाना चाहिए आपको the answer is going to be 103, ठीक है। सो सबसे पहले हमने देखा कि जो ये यू एन टी है ये खुल के क्या बनेगा, ये खुल के बनेगा उन नील ट्रियम। अब उन नील ट्रियम देखते हैं, उन मीन्स वन, उन बोल लो अन बोल लो एक ही बात है। तो जहां पर भी उन या अन होगा that is going to be one. Nil, nil मतलब zero, trium means three, very easy, okay. So correct option is option 3। Atomic radius of chlorine is 99 picometers. Distance between nuclei of its two atoms in molecule will be. अब ये क्या कह रहा है कि भाई क्लोरीन है, अब क्लोरीन बेटा हमेशा Cl2 की फॉर्म में होता है। क्लोरीन को हम जब भी फॉर्मूला में लिखते हैं ना, हम कभी भी Cl नहीं लिखते हैं, it is mainly Cl2। Okay, अब ये क्या कह रहा है कि Cl के, क्लोरीन के आपके दो एटम्स हैं, इनको थोड़ा पास पास बनाते हैं, सटे हुए हैं एक दूसरे से।
एकदम बहुत ही सुंदर तरीके से एक दूसरे से सटा हुआ दिखाने की कोशिश कीजिए बेटा, ठीक है। ऐसे सटे हुए हैं, यहाँ पर इसका न्यूक्लियस है, यहाँ पर इसका न्यूक्लियस है, ये है एटम वन और ये है एटम टू, दोनों के न्यूक्लियस है। अब इसमें क्या लिखा है, एटॉमिक रेडियस क्लोरीन का 99 पिकोमीटर है। Now what is atomic radius? एक एटम देखो यहाँ पे, केवल वन देखो। अब वन का उसके न्यूक्लियस से लेके जो आउटर मोस्ट शेल होता है, ये यहाँ पर ओवरलैप करता हुआ दिखाया, बट असलियत में ओवरलैप नहीं करेगा ये, तो कंफ्यूज मत होना, वो बस ड्रॉ करते टाइम ऐसा हो गया, एक प्रॉपर बाउंड्री टाइप में बनेगी यहाँ पे, ठीक है, प्रॉपर बाउंड्री टाइप में बनेगी। अब न्यूक्लियस से लेके जो आउटर मोस्ट शेल होता है उसका बीच का जो डिस्टेंस होता है that is your atomic radius, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक इट इज 99। उसी तरीके से ये भी तो क्लोरीन का ही एटम है, यहाँ से लेके यहाँ तक is 99। This is your atomic radius and this is your atomic radius. अब सवाल में पूछा है इन दोनों एटम्स के बीच का डिस्टेंस बताओ, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस बताओ। जब दो एटम्स के बीच का डिस्टेंस पूछा जाता है उसका मतलब है कि उन दोनों के न्यूक्लियस के बीच का जो डिस्टेंस है हमें वो बताओ। क्वेश्चन को डिकोड तो करना पड़ेगा ना हमको, वो डायरेक्टली यूँ नहीं बोलेगा कि दो एटम्स के बीच का डिस्टेंस बताओ, यानी कि उनके मॉलिक्यूल के बीच का, उनके न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस बताओ। This we have to understand, और ये प्रैक्टिस के साथ ही हमको समझ में आएगा कि जब उसने बोला है कि दो, उनके बीच का मुझे डिस्टेंस बताओ, जो मॉलिक्यूल के दो एटम्स हैं उनके बीच का डिस्टेंस बताओ, यानी कि जो दो न्यूक्लियस है उनके बीच का डिस्टेंस जानना है इनको, ठीक है। अब भाई ये 99, यहाँ से यहाँ तक 99, फिर ये यहाँ से यहाँ तक 99, तो ये टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 99 प्लस 99 कर दो तो कितना हो जाएगा, नौ नौ अट्ठारह एक, नौ नौ अट्ठारह नाइनटीन, वन नाइनटी एट पिकोमीटर, ठीक है। तो शुरू में क्या कर रखा था हमको, इतना डिस्टेंस दिया था और इतना डिस्टेंस दिया था। क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि ये डिस्टेंस कितना होगा, तो सीधा हमने ऐड कर दिया, सीधी एडिशन लगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं हुई हमको, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Molecular formula of chloride of a metal M is MCl2. Molecular formula of its oxide will be. Very easy question. अब इसने बोला है कि यार एक मेटल है M, हमें पता नहीं है ये M मेटल क्या है, इसकी वैलेंसी क्या है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है, एटॉमिक नंबर क्या है, हमें किसी चीज का आइडिया नहीं है। ऑल we know कि जब ये M क्लोरीन के साथ मिला तो इसने फॉर्मूला बनाया एम सी एल टू। ठीक है, अब मैं अगर आप लोगों से पूछूं कि बेटा जो ये क्लोरीन के नीचे का टू है ये कहाँ से आया? क्लोरीन की वैलेंसी तो माइनस वन होती है, या वन मान के चलो, साइन हम नहीं देखेंगे। क्लोरीन की वैलेंसी तो वन होती है, तो क्लोरीन के नीचे ये टू कहाँ से आया? अब आप बोलोगे मैम क्लोरीन तो है हमेशा वो टू के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो यहाँ पर वो वाला केस नहीं लग रहा है। जब नाइन्थ क्लास में, अगेन इसमें ज्यादातर क्वेश्चन नाइन्थ क्लास से भी रिलेटेड है, जब नाइन्थ क्लास में हम फॉर्मूला मेकिंग सीख रहे थे, जैसे सपोज हम फॉर्मूला बना रहे थे एन एच थ्री का, ठीक है, अमोनिया का फॉर्मूला बना रहे थे हम, तो कैसे लिखते थे? एन लिखते थे, एच लिखते थे, इन दोनों की वैलेंसीज इनके नीचे लिखते थे। नाइट्रोजन की वैलेंसी होती है थ्री, हाइड्रोजन की होती है वन, फिर इन वैलेंसीज को हम क्रिस क्रॉस कराते थे और फॉर्मूला बन जाता था एन एच थ्री। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटा हाइड्रोजन के नीचे जो ये थ्री है कहाँ से आया, तो आप मुझे बोलोगे मैम फॉर्मूला मेकिंग के टाइम पर नाइट्रोजन की जो वैलेंसी थी वो हाइड्रोजन के पास चली जाती है और हाइड्रोजन की जो वैलेंसी होती है वो नाइट्रोजन के पास चली जाती है। So if in this question मैंने तुमसे पूछा कि बेटा ये टू कहाँ से आया, तो एक ही ऑब्वियस सेंस बनता है कि भाई जो ये एम है इसकी वैलेंसी टू होगी और एम के नीचे कुछ भी नहीं है, और जब भी कुछ भी नहीं होता है तो हम उसको हमेशा वन मान के चलते हैं, और क्लोरीन की वैलेंसी वन है ही। So the only possible explanation is कि एम की वैलेंसी होगी टू, जो क्रिस क्रॉस करने के टाइम पर Cl के पास चली गई होगी, इसीलिए it is M one C L two. और वन को हम कभी भी बोलते नहीं है, वो सेल्फ अंडरस्टूड होता है फॉर्मूला मेकिंग के टाइम पे, सो इसीलिए the formula is M C L two. ठीक है, बट क्वेश्चन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। क्वेश्चन में हमसे ये नहीं पूछा है कि एम की वैलेंसी कितनी है, क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि जो एम है जब वो अपना ऑक्साइड बनाएगा तब उसका फॉर्मूला क्या होगा। अब अपने को एक चीज पता चल गई कि यार जो ये एम है इसकी वैलेंसी टू है, वेरी गुड, एम की वैलेंसी टू है, जो ये ऑक्साइड होते हैं ऑक्साइड की वैलेंसी क्या होती है, माइनस टू। नाइन्थ क्लास में एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स करके एक चैप्टर है, उसमें जब तुम चैप्टर खोलोगे, in case you want to prepare it again, या कोई नाइन्थ का बच्चा देख रहा है, सो एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स खोलना, राइट हैंड साइड वाला एक पेज होगा जिसके ऊपर एक टेबल बनी हुई है जिसमें सारे पॉलीएटॉमिक आयंस की, अनायंस की, कटायंस की, सभी की वैलेंसीज लिखी गई है। तो उसको कायदे से याद कर लेना अगर अच्छे से पेपर देना है तो, ठीक है। और जिनका अगर पेपर वन क्लियर हो गया है, दो पेपर होते हैं ना, NTSE one and NTSE two, जिनका पेपर वन क्लियर हो गया है वेरी गुड, बट जो ये स्पेसिफिकली इस टाइप के क्वेश्चंस गलत कराए उन्हें समझ में नहीं आया कि कॉन्सेप्ट कहाँ से आया है, सो आप कर सकते हैं बेटा, ठीक है।
चलो तो अब ऑक्सीजन के नीचे क्या आएगा, माइनस टू, ये प्लस टू होगा, क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई। कभी भी जो ये साइन होंगे ना ये हम फॉर्मूला में इंक्लूड नहीं करेंगे, ठीक है। अब क्रिस क्रॉस करने पर क्या होगा, प्लस टू माइनस टू तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, कैंसिल कर देंगे तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा बेटा, एम ओ। तो ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होगा, option one M O. Easy question है, बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन लेकर आएँगे। ये ना एक नेशनल लेवल का एग्जाम है, अपने को ऑफ कोर्स थोड़ा तो टफ बनाएँगे, बट वो ऐसा टफ नहीं होगा कि मतलब भाई किसी से ही सॉल्व ना हो। वो उनसे होगा जिनका ना एक बहुत ही ज्यादा कॉन्सेप्चुअल बेंड ऑफ माइंड होगा, जो एक डॉट को दूसरी डॉट से जोड़ सके, क्योंकि उन्हें ऐसे ही बच्चों की तलाश है, ठीक है। अब अगला है suitable method for separation of pure naphthalene from sandy naphthalene. अब नैप्थलीन बॉल्स क्या होती है, वो जो वो गोल गोल सी होती है ना, वाइट वाइट कलर की बॉल्स, उनको नैप्थलीन बॉल्स कहते हैं। अब जो प्योर नैप्थलीन है और जो सैंडी नैप्थलीन है, उन दोनों को हम सेपरेट कैसे कर पाएँगे? उन दोनों को सेपरेट करने का अपने पास तरीका है सब्लिमेशन। अब सब्लिमेशन क्या होता है? सब्लिमेशन इज अ प्रोसेस जिसमें सॉलिड जो है वो डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाता है। हमने थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़े हैं, solid, liquid and gaseous. Usually क्या होता है, see this is, suppose this is solid, this is liquid and this is gaseous, ठीक है। पहले सॉलिड से लिक्विड बनेगा, फिर लिक्विड से गैशियस होता है। नॉर्मली ऐसा ही होता है ना, जब बर्फ को पिघलाते हो तो क्या होता है, पहले बर्फ से पानी बनता है, फिर वो पानी उबल के भाप बनता है। व्हाट इज सब्लिमेशन के बीच में इस स्टेप को स्किप कर दिया जाए, ठीक है, मतलब बीच में इस स्टेप को स्किप कर दिया जाए, डायरेक्टली सॉलिड से गैस बना दिया जाए, लिक्विड ना बने, वो सॉलिड से डायरेक्टली गैस बन जाना इज नोन एज सब्लिमेशन, ठीक है। सो जो सब्लिमेशन है उसमें प्योर नैप्थलीन जो है वो सबलाइम हो जाएगा, यानी कि pure naphthalene and sandy naphthalene के मिक्सचर को जब हम हीट करेंगे तो प्योर नैप्थलीन जो है वो बहुत ही आसान तरीके से सॉलिड टू गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, बट जो ये सैंडी नैप्थलीन है वो सबलाइम नहीं होगा या वो सब्लिमेशन शो नहीं करेगा, ठीक है। तो उससे फिर जो ये प्योर नैप्थलीन की वेपर्स होते हैं उनको हम एक फनल में कलेक्ट कर लेंगे, वो एक अपना सेपरेट प्रोसेस होता है जो अगेन नाइन्थ क्लास में हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। सो सबलाइम कर लेंगे, प्योर नैप्थलीन सबलाइम हो जाता है, whereas sandy naphthalene do not sublime. Okay, किसी को कोई दिक्कत, कोई ऐसी चीज, कोई ऐसा कॉन्सेप्ट जो समझ में नहीं आ रहा है तो बता दो। अगला, pH of the solution having hydrogen concentration इतने, ठीक है। अब पीएच क्या होता है? pH is equal to minus log H plus. ये टेंथ क्लास का ही कॉन्सेप्ट है, ठीक है, टेंथ क्लास का ही कॉन्सेप्ट है ये, आ, उसका एसिड बेसिस एंड सॉल्ट का। आप लोगों के बोर्ड में नहीं आता है इसलिए हमने भी नहीं कराया है, बिकॉज ये NTSE का पेपर है, बोर्ड का पेपर नहीं है। बोर्ड में इस पीएच वगैरह से रिलेटेड नहीं आते हैं, ठीक है। अब इसको करना कैसे है, बट पीएच निकालना है, H प्लस की कंसेंट्रेशन दे रखी है one into ten raise to the power minus four, ठीक है भाई, minus log one into ten raise to the power minus four. अब बेटा लॉग के केस में क्या होगा, लॉग वन जो होता है वो तुम्हारा जीरो होता है, तो लॉग इसको ना जैसे मल्टीप्लीकेशन के टाइम पर हम ब्रैकेट्स को खोलते हैं ना, इसको प्रॉपरली हम खोलेंगे तो लॉग वन होगा, लॉग वन जीरो तो कोई सेंस नहीं बनता। अब बचा minus log ten raise to the power four, minus log ten raise to the power four, नहीं लॉग वन वन होता है, sorry not zero, log one one, so minus log जो ये ten raise to the power four है, ये माइनस, मतलब जब ये ten raise to the power four को तुम खोलोगे, एक second, ten raise to the power four को जब तुम खोलोगे तो ये माइनस फोर लॉग टेन हो जाएगा तुम्हारा। किससे लिख रहे थे, इससे लिख लेते हैं। जब ये खुलेगा so this is going to be minus minus four log ten. जो ये रेस टू द पावर वाली चीज होती है ना, ये नीचे आ जाती है और ये लॉग टेन में हो जाता है। ये लॉग कैलकुलेट करने का तरीका इलेवन ट्वेल्थ में सीखते हो, अभी कंफ्यूज मत होना, ठीक है। बस ऐसा समझ लो कि जब ये लॉग में होगा तो जो ये माइनस वाली चीज है ये नीचे आ जाएगी और लॉग टेन हो जाएगा, ये माइनस का साइन एज इट इज रहेगा। Log ten is one, log ten is one, so minus four into one is minus four, ठीक है। So minus minus four is equal to plus four, यानी कि करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन टू, ठीक है। लॉग वॉग में बहुत सारे बच्चे भी कंफ्यूज हो जाएंगे, घबरा चुके होंगे कि मैम ये क्या होता है। इलेवन ट्वेल्थ में आके सिखा देंगे। इलेवेंथ में एक चैप्टर है इक्विलिब्रियम, अगर साइंस लोग हैं तो इलेवेंथ में एक चैप्टर है इक्विलिब्रियम, उसमें लगता है ये सारी चीज, ठीक है। सो अभी मत पढ़ो इसके चक्करों में, बस एक चीज याद रख लेना, अगर जस्ट इन केस कहीं और पूछा गया तो माइनस फोर लॉग जो ये ऊपर वाली चीज होती है ना, ये एज इट इज नीचे आ जाएगी, ये लॉग जो है ये इस टेन के साथ जाके लग जाएगा, और बस तुम्हें लॉग टेन की वैल्यू वन होती है ये याद रखना, लॉग टेन की वैल्यू वन होती है, लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, बस ये चीजें याद रखनी है, ठीक है। कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर क्या होते हैं? कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर ये होते हैं जो एक दूसरे से एक हाइड्रोजन से डिफर करते हैं। जैसे सपोज अगर मैं लूं H two S O four, ये अगर मेरी एक एसिड है और मुझे इसका कॉन्जुगेट बेस बनाना है तो मैं क्या करूँगी, मैं इसमें से एक हाइड्रोजन निकाल दूँगी। अब ये H two S O four था, एक हाइड्रोजन निकालने के बाद ये क्या बन जाएगा, H S O four negative. तो ये है इसका कॉन्जुगेट बेस। अब मैं तुमसे ये पूछूँ कि बेटा एच एस ओ फोर का मुझे सपोज एच एस ओ फोर ले लिया मैंने, मुझे एच एस ओ फोर की एसिड बताओ, तो तुम क्या कर दोगे, इसमें एक हाइड्रोजन को ऐड कर दोगे, वो तुम्हारा कॉन्जुगेट एसिड बन जाएगा। तो जो कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर होते हैं वो एक दूसरे से एक हाइड्रोजन से डिफर कर रहे हैं। अब पहले ऑप्शन में यही है, यहाँ पे H C O three negative है तो ये एसिड है, एक H निकाल दिया ये सी ओ थ्री टू नेगेटिव बन गया, तो ये इसका conjugate base. So this is what a conjugate acid base pair, ठीक है। इस केस में क्या है, यहाँ चार थे और यहाँ पर दो हो गए, दो हाइड्रोजन का difference, that is not conjugate acid base pair. यहाँ पर भी this is not a conjugate acid base pair, और यहाँ पर तो हाइड्रोजन इन्वॉल्व है ही नहीं, ठीक है। So the correct option is option one. Gas used for precipitation of pure common salt, the correct option will be HCl, because HCl जो है वो NaCl के साथ कॉमन आयन इफेक्ट शो कर देगा, कॉमन आयन इफेक्ट शो कर देगा, ठीक है। चलो अगला सवाल। चलो अब तुम्हारा बायोलॉजी स्टार्ट हो गया है, सो बायोलॉजी देखना। In which plant group chitinous cell wall is present. जैसे अलग अलग तरीके के प्लांट्स होते हैं, अ, उनकी जो सेल वॉल होती है वो अलग अलग चीज़ों से बनी हुई है। हम ह्यूमंस हैं, हमारी स्किन जो है वो अलग चीज़ों से बनी हुई है। तो इसमें पूछा है कि काइटिनस सेल वॉल यानी कि काइटिन से बनी हुई सेल वॉल किसमें होगी, ठीक है। सबसे पहला ऑप्शन है एल्गे। एल्गे में सेल्यूलोज प्रेजेंट रहता है। Fungi is the correct option because fungi में जो सेल वॉल है that is really made up of chitin, ठीक है। थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, ये भी प्लांट्स है तुम्हारे, और इसकी भी, इनकी भी सेल्यूलोज की होती है। The light reaction occurs in which part of the chloroplast, ठीक है। अभी लाइट रिएक्शन बताना है मेरे को। जैसे मान के चलो ये है तुम्हारा क्लोरोप्लास्ट, तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर बहुत ही पतले पतले थाइलाकोइड्स होते हैं, जैसे सिक्के होते हैं ना एक एक दो दो रुपए के, ठीक है। मान के चलो जो वो सिक्के इसके अंदर प्रेजेंट है वो थाइलाकोइड है। एक सिक्का इस थाइलाकोइड, और जब बहुत सारे सिक्के एक साथ प्रेजेंट है बंडल में, they form grana. This single thing is thylakoid, ठीक है। ये एक सिंगल चीज इज थाइलाकोइड, ये पूरा सेट, ये पूरा सिक्कों का सेट इज ग्राना, और जो ये ग्राना होता है इसके अंदर लाइट रिएक्शन होता है। So correct option is option three.
Lack of oxygen, lack of which element occurs when algal bloom is formed by a water body. Algal bloom is basically जब काई वाई नहीं लग जाती, जैसे बहुत टाइम पे एक जगह के ऊपर पानी इकट्ठा रहता है तो उसके ऊपर हरी हरी काई लग जाती है। इट्स नॉट ऑलवेज हरी, अलग अलग कलर्स की होती है। तो जो ये एल्गल ब्लूम होता है ये क्या कर देता है, पानी में ना ऑक्सीजन की कमी कर देता है। So correct option is option A. Plant group which is called pollution indicator, correct option है ऑप्शन टू लाइकन। लाइकन जो होते हैं they are very sensitive to sulphur dioxide, ठीक है, लिख देते हैं यहाँ पे, ये तुम्हारे बोर्ड के क्वेश्चन में भी पूछ सकते हैं वैसे। सेंसिटिव टू सल्फर डाइऑक्साइड, यानी कि ऐसी कोई भी जगह होगी ना जहां पर सल्फर डाइऑक्साइड प्रेजेंट होगा वहां पर लाइकन नहीं प्रेजेंट होता। और ध्यान रखना लाइकन और काई इन दोनों में डिफरेंस होता है। जैसे जो ये मेट्रोपॉलिटन सिटीज होगी, दिल्ली हो गया, या फिर मतलब ऐसी कोई भी जगह होगी जहां पर बहुत ज्यादा पोल्यूशन होता है, आजकल तो पूरी इंडिया में ही पोल्यूशन है, ठीक है। सो ये इन जगहों पर नहीं मिलेगा, बट जब तुम ऊपर पहाड़ों पे जाओगे ना, हिमालयाज की तरफ जाओगे, मनाली कसोल इन जगह की तरफ जाओगे तुम, हिमाचल की तरफ, तब तुम देखोगे कि फॉरेस्ट में जब ट्रैकिंग वगैरह करते हैं तो बड़े-बड़े पत्थरों के ऊपर अलग-अलग कलर की लाइकन लगी हुई होती है, क्योंकि वहां पर कंपेरेटिवली पोल्यूशन कम है, ठीक है। सो दिल्ली में तुम्हें लाइकन नहीं मिलेगा, गुड़गांव में लाइकन नहीं मिलेगा, बैंगलोर हो गया, और ये जो जगह होगी जहां पर भी पोल्यूशन होता है पहाड़ों के अलावा, वहां पर लाइकन नहीं मिलेगा। So lichen is a pollution indicator, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राबी क्रॉप। अब जो ये राबी क्रॉप होती है, this is a category of crop. जो राबी होते हैं खरीफ होते हैं, राबी वो होते हैं जो एक स्पेसिफिक टाइम पर ग्रो होते हैं। तो इनमें से बताना है राबी क्रॉप कौन सा है। सो ट्रिटिकम एस्टिवम, गेहूं, wheat is your rabi crop. Oryza sativa चावल को कहते हैं, पेनिसेटम टाइफोइडिस बाजरा को कहते हैं, जिया मेस मेज को कहते हैं, ठीक है। सो तुम्हारा जो राबी क्रॉप है that is just Triticum aestivum. Disease caused by viruses, question तो दिख रहा है ना तुमको, disease caused by viruses, malaria is caused by बेटा प्लाज्मोडियम, ठीक है, मच्छर काटता है ना उससे होता है, मच्छर के अंदर प्लाज्मोडियम होता है। Diphtheria is bacterial disease. Chicken pox is by a virus, virus का नाम याद रख लो, बचपन में सभी को हुआ होता है, varicella zoster. Leprosy is also by a bacteria.
ठीक है, सो करेक्ट ऑप्शन है तुम्हारा option 3, because this is only caused by a virus. Disease caused by deficiency of vitamin C, one of the most easiest question. Correct option होगा option C, scurvy. Night blindness होता है बेटा by the deficiency of vitamin A. Beriberi होता है by the deficiency of vitamin B1. Rickets होता है in kids by the deficiency of vitamin D. अगर कभी क्वेश्चन आए कि what is caused by the deficiency of vitamin D in adults, बड़े लोगों में जब इसकी कमी होगी, तो करेक्ट, uh, आंसर होगा ऑस्टियोमलेशिया। लिख लो इन केस कहीं यूज आ जाए, osteomalacia, this is in adults. ठीक है, DNA synthesis occurs in which stage of the cell cycle? जो सेल साइकिल होती है उसकी बहुत सारी स्टेज होती है, इंटरफेज वगैरह होता है, अगेन सीनियर क्लासेस में जाके पढ़ोगे तुम। सो डीएनए सिंथेसिस जो होता है वो किस स्टेज पर होता है तुम्हारा? जी वन में नहीं होता, जी टू में नहीं होता, एम में भी नहीं होता, वो होता है तुम्हारा एस फेज में। So your correct option is option 4 S. ठीक है, सो, um, अब यहाँ पर आप लोगों की क्लास खत्म, मतलब आप लोगों का जो ये डिस्कशन है केमिस्ट्री का एंड बायोलॉजी का, ये ऑलमोस्ट डन है। सो मैं होप करूँगी कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो NTSE का स्टेज 1 क्लियर करें, तुम स्टेज 2 पर जाओ, उसके बाद वापस से हम मिले। अगर आपको किसी भी तरीके की हेल्प चाहिए हो फ्रॉम आवर बिहाफ, आप, uh, जस्ट लेट अस नो। <coughs> सॉरी बच्चे, <coughs> एज इफ अगर आप चाहते हो कि हम कोई अलग से NTSE की क्लास लगाएँ तो आप फटाफट से जो हमारा कमेंट सेक्शन है वहाँ पर लिखो, या आप चाहते हो कि जो ऑलरेडी बोर्ड की आपकी क्लासेस होती हैं उस बीच आपका ये कराया जाए तो वो भी हो जाएगा आपका। ठीक है, so all you have to do is just let us know कि आप क्या चाहते हो कि हम क्या करवाएँ नेक्स्ट। ठीक है, उसके बाद फिर आप, अ, बिकॉज बेटा जो हमारा मेन गोल है या जो मेन हमारा जो ये हमारी, अ, एक तरीके से Doubtnut जो है उसका मेन गोल यही है कि to help you to succeed in every possible thing. ठीक है, सो अगर कोई भी ऐसी दिक्कत है जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही है या आपको किसी भी एग्जाम में अच्छे, अ, चीजें करने से रोक रही है, so do let us know, हम हैं यहाँ पर आपको आपकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन देने के लिए। All you have to do is to reach us. और अब हमें पहुंच, हम तक पहुँचना बहुत ही ज्यादा आसान है, बस क्लास खोलनी है, कमेंट सेक्शन में फटाफट जाकर लिख देना है। वैसे भी तो स्पैम करते रहते हो कभी-कभी कि मैम क्विज नहीं आया, मैम ये नहीं आया, मैम वो नहीं आया। ठीक है, so, um, just let us help all of you and, uh, then बस फिर उसके बाद अभी आपकी, uh, दूसरी उसका दूसरे टॉपिक का डिस्कशन होने वाला है। सो मैम बस आ गई हैं आपकी, ठीक है। सो, uh, लेट्स होप आप सभी लोगों का जो एग्जाम था वो अच्छा गया एंड हमें आपकी तरफ से अच्छी न्यूज़ मिले। अब आ गई हैं आपकी प्राची मैम, वो आगे आपके साथ डिस्कस करेंगी। सो मिलते हैं बेटा क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। ठीक है।
हेलो एवरीवन, अभी तक स्वाति मैम ने आपको साइंस की सारी, केमिस्ट्री के सारे डाउट्स क्लियर कर दिए होंगे, जैसे भी आपके NTSE में पेपर आया था और क्या क्वेश्चंस थे, टफ थे, इजी थे। तो अब बारी है कि हम सोशल साइंस का भी पेपर देख ले। तो चलिए सोशल साइंस का जब हम पेपर देखेंगे तो सोशल साइंस का पेपर राजस्थान बोर्ड से आया है। बेसिकली जो ज़्यादा पार्ट था राजस्थान बोर्ड की बुक से था। बहुत अगर आपने राजस्थान बोर्ड की बुक्स पे ध्यान दिया है तो वो काफ़ी ईजी पेपर आपको लगा होगा। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कि हमारे पेपर का पहला सवाल क्या है। तो पेपर का पहला सवाल, पेपर का जो पहला सवाल है वो क्या है? पेपर में जो पहला सवाल हमसे पूछा गया था तो देखते हैं क्या। Who was the writer of Anand Math? Anand Math, ये वाला सवाल आपको एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर थ्री से आराम से मिल जाएगा। Who was the writer of Anand Math? ठीक है, आनंद मठ हमारा चैप्टर कौन सा था, ये वाला हमारा चैप्टर कौन सा था? चैप्टर था हमारा इसमें नेशनलिज्म इन इंडिया। जब हम नेशनलिज्म इन इंडिया में हम पढ़ते हैं कि एट द एंड लोगों में सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग्स कैसे आई, लोगों में सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग्स कैसे आई कि ये कंट्री हमारी है, ये देश हमारा है। तो उस टाइम पे जो था, उस टाइम पे कौन सा, किसने आनंद मठ किसने लिखा? इसका आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी। तो सीधा सीधा इसका आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी। और ये फोकस करता है किस चीज पे, इसकी मेन थीम क्या थी? Love for motherland. Love for motherland मतलब अपनी जो जन्मभूमि है उससे जो प्यार है उस पे था आनंद मठ। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। Which one of the following is incorrectly match? मतलब अब 1857 का रिवॉल्ट हुआ था और 1857 में जो रिवॉल्ट हुआ था जिसमें झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, इन सबने सबसे पहला जो विद्रोह था आजादी का वो था। तो सबसे पहले विद्रोह में हमारे पास अब चार ऑप्शन दिए गए हैं और ये चारों लीडर्स हैं। ठीक है, सीधी बात। तो ये जो चारों लीडर्स हैं ये सारे साउथ इंडिया के लीडर्स हैं। तो मेजर फोकस क्या है, ये साउथ इंडिया के लीडर्स हैं। तो इन सारे लीडर्स में से हर एक लीडर ने किसी एक जगह पे रिवॉल्ट शुरू किया था या लीड किया था। ठीक है, तो इनमें से एक जो ऑप्शन है वो इनकरेक्ट है। तो साउथ इंडिया के चारों फेमस लीडर्स में से जो एक की जगह है वो हमें गलत बताई गई है। तो हमें बताना है कि कौन सा जो ऑप्शन है वो इनकरेक्ट है। तो बेटा सीधा आंसर है, साउथ इंडिया की बात हो रही थी तो पूना जो है महाराष्ट्र में आता है, वो साउथ इंडिया से पहली बात तो है ही नहीं। तो जो मुलगा बाल स्वामी है, मुलगा बाल स्वामी ने कहाँ पे किया था? कोयम्बटूर में किया था। कोयम्बटूर में जो था रिवॉल्यूशन किया था, ये था इसका करेक्ट आंसर। चलिए चलते हैं अगली स्लाइड के ऊपर।
Dhapi Dadi is related to which of the village of Sikar peasant movement? ठीक है, धापी दादी जो कौन थी? ये एक बहुत ही एक एक महिला थी जो विधवा महिला थी, ये जो थी सीकर के एक विलेज से थी। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने पीजेंट मूवमेंट या किसान आंदोलन जिसे कह रहे हैं, जो आजकल काफी चल रहा है, वो चलाया था या फिर उनमें बहुत ज्यादा सपोर्ट किया था। तो ये कौन से विलेज से थी? तो इसका आंसर है कूदन विलेज से थी। इन्होंने ये जो आंदोलन क्यों चलाया गया था? टैक्स को लेके चलाया गया था, लगान को लेके चलाया गया था ये आंदोलन। तो इस आंदोलन को जो था धापी दादी ने काफी सपोर्ट किया था। आई बात समझ में? चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। Which newspaper compared the uh, Neemuchana massacre to the Jallianwala Bagh massacre? तो भाई जलियांवाला बाग हत्याकांड सबको पता है, तेरह अप्रैल बैसाखी के दिन जो थे लोग जलियांवाला बाग, जलियांवाला बाग में बैसाखी का मेला देखने गए थे, प्रोटेस्ट करने गए थे, तो जनरल डायर ने आके ओपन फायरिंग कर दी थी, है ना, यही हुआ था। तो भाई अब ये बहुत ही भीषण हत्याकांड था, इंडिया की हिस्ट्री में बहुत ही ज्यादा दर्दनाक या फिर हम कह सकते हैं बुरा हत्याकांड कहा गया था, क्योंकि निहत्थे लोग जो थे बहुत मासूम लोग मारे गए थे। बट उसी के कंपैरिजन में राजस्थान में एक हत्याकांड हुआ था ऐसा। एंड इंटरनेट पे आपको इसका ज्यादा जिक्र नहीं मिलेगा, बुक्स में आपको इसके बारे में ज्यादा पता नहीं मिलेगा, बट राजस्थान में नीमूचाना कहाँ पर है? अलवर के आसपास ये जगह है। तो ठीक है, अलवर के यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे जो है अंग्रेजों ने सेम किया था, यहाँ पे भी जो ढाई सौ से ज्यादा लोग हैं वो मारे गए थे। आई बात समझ में? बट जो है इसका जिक्र ज्यादा नहीं मिलेगा। और ये हुआ था मई सेकेंड ऑफ मई को 1923 से ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री या 24 के अराउंड जो हुआ था, ये, ये हुआ था नीमूचाना डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। तो वो कौन सा न्यूज़पेपर था, वो कौन सा न्यूज़पेपर था जिसने इसको जलियांवाला बाग हत्याकांड से कंपेयर किया था? सीधा बात हमें न्यूज़पेपर का नाम पूछा गया है तो नाम पे चलेंगे, नाम है रियासत। रियासत जो न्यूज़पेपर था उसने इसको कंपेयर किया था जलियांवाला बाग हत्याकांड से। ठीक है, चलिए अब इसके बाद देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल, which lake is located in the Rajsamand district? इनमें से जो कौन सी लेक है वो राजसमंद डिस्ट्रिक्ट में? अगेन राजस्थान की हिस्ट्री बहुत अच्छे से पूछी गई है, तो राज, राजसमंद कहाँ है? राजस्थान की एक डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, तो राजस्थान में ये डिस्ट्रिक्ट है, आप बता, इसका जो सीधा आंसर है नौचुकी लेक्स। अगर आप राजसमंद के कभी घूमने वाली जगह टूरिज्म प्लेस पे जाओगे तो Nauchukhi lake one of the example है कि लोग वहां पे घूमने जाते हैं। और नौचुकी लेक जो है काफी एंशियंट टाइम की है, और अगर आप इसका आर्ट देखोगे, मतलब इस पे जो आर्ट की गई है वो उसका स्टाइल हिंदू और मुस्लिम से रिलेटेड मिक्स करके करवाया गया है। ठीक है, और नौचुकी क्यों कहा गया है? क्योंकि ये नंबर नाइन पे, नंबर नाइन के डिजाइन पे बनी हुई है। ठीक है, चलिए अगला सवाल, which one of the following is a food crop? इनमें से कौन सी जो है फूड क्रॉप है? भाई फूड क्रॉप में हमें क्या होती है, कौन कौन सी फूड क्रॉप्स होती हैं, कौन सी फूड क्रॉप्स होती हैं हमारी, ये बताइए सबसे पहले तो। ये सोचो कि फूड क्रॉप होती क्या है। ज्योग्राफी का सवाल एग्रीकल्चर चैप्टर में आपने आराम से पढ़ा होगा, टेंथ में पढ़ाया जाता है, नाइन्थ एट्थ में। फूड क्रॉप कौन सी है जो हम खाते हैं, जिन्हें हमें हमारे भोजन में, हमारे फूड में डेली चाहिए होता है। ऑप्शंस क्या है हमारे पास? Sugar cane, tobacco, barley, tea. तो शुगर केन मतलब हमारा गन्ना, टोबैको मतलब तंबाकू, बार्ले हो गया जौ, और टी मतलब चाय। चाय तो पीते हैं तो फूड क्रॉप नहीं है, और वो हमारी नॉन फूड क्रॉप में आती है पहली बात तो, ठीक है। इसके बाद है, सॉरी फूड क्रॉप में आती है बट ग्रेन्स में नहीं आती है, ठीक है। इसके बाद है शुगर केन। शुगर केन हम खाते नहीं हैं, डायरेक्टली हमारे फूड में सर्व नहीं होते, ठीक है। टोबैको तो बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। तो आंसर बचा बार्ले। बार्ले या जौ कहते हैं इसे हिंदी में, जौ कहते हैं, ठीक है। ग्रेन्स में जो आता है हमारा, ये जो मेजर ग्रेन प्रोडक्शन है उसमें आता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा डेट इज बार्ले। आई बात समझ में? चलिए अगले सवाल की तरफ जाते हैं। मैच द लिस्ट। अब हमारे पास मैच द कॉलम्स दिए हुए हैं, तो बेटा अब आप देखोगे पेपर में जिस तरीके से क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं, ज्यादा ट्रिकी क्वेश्चंस नहीं पूछे गए, सीधे सीधे आंसर बोले गए कि अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो फटाफट आगे बढ़ने था। आई होप सभी का पेपर बहुत ही अच्छे से हुआ होगा। तो अब इस तरह का सवाल आता है, थोड़ा कंफ्यूजिंग होता है, टाइम टेकिंग होता है कि हमें चार क्वेश्चन चार ऑप्शन मैच करने हैं, करेक्ट ऑप्शन मैच करने हैं हमें, ठीक है। तो अब करेक्ट ऑप्शन में एक साइड हमारे पास सारे मिनरल्स दिए गए हैं, जितने भी मिनरल्स होते हैं, दूसरी साइड हमें क्या दिया गया है कि किस जगहों पर वो मिलते हैं। सबसे पहली बात तो ये सारी जो जगह है ये राजस्थान में है, जितनी भी जगह है राजस्थान में सिचुएटेड है, राजस्थान में ही प्रोडक्शन बताना है हमें कि राजस्थान के किस एरिया पे, किस जगहों पर ये जो हो, ये इनका प्रोडक्शन होता है। आई बात समझ में? तो चलिए, पहला है कॉपर। कॉपर के प्रोडक्शन। अब कॉपर का जब भी नाम आता है तो कॉपर का नाम जो होता है हमेशा कहाँ से आता है? कॉपर प्रोडक्शन हम देखेंगे तो कहाँ पे होगा कि कॉपर का प्रोडक्शन होता है खोडारिबा। चलो पहले एक बात बताती हूँ, इन सारी जगहों को नॉर्मल नामों में बताती हूँ, ये छोटी छोटी जगह है। खोडारिबा जयपुर के आसपास है, ठीक है। इसके बाद ज्वार जावर माइन जो है वो उदयपुर के आसपास है, बहुत फेमस माइंस है ये वाली, ठीक है। डिगाना जो है नागौर डिस्ट्रिक्ट के आसपास है, नागौर डिस्ट्रिक्ट में हम इसे कंसिडर करते हैं। गोटारू जो है वो जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट के आसपास पड़ता है। तो बेटा ये हो गई हमारी राजस्थान की। अब आपको नाम इनको याद, इन, इन नामों से आपको याद नहीं रहेगा, बट आपको इस नाम से पता चलेगा कि हाँ ये जगह हमने सुनी हुई है। तो अब इस जगह में सबसे पहले हमें कॉपर प्रोडक्शन देखना है। कॉपर प्रोडक्शन जो है वो कहाँ पे आएगा? तो जो कॉपर प्रोडक्शन है फर्स्ट ऑप्शन खोडारीबा, यहाँ पे माइंस चलती हैं। लीड और जिंक का प्रोडक्शन कहाँ पर है भाई? उदयपुर, जावर माइंस बहुत फेमस माइंस। टंगस्टन का प्रोडक्शन कहाँ पर है? डेगाना में। नेचुरल गैस का प्रोडक्शन कहाँ पर है हमारा? कोटारू में। ठीक है, तो अब हमारा जो ऑप्शन जो है वो किससे मैच करता है इन चारों में से? I guess ये मैच कर रहा है हमारे ऑप्शन नंबर फोर्थ से। तो ये जो ऑप्शन नंबर फोर्थ है ये इसका करेक्ट आंसर है। आई बात समझ में? तो अब तक हम अब हिस्ट्री पढ़ रहे थे, हिस्ट्री के बाद हम ज्योग्राफी पे आ गए। ज्योग्राफी के आपने सवाल देखे कि हिस्ट्री के बाद ज्योग्राफी कितना इजीली पूछी गई है। हिस्ट्री में हमने देखा कि भाई जितना क्वेश्चन थे, दो तीन जितने भी क्वेश्चन थे, ये किससे रिलेटेड आए? ये किसान आंदोलन से या पीजेंट से रिलेटेड आए। तो आप देख सकते हो कि NTSE कितनी अपडेटेड है करंट सिचुएशन को लेकर। अभी हमारे कंट्री में किसान आंदोलन पॉइंट पे चल रहा है, पीक पे चल रहा है, और जो हिस्ट्री के सवाल उठाए गए हैं, चाहे वो राजस्थान की हिस्ट्री से उठाए गए हो, but that belongs to peasants, farmers, किसान आंदोलन जो एंशिएंट टाइम में भी हुआ करते थे और जो आज भी हो रहे हैं। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। Which is the major source of rain water storage in Shekhawati region? अब शेखावटी रीजन राजस्थान का वो रीजन होता है जहां पे वाटर की स्कैरसिटी होती है। स्कैरसिटी कह लो, पानी की कमी कह लो। राजस्थान में वैसे ही पानी की कमी होती है, बारिश इतनी सफिशिएंट होती नहीं है। तो भाई जब बारिश इतनी सफिशिएंट नहीं होती है तो लोग पानी स्टोर करते हैं। जब पानी स्टोरेज का टाइम आता है, वाटर स्टोरेज का टाइम आता है, तो जब वाटर स्टोर होता है, लोगों को अगले अपने फ्यूचर के लिए भी जब पानी स्टोर करना होता है तो लोग क्या करते हैं जनरली? पॉन्ड बनाते हैं, नहर बनाते हैं, टैंक्स बनाते हैं। तो लास्ट ईयर जब NTSE ने पूछा था कि राजस्थान में पानी स्टोरेज करने के लिए क्या क्या स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं, तो उसका आंसर तो था टंका। ठीक है, अब टंका तो आंसर हो गया, बट यहाँ पे हमसे पूछा गया है शेखावटी रीजन, मतलब स्पेशली जैसलमेर साइड वाला, जोधपुर साइड वाला जो रीजन होता है, वहां पर लोग पानी स्टोर किस फॉर्म में करते हैं। तो भाई कौन सा जो वाटर, क्या सोर्स है रेन वाटर स्टोरेज का? इसका आंसर है जोहद। जोहद कह लो, इसको हम क्या कहते हैं, पोखर भी कहते हैं वहां पे, और कॉमन टर्म में भी इसको पोखर कह सकते हैं। पोखर हो गया, पॉन्ड कह लो, बट जो करेक्ट आंसर है इसमें फोर्थ नंबर, फोर्थ ऑप्शन जोहद। आई बात समझ में? चलिए इसके बाद लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन ऑफ इंडिया। अब यहाँ पे सीधा नंबर्स का गेम था, याद था तो ठीक है, वरना बहुत सही तरीके से कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग ऑप्शंस दिए हैं NTSE ने यहाँ पे। ऑप्शन वन देखो, ऑप्शन टू देखो, बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस मिलेगा आपको, फोर और सिक्स का डिफरेंस। ठीक है, ऑप्शन टू, थ्री और फोर आराम से आपको अगर याद है ये चीज तो ही आपका करेक्ट आंसर होगा भाई। तो इस लैंगिट्यूड लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन पूछा गया है, कोई लॉजिक नहीं था, कोई फंडा नहीं है इसके पीछे, सीधा नंबर्स पे खेलना था। तो option number two, 8 degree 4 minute northern latitude to 37 degree 6 minute northern latitude, सीधा आंसर ये वाला, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। Which one of the following rivers does not fall in Bay of Bengal? Bay of Bengal में जो है इनमें से कौन सी रिवर नहीं जाके मिलती है? जितनी भी रिवर्स ओरिजिनेट होती है हिमालय से, जहां से भी ओरिजिनेट होती हैं, उनका एक एंटम होता है, वो कहीं पे जाके किसी बड़े सागर में मिलती हैं, ये तो पता ही है सभी को। तो इनमें से चार जो ऑप्शन दिए गए हैं कौन सी नहीं मिलती है? भाई कावेरी मिलती है, महानदी मिलती है, गोदावरी मिलती है। जो नर्मदा रिवर है वो अरेबियन सी में जाती है, अरेबियन सी में भी किधर? अरेबियन सी में भी ये मिलती है Gulf of Cambay. Gulf of Cambay जो कैम्बर्ग की खाड़ी है उसमें मिलती है, ठीक है। तो ये जो था ये इसका इनकरेक्ट आंसर, ये इसका जो आंसर है जो हमसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सी रिवर बे ऑफ बंगाल में नहीं गिरती है, बंगाल की खाड़ी में जाके नहीं मिलती है, तो इसका जो आंसर होगा that is Narmada. आई बात समझ में? चलिए, काल वैशाखी क्या है? What is काल वैशाखी? भाई ये जो क्वेश्चन है आपका क्लाइमेट से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्लाइमेट चैप्टर जब ज्योग्राफी में पढ़ते हैं क्या होता है क्लाइमेट, क्या होता है काल बैसाखी। आपका पहला ऑप्शन था इसमें cyclones in the Arabian Sea, जो अरेबियन सी है, अरब सागर है, उसमें जो चक्रवात आते हैं वो। दूसरा ऑप्शन था rainfall due to Mediterranean cyclone in winter season. भाई जो सर्दियों के टाइम पे छोटी थोड़ी थोड़ी टाइम के लिए बारिश होती है कभी कभी, तो वो। तीसरा ऑप्शन था कि रेनफॉल हो रही है मालाबार कोस्ट में समर सीजन पे, वो। लास्ट ऑप्शन है डस्ट स्टॉर्म जो होते हैं वेस्ट बंगाल में समर सीजन के टाइम पे। अब काल वैशाखी है, नाम सुनो, काल हिंदी में किसे कहते हैं? जिसे मतलब टाइम आ रहा होता है, मौत आ रही होती है, जिससे डर लगता है, ठीक है। तो तूफान जो आते हैं वेस्ट बंगाल में समर रीजन पे, ऑप्शन नंबर फोर्थ, जो धूल भरे तूफान चलते हैं, धूल भरी आंधियां चलती हैं, that is the काल वैशाखी, ठीक है। सही आंसर जो होगा यही होगा इसका option number fourth. In which schedule of Indian constitution, अब शेड्यूल्स की, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात आ गई है तो बेटा हम पढ़ेंगे सिविक्स या पॉलिटिक्स। ज्योग्राफी हो गई हमारी, हिस्ट्री हो गई, अब है हमारा पॉलिटिक्स। तो in which schedule of Indian constitution, Indian constitution के किस शेड्यूल में जो म्युनिसिपल काउंसिल्स हैं, जितने भी म्युनिसिपल काउंसिल्स हैं उनको क्या काम करना होता है। म्युनिसिपल काउंसिल्स कौन सी होती हैं? जो हमारी नगर पालिका होती है, ठीक है, अपने अपने जगह की जो नगर पालिका होती है उनके फंक्शंस बताए गए थे कौन सी लिस्ट में? 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में जो था उनके नंबर्स बताए गए थे। तो भाई ये कौन सी लिस्ट में हुआ था?
कौन सी लिस्ट में हुआ था? तो जल्दी से इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर जो होगा, इसका आंसर है हमारा ट्वेल्थ शेड्यूल लिस्ट जो आई थी उसके अंदर, जो भी ट्वेल्थ शेड्यूल लिस्ट आई थी उसके अंदर जो था, हमारे को बताया गया था कि नगर पालिका के क्या-क्या फंक्शंस हैं, नगर पालिका शहर के क्या-क्या काम करेगी, उसका रोल कहाँ-कहाँ पर आएगा, कहाँ-कहाँ पर उसको अपने ड्यूटीज फॉलो करनी है। ठीक है, चलिए आते हैं अगले सवाल के ऊपर। अगला सवाल क्या है हमारा? Where did the 18th summit of SAARC take place in November 2014? नवंबर 2014 में जो सार्क होता है, सार्क सम्मेलन होता है, जहाँ पे जो सारी कंट्रीज होती हैं वो इकट्ठा होके जो वर्ल्ड लेवल पे प्रॉब्लम्स चल रही होती हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन लेती हैं, जैसे री, अपना हुआ था ना रियो डी जेनेरियो में अर्थ समिट हुई थी, वैसे ही सार्क होती है। तो भाई सार्क में सार्क जो 18 समिट था वो कहाँ हुआ था? कोई सीधा याद रखने वाली बात है, कोई कुछ वाली बात ही नहीं है कि ये तो पढ़ना पड़ेगा, ये जीके का सवाल है, सीधा जीके आती है इसके अंदर। तो जो इसका करेक्ट आंसर है डैट इज नेपाल। नेपाल में हुई थी ये हमारी जो सबमिट हुई थी। चलिए अगले उसके ऊपर आते हैं। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है कि इनमें से जो हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है, अब आपके पास सिचुएशन है कि लेजिस्लेटिव असेंबली चल रही है। लेजिस्लेटिव असेंबली क्या होती है? विधानसभा होती है। स्टेट असेंबली जो भी किसी स्टेट की होती है, वहां पे किसी क्वेश्चन को लेके कोई मुद्दा उठा है, तीन वोट अपोजिशन से आए हैं, तीन वोट जो है सब जो फेवर पार्टी है उससे आए हैं, मतलब तीन वोट, तीन वोट इक्वल इक्वल वोट्स आए हैं किसी सिचुएशन के लिए। तो उसी, उस केस में जो कास्टिंग वोट होता है किसका होता है, कौन वो बंदा होता है जिसके वोट से डिसीजन मैटर कर जाता है। अगर तीन इक्वल वोट अपोजिशन में आए हैं, तीन फेवर में आए हैं, तो भाई डिसीजन कैसे लिया जाएगा? तो उस केस में जो है किसको कांटेक्ट किया जाता है कि जो ये डिसीजन लिया लेगा? The speaker of legislative assembly, जो उस विधानसभा का अध्यक्ष होता है, जो वही जो होता है इसके अपना वोट दे के डिसीजन बनाता है। आई बात समझ में? चलिए देखते हैं अगला सवाल। How many members can be maximum in the Council of Minister according to 91st Constitutional Amendment? भाई 91st Constitutional Amendment के बाद जो है, नाइन, जब आया था ना हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आया था, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या हो गई? आप इसे कैबिनेट भी बोलते हो। आपने न्यूज में सुना होगा ना कि कैबिनेट मंत्रियों की बैठक हो रही है, कैबिनेट मिनिस्टर्स की जो मीटिंग हो रही है, तो कितने लोग जो हैं वो उसका पार्ट बनते हैं? That is 15% of total member of legislative assembly. जो लेजिस्लेटिव असेंबली होती है उसका जो है अब राज्यसभा जिसे कहते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली जो है, सॉरी राज्यसभा जिसे कहते हैं, तो उसका जो 15% के मेंबर, टोटल 15% के मेंबर जो होते हैं वो इसका पार्ट बनते हैं। मतलब 100 लोग हैं अगर, तो 100 लोग के सिर्फ 15% जो होंगे, उसका जो 15% होगा वही इसका पार्ट बनेगा। चलिए लास्ट तीन सवाल बच गए हैं हमारे इसके बाद, तो लास्ट तीन सवाल में देखना है कि हमने और क्या-क्या रहेगा। When the benefits of development reach to the people of all three section is called as, भाई जो बेनिफिट्स ऑफ डेवलपमेंट होते हैं, मतलब कि कोई भी आप डेवलपमेंट का कोई भी प्रोजेक्ट ले रहे हो, आप डेवलपमेंट का कोई भी प्लान ले रहे हो, आपने सरकार ने कोई भी प्लान बनाया देश के लिए, ठीक है, कि हमारे को सोसाइटी के हर एक हिस्से में ये वाला डेवलपमेंट पहुंचाना है, एजुकेशन जो है सोसाइटी के हर एक मेंबर को मिले, तो उस टाइम पे जो है आप क्या करोगे, उस टाइम पे आपको क्या, ठीक है, आपने सरकार ने प्लान बना दिया, सरकार ने जो प्लान बनाया, प्लान के साथ अब वो, वो प्लान अपने मंत्रियों को दे दिया कि सोसाइटी के हर एक मेंबर को मिलना चाहिए, हर एक मेंबर को उसका फायदा मिलना चाहिए। तो जब हर एक मेंबर को उसका फायदा मिलता है तो उस टाइप के बेनिफिट को क्या कहते हैं, जब डेवलपमेंट सोसाइटी के हर एक कोनों को जाता है, चाहे रिच हो चाहे पुअर हो, कोई भी हो। तो ये जो है हमारा इकोनॉमिक्स के जो सवाल आए आने शुरू हुए हैं, तो ये इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है भाई कि वो कौन सा डेवलपमेंट होता है। ऐसे टाइप के डेवलपमेंट को बोलते हैं एसिमिलेटेड डेवलपमेंट। क्योंकि देखो इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो हो गया आर्थिक विकास, अब जरूरी नहीं सभी का हो, ठीक है। इसके बाद ह्यूमन डेवलपमेंट हो गया, ह्यूमन डेवलपमेंट में हो गया कि हमारा जो ह्यूमन रिसोर्सेज है उनका डेवलपमेंट। भाई इसमें भी नेसेसरी नहीं है कि सारे ह्यूमन रिसोर्सेज का डेवलपमेंट हो, कॉन्टिन्यूस डेवलपमेंट होता है कि एक जो कॉन्टिन्यूस डेवलपमेंट चलता रहता है time to time, that is. तो भाई हमें वो डेवलपमेंट चाहिए जिससे सोसाइटी के साथ, उस टर्म को क्या बोलेंगे, अगर जो भी डेवलपमेंट प्लान है उसका बेनिफिट सोसाइटी के सारे मेंबर्स ले रहे हैं, तो सीधा आंसर है इसका एसिमिलेटेड डेवलपमेंट। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। The process which increase the role of private sector in economy. भाई वो प्रोसेस जो कि प्राइवेट सेक्टर का रोल इंप्रूव, इंक्रीज करता है। तो हम बार-बार सुनते हैं, न्यूज़ेस देखी होंगी आपने कि इसका सीधा आंसर होना था, हमारे पास ऑप्शन था लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और स्वदेशी। भाई स्वदेशी मतलब तो अपना देश हो गया, ग्लोबलाइजेशन होता है कि उद्योग, आप कहते हो कि पूरे वर्ल्ड का एक दूसरे से कनेक्ट होना for the means of trade, economics, इसलिए, ठीक है। प्राइवेटाइजेशन हो गया, प्राइवेट सेक्टर का रोल किसी भी देश की इकोनॉमी में इंक्रीज होना। लिबरलाइजेशन हो गया कि उदारीकरण जिसे कहते हैं, लिबरल होना। तो भाई इसका सीधा आंसर है प्राइवेटाइजेशन, क्योंकि हमसे क्या पूछा गया है, role of private sector in increase in economy. तो हम इसका करंटली सुनते भी हैं कि बार बार जो अदानी हो गया, करंट एग्जांपल से समझाती हूँ आपको, अंबानी हो गए, ये सब क्या है, प्राइवेट फर्म्स हैं। तो बार बार जितने भी जो प्रोग्राम्स हैं उन्हें दिए जाते हैं, जितने भी प्रोग्राम्स उनको दिए जाते हैं कि जैसे एयरपोर्ट जो था सारा अडानीज के पास चले गए, तो क्या हो गए, प्राइवेट हो गए, प्राइवेटाइजेशन हो गया। तो जो बार बार डिमांड की जाती, आंदोलन करा जाता है या लोग बोलते हैं कि प्राइवेटाइजेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, प्राइवेट कंपनीज का इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा हो रहा है, उनका इकोनॉमी में जो पार्ट है वो इंक्रीज होता चला जा रहा है, तो इसे ही कहते हैं प्राइवेटाइजेशन। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या है हमारा, ओके, तो ये जो थे हमारे सवाल थे। हमारे सवाल के बाद जो है हम देखते हैं कि अब अब मैं आपको बताती हूँ कि जो पेपर था वो तो अपना बहुत इजी रहा था। पेपर हमारा इतना टफ नहीं था जितना आपको लगा होगा, क्योंकि बेटा अगर आपने एनसी ये एनसी मैं ये कह सकती हूँ कि एनसीईआरटी पे नहीं था ये राजस्थान से, क्योंकि ये राजस्थान जोन का जो हम पेपर कर रहे हैं तो ये राजस्थान की हिस्ट्री ऑब्वियसली बहुत पूछेगा। तो आपको अगर हम शुरू से भी देखें पेपर को, शुरू से भी देख ले कि भाई पेपर में क्या क्या आया था, तो मैं आपको बता बताती हूँ। हम पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं कि किस तरीके से होता है, ठीक है, किस तरीके से किया गया है। सबसे पहली बात तो था Who was the writer of Anand Math, ये आपको पता है, बहुत इजी था, बहुत इजी था, ये एनसीईआरटी का सीधा सवाल था। दूसरा मैं आपको सवाल बता, बता सकती हूँ जो ज्योग्राफी से सीधी तरीके से उठ के आया था कि इनमें से कौन सी फूड क्रॉप नहीं है। बाकी जो था राजस्थान बोर्ड में जो नए नए चैप्टर्स इंक्लूड किए गए हैं और जो पुरानी हिस्ट्री आ रही है चलती हुई उससे किए गए हैं, ठीक है। तो इसके बाद हम देखते हैं कि इसके बाद क्या था। हम अगर न्यूज़पेपर, इसके बाद ऐसा नहीं कि सारे, सा, जो सारे क्वेश्चन थे वो काफ़ी इजी थे, कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जो ट्रिकी थे। तो जो मुझे लगे यहाँ पे ट्रिकी है, जो आप लोगों के हिसाब से जो था, आप लोगों के हिसाब से जो भी ट्रिकी क्वेश्चंस लगे आपको लगा कि ठीक है ये ट्रिकी क्वेश्चंस हो सकते हैं, मुझे भी लगा, वो सारे मैंने यहाँ पे सॉल्व करवा दिए हैं। वरना अरब अरब स्प्रिंग्स के बारे में क्वेश्चन था जो कि बहुत इजी था, मतलब डेट आपको कुछ सोचना भी नहीं था, वो क्वेश्चन था ये, ठीक है। इसके बाद जो था हमने और क्या देखा, इजी जो अपने 40 में से अगर आपके twenty, twenty two thirty question भी सही हैं तो आपकी जनरल नॉलेज लिटरली काफ़ी सही है। इसके लिए आपको बहुत बहुत तारीफें मिलनी चाहिए, क्योंकि पेपर आपने देखा अब तक फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स का आपने पे, पेपर दे, आपने देख लिया, साइंस का पेपर आपके पास आ गया, मेंटल एबिलिटी का आपने पेपर देख लिया है। तो चलिए अब देखते हैं कि आगे और क्या पढ़ना है। तो अभी देखेंगे हम, उससे पहले देख लेते हैं कि चलो कि अब पेपर हो गया, NTSE वाला पेपर हो चुका है, आंसर की आ ही गई होंगी, आंसर की आ गई होंगी तो आपको पता भी चल गया होगा। अच्छी बात क्या थी इस पेपर की, नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, गलत हो भी गया तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं, हो गया गलत, जैसे हम जेई का एग्जाम देते हैं, नीट का एग्जाम देते हैं, तो उसमें क्या होता है, अगर एक भी चीज गलत हुई तो आपकी नेगेटिव मार्किंग होती है। नेगेटिव मार्किंग होती है तो नेगेटिव मार्किंग में क्या होता है कि आपको लगता है कि आप अटेम्प्ट करो या ना करो, तो आप अटेम्प्ट नहीं कर रहे हो। अब यहाँ पे आपके पास सबसे अच्छी बात थी कि आपने अटेम्प्ट सारा किया होगा। मैं इससे पहले भी मैंने जब आपकी हम एक लास्ट मिनट सेशन लिया था लास्ट क्लास में, लास्ट टाइम जब लिया था पेपर से पहले, यही कहा था कि क्वेश्चन कोई मत छोड़ के आना। तो I hope आपने सभी ने यही किया होगा, क्वेश्चन नहीं छोड़ा होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि फायदा होता है यार, मे बी कोई तुक्का बैठ जाए। वो student of the year movie देखी है ना, तुक्का मारते हैं और सब सही हो जाता है उस बंदे का, तो मे बी तुक्का लग जाए। बाकी जो है इसके बाद ऐसे ही हम आपसे पेपर डिस्कस करते रहेंगे, आपको सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते रहेंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद आपकी जो, आपकी जो क्लास है वो सर हैंडल करेंगे, आपके जो, जो भी पेपर सॉल्व कराने हैं, आप जो नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो सर हैंडल करेंगे। चलिए तो आते हैं अपने नेक्स्ट पेपर की तरफ, नेक्स्ट सेक्शन की तरफ आते हैं। चलिए okay.
Hello and good afternoon everyone, मैं अरुण और हम सब बात कर रहे हैं NTSE सॉल्यूशन जो लास्ट कल हुआ है और 2021-22 की बात है, 2020-21 की बात है। 2020-21 में जो NTSE हुई है कल हुई है, राजस्थान का पेपर हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। राजस्थान का पेपर क्यों सॉल्व कर रहे हैं? क्योंकि मैक्सिमम चीजें इन सब चीजों में राजस्थान से ही निर्भर होती है। हालांकि कई चीजें दिल्ली से भी होती है। हालांकि आप लोगों की जो NTSE आपके स्टेट की है वो आपके स्टेट के भी पेपर डिस्कस होंगे, पेपर सॉल्यूशन डिस्कस होंगे धीरे धीरे। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने सबसे पहले उठाया राजस्थान। तो सर आ, पेपर जो था ओवरऑल बहुत सिंपल था, ठीक है। मैथ्स ऑब्वियसली हम तीन चार साल से लगातार देख रहे हैं, फॉर सम स्टेट्स ही बहुत सिंपल आ रहा है। क्यों? क्योंकि टाइम मैनेजमेंट आपको पता है कि 100 सवाल 120 मिनट काफी कम समय, और कम समय में इतनी सब चीजें एक साथ करना पॉसिबल नहीं, तो ऐसे सवाल बनाए जाते हैं जो आसानी से हो सके। NTSE के बारे में एक चीज जान लो, ये एग्जाम सिंपल है लेकिन सिलेक्शन टफ है। एग्जाम सिंपल है मतलब सरल सरल सवाल, वन लाइन, एक सवाल में एक, एक लाइन में एक जवाब या ऐसी टाइप के हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन सिलेक्शन टफ क्यों हो जाता है? क्योंकि जब इतने सरल चीजें होती है तो जो कट ऑफ है वो हाई जाता है। You can imagine अगर आप 180 भी ला रहे हैं तो भी आप नहीं मान के चलते कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आप सेकंड स्टेज क्वालिफाई कर लेंगे। तो in some states 150 is enough, in some states 180 is enough, और 180 is not even enough. So discussion इस बात पे निर्भर है कि आपका स्टेट कौन सा है, और इस बात पर भी निर्भर है कि उस समय पर आपके साथ कितने लोग पेपर दे रहे हैं। आज जो कंडीशन हमारे सामने है, कोविड की वजह से बहुत सारे स्टेट्स में या बहुत सारे बच्चों ने पेपर नहीं दिया है और बहुत सारे बच्चे प्रिपेयर भी नहीं कर पाए। बहुत सारे बच्चे जहां से प्रिपेयर कर रहे थे वहां से प्रिपरेशन ठीक से हो नहीं पाई है। सो, इसीलिए Doubtnut पर उसका सॉल्यूशन अवेलेबल है, ठीक है। तो यार बात करते हैं, पहला सवाल था कि, आ, इफ पॉलिनोमियल ऐसा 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 और दूसरा पॉलिनोमियल है कुछ ऐसा, अगर x बाई टू से दोनों डिवाइड होते हैं और रिमाइंडर सेम आता है, बात की रिमाइंडर की, तो अगर रिमाइंडर की बात करें तो मैं किस पे जाऊंगा सर? मैं रिमाइंडर थ्योरम पे जाऊंगा। रिमाइंडर थ्योरम क्या बोलती थी कि हमें अगर हम किसी भी पॉलिनोमियल को किसी लीनियर पॉलिनोमियल से डिवाइड करें, वहां वो वर्ड जो होता था ना linear, that was the most important word. मैं बात करता हूं कि लीनियर से डिवाइड करें तो जो, अ, रिमाइंडर आएगा वो पी ऑफ ए होगा, ठीक है। पी ऑफ ए क्या, पी एक्स पॉलिनोमियल है और डिवाइड कर रहा हूं एक्स माइनस ए से, यही कहानी थी, है ना। तो कुछ नहीं किया मैंने, इससे कंपेयर किया कि अगर x माइनस टू है तो p of a कितना हो जाएगा, यहां पर a का a की वैल्यू टू हो जाएगी। अब दो पॉलिनोमियल है, एक तो पहला ये और दूसरा ये, अगर दोनों को मैं दो से x माइनस टू से डिवाइड करूंगा तो क्या मिलेगा, जहां जहां x है वहां वहां टू रख दो, अगर जहां जहां x है वहां वहां टू रखा तो मुझे क्या मिलेगा, रिमाइंडर मिलेगा। अब वो दोनों रिमाइंडर बराबर हैं, ठीक है, दोनों रिमाइंडर अगर बराबर हैं तो मैं लिख सकता हूं दो ऐसा कुछ बराबर, किसके बराबर होना चाहिए सर, वो बराबर होना चाहिए दो टू की पावर थ्री और p two cube plus three x minus three. हाँ एक बात छोटी सी मैं बता दूं, NTSE में आप लोगों ने अगर कहीं सॉल्यूशन देखे होंगे, आंसर कीज देखी होगी, तो वहां पर जो जवाब है वो, आ, कुछ जगह सर्टेन नहीं है। सर्टेन नहीं इसका मतलब है कि वो कुछ सवाल ऐसे हैं जो जिनका आंसर नहीं निकाला जा सकता गिवन कॉन्टेस्ट में। जो सवाल दिया हुआ है उसके चक्कर में उस, उस, उस कॉन्टेस्ट में उतने सफिशिएंट इंफॉर्मेशन में उसका जवाब नहीं निकाला जा सकता, तो या तो वो सवाल गलत होगा, ठीक है, या फिर मिस इंफॉर्मेशन होगी। दोनों केसेस में आपको उन चीजों में उस सवाल में बोनस मिलता है, या तो बोनस मिलेगा या फिर वो सवाल आपके पेपर से हटा दिया जाएगा। मान लीजिए सौ पेपर, सौ नंबर में मैट या मैथ्स दोनों में से किसी चीज में अगर सौ सवाल थे और दो सवाल गलत है ऐसे, या दो सवाल ऐसे हैं जो गलत है, है ना, जो हमारे पास ऐसे हैं जो, अ, जिनकी इंफॉर्मेशन गलत है, हमारे पास नहीं, एक्चुअली पेपर में गलत आया, तो क्या किया जाएगा, या तो वो पे-, या तो वो सवाल हटा दिए जाएंगे, ठीक है, या फिर आप लोगों को हर आदमी को दो दो नंबर साथ में मिल जाएंगे, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि आपका स्टेट उसकी क्या पॉलिसी रखता है, आपकी स्टेट NTSE क्या पॉलिसी रखती है, पर मैक्सिमम केसेस में वो दोनों सवाल हटा दिए जाते हैं, ठीक है सर। तो यहां पर पी का मान निकालना बहुत आसान है, एक्स की जगह पर भी टू आएगा, बस यार मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो देखो इन दोनों से कटा तो क्या बचा, सिर्फ यहां बचा टू क्यूब, ठीक है, और two raise to power two four, minus eight plus P बराबर ये दोनों तो खत्म हो गए, यहाँ पर बचा eight P plus six minus three, ठीक है सर। तो ये आठ से आठ गया, ये चार, ठीक है, प्लस पी बराबर एट पी प्लस थ्री, ये इधर आया तो यहाँ से आया value that would be, uh, equal to one, और यहाँ से मिला सीधा सीधा सेवन पी, है ना। तो पी की वैल्यू वन अपॉन सेवन जो यहाँ पर कहीं ना कहीं नहीं थी, बट क्या था एक्चुअली जो सवाल था वो यहाँ पर पी की घात, पी की वैल्यू टू थी, या पी की, पी एक्स की रेस टू पावर टू थी। अगर रेस टू पावर टू थी तो ये ऐसा हो जाएगा, अगर ऐसा होगा तो यहाँ फोर हो जाएगा, और अगर ये फोर होगा तो यहाँ पर ये थ्री पी हो जाएगा और पी की वैल्यू वन अपॉन थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन था वो ऑप्शन नंबर टू था, जहाँ से पी की वैल्यू वन अपॉन थ्री मिल रही थी। I hope आप लोगों को ये चीज समझ में आई होगी। अगर समझ में आई तो फटाफट अंगूठा दबाते चलिए और बताते चलिए कि आपको जो चीज है, जो क्वेश्चन है, जो सवाल है वो समझ में आया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल था, for the next question let's discuss. अगला सवाल ऐसा था कि if each interior angle of a regular polygon is 160 degree, 165 degree, then the number of sides will be. हमको पता है कि हर, आ, इंटीरियर एंगल किसी भी पॉलिनोमियल का जो होता है, मान लीजिए हेक्सागन है, ठीक है, तो अगर कोई भी एन साइडेड पॉलीगन है तो उसका इंटीरियर एंगल ऐसा होता है n minus two into one eighty by n is equal to one sixty five degree, है ना। ये तो इंटीरियर एंगल का फॉर्मूला होता है सर, ठीक है। और ईच इंटीरियर एंगल का बोला गया है तो ईच इंटीरियर एंगल ऐसा होता है, ठीक है। So let's multiply the things and get the answer. So it will be 180 n minus 360 should be equal to 165 into n. 165 n इधर आएगा तो 180 में सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। So it will generate only 15 degree, 15n is equal to 360 degree और n is equal to 360 upon 15, that should be equal to 24 degree. So option number 1 in this case was the correct. चलिए आगे बढ़ते हैं सर। आगे क्या मिलेगा? आगे एक और सवाल मिलेगा। सवाल तो हमारे पास होने वाले हैं, ठीक है। The measure of three angles of a triangle are in ratio 3 4 5, then the measure of the greatest angle. देखो एक सबसे बड़ी समस्या यहाँ पर यह थी कि अगर साइड का रेशियो 3 4 5 होता है, किसका? साइड का, तो हमें पता है कि वो 90 डिग्री वाला होता है। 3 4 5 वाली साइड रेशियो एंगल कौन सा होता है सर? ये 5 होती है, 3 हो सकती है, ये 4 हो सकती है, ठीक है। सो हाइपोटेनस हमेशा 5 होती है और उसमें से आप बेस और हाइट किसी को भी ले सकते हैं। बाकी जो दो, दो रिमेनिंग साइड है वो 3 4 होती है। लेकिन यहाँ उलझाने की बात थी कि तीन एंगल का मेजर अगर तीन एंगल का रेशियो 3 4 5 है, साइड का नहीं, किसका? एंगल का। मैं कई बार बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए बोलता हूँ कि what is the sum of three sides of angle और sum of three sides of triangle, तो वो पहले बोलते हैं कि सर 180, 180 डिग्री, ठीक है। तो this is the same case.
This is the same case, पर यहां पर बचने के लिए आप लोगों को 90 डिग्री नहीं दिया था। अगर यहां पर किसी ऑप्शन को काट कर मान लीजिए 3 को काट कर 90 डिग्री दिया जाता, और अगर किसी बच्चे के दिमाग में ये बात होती कि जहां 3 4 5 साइड है वहां पर 90 डिग्री है, तो वो 90 लगाता, वो ये नहीं पढ़ता कि एंगल के बारे में बात की, साइड के बारे में बात नहीं की। बात समझ में आई? अगर हमें साइड की बात है तो 3 4 5 पे 90 डिग्री होगा, पर 90 डिग्री कौन सा होगा? जो 5 के अपोजिट एंगल होगा। लेकिन अगर एंगल के बारे में बात है तो ऐसा नहीं बोल सकते, तो क्या करेंगे? तो पहले एंगल को मैंने 3x माना, इसे 4x माना और इसे 5x माना, और फिर क्या किया, फिर सभी का सम कर दिया। सम कितना होता है? अगर ट्रायंगल के बारे में बात की है तो sum of 3 angle of a triangle is equal to 180 degree. ऐसे सवाल आप लोगों ने अपनी स्कूल एग्जामिनेशन में बहुत सारे किए होंगे। That would be equal to 180 degree, ठीक है, और x is equal to 180 degree divide by 12। Fine. अब बात कर रहे हैं कि सबसे बड़ा एंगल कौन सा होगा, तो सबसे बड़ा एंगल 3 4 होगा या 5 होगा? 5x होगा। So the angle will be 180 by 12, that is the value of x into 5 will be 5x, ठीक है सर। तो यहां से जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास आंसर आ जाएगा। यहां से तो ये कटेगा 15 बार, है ना, 15 बार कटा और 15 5 75, that is 74। Option number 1, option number 4 इसका सही जवाब था। राजस्थान में आया हुआ सवाल है और ये मान के चलिए कि राजस्थान के जो सवाल हैं या राजस्थान स्टेट के जो सवाल हैं वो कहीं ना कहीं सेम होते हैं। बाकी स्टेट मसलन मध्य प्रदेश, ठीक है, उसी के जैसे हो जाता है गुजरात, उसी के जैसे होता है उत्तर प्रदेश और बिहार, ठीक है। बिहार में हो सकता है कभी-कभी कंडीशन अलग हो जाए, बट जो दो स्टेट्स हैं, हरियाणा की अगर बात की जाए तो वहां पर पेपर थोड़ा सा टफ होता है, ठीक है। तो, अ, पेपर टफ होता है, दिल्ली का पेपर काफी अलग होता है, ठीक है। उड़ीसा अपने आप का पेपर बनाता है तो वो अपने बोर्ड में थोड़ी सी अलग चीजें रख के रखा हुआ है। कुछ चीजों में या कुछ स्टेट्स में 9वीं क्लास में ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा दी जाती है, कुछ स्टेट में 9वीं क्लास में या 10th क्लास में सेट्स पढ़ा दिए जाते हैं, है ना। आप लोग सेट थ्योरी किसी किसी स्टेट में चलता होगा, वो जो क्लास 11th में सीबीएसई में बनी हुई है। तो आ, घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आप ये सवाल देखें तो ये मान के चले, अगर आपने प्रीवियस ईयर सवाल भी देखे स्टेज 2 की प्रिपरेशन के लिए, तो ये मान के चले कि वो हमारे स्टेट का नहीं है, वो किसी और स्टेट में पूछा गया है, वहां के स्टेट का सवाल हमें स्टेज 2 में परेशान नहीं करता, स्टेज 1 का सवाल स्टेज 2 में परेशान नहीं करता, ठीक है। तो आ, दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप बात करें इस सवाल की तो सवाल है कुछ ऐसा कि इफ आ, इसके पहले कुछ था, हाँ, if each face of cube is 144 centimetre, cube is cut by a plane parallel to its base in two equal parts, then the total surface area, ठीक है, this is the wrong word here, it should be area here, of both the parts will be. थोड़ी सी सोचने वाली बात है, हमें टोटल सरफेस एरिया निकालना है दोनों पार्ट्स का, ठीक है। तो देखो सवाल थोड़ा समझने वाला है और परेशान भी करने वाला है। ये क्यूब है सर, ठीक है, और इसकी जो ईच सरफेस एरिया मतलब ईच फेस, हर फेस का जो एरिया है वो कितना है 144। अगर हर फेस के बारे में बात की है तो मैं इतने इतने फेस के बारे में बोल सकता हूं कि ये जो फेस है इसका एरिया 144 सेंटीमीटर स्क्वायर है। कितना है? 144 सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर 144 सेंटीमीटर स्क्वायर है, एक बात बताओ छोटी सी, ये ए क्यूब में तीनों साइड बराबर, तो ये भी ए और ये भी ए। अगर आप क्यूब को देखें तो उसकी जो साइड है उसका एरिया तो एक एक स्क्वायर के एरिया के बराबर होता है, क्योंकि क्यूब की जो साइड होती है वो स्क्वायर फॉर्म की होती है, तो उसका जो एरिया आएगा वो कुछ नहीं होगा, वो एरिया ऑफ स्क्वायर होगा। तो मैं यहां से बोल सकता हूं कि ये वाला जो स्क्वायर है इसका एरिया अगर 144 है, then the side of this cube should be 12 centimetre, fine और नॉट। तो हमारे पास ए मिला 12, ठीक है सर, 12 मिलता है। फिर क्या करते हैं, फिर हमने थोड़ा सा इसमें गुणा गणित लगाया। गुणा गणित ये लगाया कि हमने इसे दो बराबर पार्ट में काट दिया। कैसे? एक ऐसा चाकू लिया और इसे ऐसे खच्च से काट दिया, खच्चा, ठीक है। अगर दो पार्ट में काटा तो हमारे पास दो छोटे छोटे क्यूब मिलेंगे। वो कैसे मिलेंगे? वो कुछ ऐसे मिलेंगे। पहला तो क्यूब ये होगा और दूसरा जो क्यूब होगा वो भी कुछ ऐसा होगा, है ना सर। तो देखो इन दोनों क्यूब में बहुत कुछ चीजें सेम है। बहुत कुछ चीजें में क्या क्या सेम है सर, ध्यान से देखने पर आपको पता चल जाएगा। हमने जिसे काटा है और हमने जिस साइड से क्यूब को काटा है उस साइड में उसके अलावा बाकी जो साइड है उन पे फर्क नहीं पड़ा। फर्क नहीं पड़ा मतलब जैसे मैंने इस साइड को काटा तो ये साइड कटेगी, ये साइड कटेगी, ये साइड कटेगी, बट ये जो साइड है वो सेम रहेगी, ये जो साइड है वो भी सेम रहेगी, ये साइड भी सेम रहेगी, ये भी साइड सेम रहेगी, सिर्फ चेंज होगा। तो जैसे ये ए था तो ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये भी ए होगा। चेंज क्या होगा? चेंज होगा ये साइड जो दो बराबर पार्ट में टूटी तो ये ए बाई टू और ये भी ए बाई टू, ठीक है। अच्छा बेस के पैरेलल है तो अगर बेस के पैरेलल भी काटोगे तो भी वैसे ही कटेगा, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए तो अब हमें क्या करना है कि total surface area of both the parts, मतलब इन दोनों का सरफेस एरिया निकाल के ऐड कर दो, ठीक है। तो एक सोचने वाली बात छोटी सी ऐसी है कि देखो अगर इस सरफेस का एरिया 144 है, ठीक है, और या फिर सीधा सीधा कह दो कि ये जो बना है ये क्यूबॉइड बना है। अब इस क्यूबॉइड का एरिया आप लोग निकाल सकते हो, टोटल सरफेस एरिया क्यूबॉइड का हमको पता है, अगर वो पता है तो ऐसा एक और बना हुआ है, तो टोटल सरफेस एरिया जो हमसे पूछा था उसको डबल कर देते हैं, Total surface area of cuboid वो कैसे निकालेंगे सर? वो हमारे पास आसान सा तरीका है, आपको क्यूबॉइड का टोटल सरफेस एरिया निकालना आता है, two, two times of L B, B H और एच एल। तो क्या करें, देखो ये टूट किसकी वजह से आया, ये दो इन दोनों की वजह से आया। अब एक और दो आएगा जो ये बताएगा कि ये जो क्यूबॉइड है इसका सरफेस एरिया कितना होगा, ठीक है, वो कितना आएगा, L B plus B H plus H L, ठीक है। ये तरीका है, तरीका आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। हमने क्या किया, हमने एल को माना ए, बी को माना ए और एच को माना ए बाय टू, तो ये दो दूनी चार तो बाहर हुए, ये हुआ ए गुणा ए, ए स्क्वायर, ये ए स्क्वायर बटा दो और ये भी ए स्क्वायर बटा दो, हाँ या ना? बिल्कुल एग्री करते हो इस बात से, ठीक है। तो आ, कहानी में छोटा सा ये हो जाएगा ए स्क्वायर, ये ए स्क्वायर, यहां से मिलेगा एट ए स्क्वायर, कितना sir, eight A square. A square की वैल्यू आपको पता है जो हमने पहले ही लिखी थी 144, तो 144 को 8 से गुणा कर दो, पहला तरीका। दूसरा तरीका ये था, ठीक है, ये पहला तरीका है जो हम लोग सिस्टमेटिक वे में जा सकते हैं। दूसरा तरीका ये कि मान लो अगर आप इसे काटोगे तो आपके पास जितनी सरफेस है वो तो रहेगी, हमने किसी सरफेस को काट के नहीं फेंका, हमने सरफेस बढ़ाई। जैसे अगर ये पेन है, अगर मैंने इस पेन को काटा तो मान लो दो पार्ट में काटा, तो जो सरफेस है ना नई वाली, जहां से ये कटेगा वो दो सरफेस नहीं आएगी, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। सो इन दिस केस मान लो जैसे स्टार्टिंग में अगर इस क्यूब का आप एरिया निकालो तो वो कितना आएगा, सिक्स ए स्क्वायर। अगर इसे दो बराबर पार्ट में काटा तो एक तो ये एरिया मिलेगा नया वाला, और दूसरा इसके पीछे बैक वाला जो एरिया होगा वो मिलेगा काटने पर। ये वाला एरिया कितना, ये वाला पुराने इतने एरिया, एरिया जितना, मतलब ये वाला जो एरिया है वो भी इस सरफेस के एरिया बराबर होगा और ये वाला जो एरिया होगा वो भी इस सरफेस के एरिया बराबर होगा। तो ये ए स्क्वायर और ये स्क्वायर दोनों मिलाकर बना दो ए स्क्वायर, टोटल मिला के that will be eight A square. तो अब एट ए स्क्वायर वाली कहानी बहुत आसान है, ठीक है। अगर आसान है तो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग इसे आसानी से डील कर सकते हैं, ठीक है। So, uh, one forty four into A square का मान तो वन फोर्टी फोर है यार, तो six into one forty four, option number one, one one five two centimetre square, ठीक है सर। तो, uh, you can go by this method and you can go by this method, that method, that method also. दोनों समस्याओं में, दोनों मेथड में हमारे पास जो जवाब है वो सेम है, ठीक है। सो मैं, मुझे वो मेथड सही लगती है क्योंकि वहां पर मुझे ना तो ए निकालने की जरूरत है, ना ज्यादा कुछ कैलकुलेशन करने की जरूरत है। हालांकि ए निकालने की जरूरत यहां भी नहीं थी, ठीक है। देखो मैथ्स में क्या होता है बेसिकली, uh, स्टैटिस्टिक्स में, uh, और सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में, वहां पर आप चीजों को जितना लास्ट में सॉल्व करोगे उतना सही होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने यहां से ए की वैल्यू 12 निकाल ली कि अगर ए स्क्वायर वन फोर्टी हुआ तो ए की वैल्यू 12, लास्ट में उसकी जरूरत ही नहीं है, तो हम क्यों निकाल के बैठे, हमें ए स्क्वायर से ही काम हो गया है ना। सो, uh, बेटर है हम लोग आगे बात करते हैं। Okay, if cosec A is equal to 2, ठीक है सर, Then the value of tan A plus cos A divided by L plus sin A. अब यहाँ L plus sin A का पंगा है, है ना, it is not L plus sin A, it's 1 plus sin A. तो यहाँ पर एक समस्या ये भी है, तो 1 plus sin A sir, 1 plus sin A, देखो मैं छोटी सी आप लोगों को ट्रिग्नोमेट्री के बारे में कुछ कुछ चीजें बताता हूं। मैंने लिखा sine square A plus cos square A बराबर 1, सबसे बेसिक आइडेंटिटी ट्रिग्नोमेट्री की जो हम लोग आज तक पढ़ते हैं। उसमें मैंने लिखा, अगर मैंने लिखा साइन स्क्वायर ए या फिर साइन स्क्वायर को इधर रहने दिया, कॉस स्क्वायर ए लिख दिया, cos square A is equal to 1 minus sine square A. अब 1 माइनस साइन स्क्वायर को A minus A square minus B square की तरह ट्रीट किया जा सकता है क्या, कुछ ऐसा? तो कॉस स्क्वायर ए को ऐसा लिख सकते हैं 1 plus sine A into 1 minus sine A, ठीक है। तो ये जो 1 प्लस साइन ए उसे आप वहां से शिफ्ट कर सकते थे, लेकिन कैलकुलेशन यहां से लंबा होता, क्या होता, लंबा कैलकुलेशन होता। तो क्या करेंगे सर, देखो अगर कोसेक ए की वैल्यू 2 है, कोसेक ए बराबर 2, तो साइन ए बराबर 1/2, ठीक है। क्या ये वैलिड है? बिल्कुल वैलिड है। साइन ए वन एक बटा दो कब होता है, ठीक है, साइन ए सर 1/2 होता है 30 डिग्री पर, 30 डिग्री पर होता है, ठीक है। तो मुझे जो मान निकालना है, मुझे जो वैल्यू निकालनी है, मैंने लिखा tan A plus cos A और 1 प्लस साइन ए, इसकी जगह मैं लिख सकता हूं tan 30 plus cos 30 plus एक प्लस साइन 30, ठीक है। tan 30 कितना, tan 30 root, uh, one upon root three, so एक बटा रूट तीन धन cos 30, cos 30 root three बटा दो और sine 30, sine 30 one divided by one by two. So, uh, it will generate a simple result 1 upon root three. देखो ये जो है ना 1 प्लस वन बाई टू, ये थ्री बाई टू होता है, तो root three by two plus और ये भी थ्री बाई टू, टू से टू कटा, रूट थ्री बाई थ्री अगर आपको पता हो तो रूट थ्री बाई थ्री को तो मैं ऐसा लिख सकता हूं, तो ये आया two by root three, option number 2 in this case. आसान सा। देखो एक छोटी सी बात ना, मैथ, मैथ्स और ट्रिग्नोमेट्री के बारे में और NTSE के बारे में आप लोग समझ लो। देखो NTSE में जो सवाल होते हैं मैथ्स के या किसी भी सब्जेक्ट के, वो आपके बोर्ड के सवालों से बहुत आसान होते हैं। So if you are comfortable with your board examination, and I think everyone should be comfortable with his or her board examination, then he should be or he or she should be comfortable with the NTSE examination. NTSE life में सिर्फ एक बार दे सकते हो, कितनी बार? एक बार। आप दसवीं दो बार कर सकते हो, तीन बार कर सकते हो, चार बार कर सकते हो, अगर किसी का पर्सनल इंटरेस्ट हो तो, बट NTSE जीवन में एक बार दी जा सकती है। और ये एक बार जो देने वाली एग्जाम है ये बहुत सिंपल होती है। अगर आपका NTSE में सिलेक्शन होता है, अगर आप NTSE स्कॉलर्स बनते हो, तो आप बहुत छोटी उम्र में बहुत बड़ी चीज अचीव कर लेते हो। So, uh, it is most important examination, इसको आप लोग इजीली इग्नोर नहीं करना चाहिए। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो सोचते हैं कि यार हमें NTSE तो कोई मतलब नहीं है, हम हमारे लिए बहुत सिंपल एग्जाम है, हम लोग कर लेंगे ऐसा वैसा। अगर इसको शुरू से अच्छे से किया जाए तो बहुत आसान और बहुत फायदेमंद परीक्षा भी है। तो, uh, discriminant of the quadrat, of the quadratic equation ऐसा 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 और कुछ इस तरह से। सो हमें डी की वैल्यू निकालनी है सर, ठीक है। तो, uh, आसान सी चीज है यार, डी क्या होता है sir? B square minus four A C. B square minus four A C क्या निकालना आता है? बिल्कुल आता है, ठीक है। तो हमने निकाला बी स्क्वायर, देखो कंपेयर करो three root three x plus seven x plus root three बराबर शून्य। मैंने लिखा डी, डी क्या होता है? B square minus four A C. B का वैल्यू कितना, ए का वैल्यू कितना, सी का वैल्यू कितना, फटाफट बताओ। ए का वैल्यू थ्री रूट थ्री, तो थ्री रूट थ्री, बी का वैल्यू सेवन और सी का वैल्यू रूट थ्री। सवाल को थोड़ा सा समझने की कोशिश करना चाहिए। ये जो रूट थ्री है ना और ये थ्री है, अगर ये दोनों साथ में दिया है मतलब मल्टीप्लाई तो होना ही होना है, तभी जाके जो ऑप्शंस हैं वहां पर कहीं भी रूट थ्री या इररेशनल ऑप्शंस में नहीं है। अगर इररेशनल ऑप्शंस में नहीं है इसका मतलब साफ साफ है कि ये थ्री रूट थ्री और ये थ्री आपस में मल्टीप्लाई तो होंगे ही होंगे, और वो होगा भी यार, फॉर्मूला ये दे रहा है। तो मैंने लिखा seven square minus four three root three into three, तो ये तो हुआ forty nine minus four into three, root three into root three हो जाता है तीन, तो यहां से आया फोर्टी नाइन माइनस तीन चौक बारह, बारह तिया छत्तीस, तो ये आया तेरह। So answer is option number दो, विकल्प नंबर दो इसका सही जवाब था। ठीक है, कितना एक मिनट से भी कम में होने वाला सवाल है यार ये तो। आप लोगों ने देखा है कि जिस तरह से हम सवाल सॉल्व कर रहे हैं, जो जो सवाल हम लोगों ने सॉल्व किए हैं वो सारे के सारे एक मिनट से कम में सॉल्व हो रहे हैं। ठीक है, तो आ, the following are the points obtained by the kabaddi team in various matches. The median of the points obtained by the kabaddi team, है ना। तो बताओ यार मीडियन क्या होता है? बहुत आसान सी चीज है, मीडियन में कुछ नहीं होता सर। सबसे पहले इन सभी को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दो, उसके बाद देखो कि जो ऑब्जर्वेशन मी, आ, जो ऑब्जर्वेशन है वो कितने हैं, और उसके बाद ऑब्जर्वेशन में इनकी मिडिल वैल्यू कौन सी है। तो देखो ये जो सवाल है ना, ये या तो आपने क्लास एट्थ में अपने स्टेट बोर्ड में किया होगा, ठीक है, या फिर आपने क्लास नाइन्थ में तो जरूरी कर लिया होगा।
I think, I think so, मैं मतलब ऐसा तो आप लोगों ने किया ही किया होगा यार। तो आ, फटाफट बताओ क्या इसे आप लोग कर सकते हो, ठीक है, फास्ट फास्ट। देखो सवाल था, पहले लिखा दो, तो दो, दो सबसे छोटा है, उसके बाद देखा बेसिकली इस चीज में ना, इस सवाल में आपको कुछ नहीं करना था, आपको ऑब्जर्व करना था कि कौन सी चीज किसके बाद आ रही है। जब इतना डेटा होता है तो हम परेशान हो जाते हैं कि सर कौन सी चीज किसके बाद आ रही है, ठीक है। तो हमने सबसे पहले ये किया, और वो करने के जरूरत पहले काउंट भी कर सकते हो, ठीक है, पूरा लिखने की जरूरत नहीं होगी। मैंने पहले काउंट कर लिया कितने ऑब्जर्वेशन, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। कितने ऑब्जर्वेशन है सर? पंद्रह ऑब्जर्वेशन है। तो पंद्रह अगर ऑब्जर्वेशन है तो मीडियन क्या होगा? अगर ऑब्जर्वेशंस ऑड होते हैं तो मीडियन होता है n plus one by two observation, मतलब जो आठवां ऑब्जर्वेशन होगा पंद्रह प्लस एक बटा दो, मतलब आठवां ऑब्जर्वेशन। तो मुझे यहां से आठवां निकालना है, मैं क्यों पूरे पंद्रह को अरेंज करूं? मैंने अरेंज किया सिर्फ आठ तक, ठीक है, आठ तक अरेंज किया तो दो के बाद आएगा सर पांच, पांच है, फिर उसके बाद आएगा छह, छह भी है, सात है क्या, सात भी है, आठ है क्या, आठ भी है, फिर क्या है, फिर हमारे पास नौ कहीं पर है, नहीं है, दस कहीं पर है, बिल्कुल है, तो दस यहां पर है, ठीक है, दस, अच्छा आठ के बाद नौ भी था तो नौ भी मैंने लिखा। मैं वही बोल रहा हूं कि हमारे पास जो ऑब्जर्वेशन है ना उनको अरेंज करना, उसके बाद दस, हमें कौन सा काउंट करना है, हमें करना है आठवां। दस के बाद क्या ग्यारह है, नहीं है, बारह है, नहीं है, तेरह है, वो भी नहीं है, बचा है fourteen. So fourteen is the is the eighth observation. हमें बाकी इसके बाद के निकालने की जरूरत भी क्या है? आप लोग कहीं पे आंसर की देखोगे, कहीं पे सॉल्यूशन देखोगे ना, तो पहले तो वो लिखेंगे कि arranging all them in ascending और descending order, then what is the need of them? We are not solving the board examination paper, we are just solving the NTSE paper. So we need to count only the eighth observation. तो हम लोगों ने पहले नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन निकाल लिए। अब जैसे मान लो दस लोग खड़े हैं, अगर मैं उनके ऑर्डर को बदलूंगा तो भी दस के दस ही रहेंगे ना। तो अब अरेंज कर लो, चाहे असेंडिंग डिसेंडर में पहले करो या बाद में करो, नंबर ऑब्जर्वेशन काउंट कर लो, बाद में भी आपको वही कहानी करनी है। तो वो काउंट कर लिया, आठवां काउंट कर लिया, आठवां होगा fourteen. So option number one is the correct answer in this case. ठीक है सर, आगे, ठीक है, okay. Vaibhav takes 24 minutes to complete one round of circular path of a sports field while Rohan takes 18 minutes for the same. ठीक है, suppose both of them start from the same point at the same time and go in the same direction, how much time they will meet again for the starting point. तो सर ऐसी कहानियों में ना हम कुछ नहीं करते हैं। देखो ये वैभव भाई साहब जो है वो 24 मिनट लेते हैं, और आगे कहानी है कि जो रोहन सर हैं वो लेते हैं 18 मिनट।
तो ऐसा टाइम जब ये दोनों शुरू, एक जब दोनों शुरू से शुरुआत करते हैं, मतलब दोनों एक साथ खड़े हैं, लेट्स स्टार्ट द रनिंग, दोनों शुरू से शुरू करते हैं और दोनों साथ में दौड़ना शुरू करते हैं। और अगर दोनों साथ में दौड़ना शुरू करते हैं तो रोशन तो 18 मिनट में खत्म कर देगा इसके बाद में वैभव आएगा, वो लेट करेगा, जिसका टाइम ज्यादा वो लेट करेगा ना। 24 मिनट इसको लगते हैं, इसको 18 मिनट लगते हैं, तो ये फास्ट होगा या ये फास्ट होगा? फास्ट ही होगा। तो 18 मिनट वाला यहाँ पहुँचा, 18 मिनट वाला पहले पहुँच जाएगा, तब तक मान लो ये यहाँ पहुँच गया, फिर राउंड खत्म करके ये यहाँ पहुँचा, तो दोनों एक साथ नहीं मिल सकते पहले राउंड में। दूसरे में मिलेंगे क्या? दूसरे में ये फिर आएगा 18 के बाद फिर 18, मतलब 36 मिनट पे, और ये 36 में आधी दूरी पहुंचेगा, ये 36वें मिनट पर यहाँ होगा। तो ये दोनों कब मिलेंगे? ये दोनों ऐसे केसेस में हम निकालते हैं एलसीएम। सीधा सीधा निकालो कि 24 और 18 का एलसीएम कितना, just count the LCM of 24 and 18, क्योंकि यही वो नंबर है जो 24 और 18 दोनों से डिविजिबल है। और अगर वो 24 और 18 दोनों से डिविजिबल है तो हम बता सकते हैं कि ये नंबर इससे डिवाइड होगा। सर तो 24 18 का एलसीएम कितना होगा फटाफट बता सकते हैं, ठीक है। सो, uh, 72, I think 72 is the correct option number 3। चलिए आगे लिखा है कि अगर 10p बराबर इतना इतना इतना, then the value of p, तो p का मान कितना होगा? अगर 10p या tan 3p, not p, tan 3p होता है इतना इतना इतना, then the value of p, अगर p 90 डिग्री से कम है तो, अगर p 90 से कम है तो 3p क्या 90 से ज्यादा हो सकता है? सोचने वाली बात है कि अगर p 90 से कम है तो क्या 3p 90 से ज्यादा हो सकता है? आप लोगों को फटाफट बताना है सर, ठीक है। देखो p मान लो 89 है, 90 से कम है, 3p तो ज्यादा हो जाएगा, तो क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे, सबसे पहले इसे निकालो, ठीक है। और आप लोगों से जिस, आ, बेसिकली अगर राजस्थान में सवाल पूछा है तो ये क्लास टेंथ के कॉन्टेस्ट से बाहर है। ऐसा क्यों बाहर है? क्योंकि ये सवाल टेंथ क्लास के लिए सफिशिएंट नहीं है। टेंथ क्लास में जो ट्रिग्नोमेट्री है उसमें पूछा जाता है, या टेंथ क्लास में जो त्रिकोणमिति, वहाँ ये पूछा जाता है कि ये जो सवाल है या एंगल जो होते हैं सारे के सारे 90 डिग्री से कम होते हैं दसवीं क्लास में। अब यहाँ पर ये थ्री पी के मान दे दिया, थ्री पी नब्बे से ज्यादा हो सकता है, तो यहाँ पे जो डबल डबल आंसर है ना वो इसी केस की वजह से आ रहे हैं, ठीक है। तो सर पहले तो निकाल लेते हैं क्या आ रहा है यार। टेन थ्री पी बराबर साइन फोर्टी फाइव कितना होता है सर? साइन फोर्टी फाइव होता है वन, कॉस फोर्टी फाइव भी वन, और ये आता है वन बाय टू, ठीक है सर। तो ये कितना हो जाएगा? ये थ्री बाय टू, तो टेन थ्री पी बराबर थ्री बाई टू। अब ये कौन सी नई कहानी है? अगर ये नई कहानी है तो इस कहानी में बहुत कुछ लोचा है। लोचा ऐसा है जो आप लोगों को इजीली समझ में नहीं आएगा।
अच्छा one by two, root two, root two, root two, fine. तो ये रूट टू और ये रूट टू, ये हुआ वन, तो यहाँ से हो जाएगा ये one by two plus one by two, यहाँ से आया टेन थ्री पी बराबर वन, ऐसा कुछ। तो अगर टेन थ्री पी बराबर वन है तो टेन वन कब होता है सर? हमें पता है कि 45 डिग्री पर होता है। कब होता है? टेन होता है 45 डिग्री पर एक। इतना समझ में आया क्या? टेन वन कब होता है? 45 डिग्री पर। तो हमने लिखा कि टेन वन हमेशा या टेन 45 डिग्री पर होता है वन। इसके अलावा टेन वन कब हो सकता है? इसके अलावा अब देखो, अगर P 90 डिग्री से कम है तो थ्री पी किससे कम होगा? Three P three into ninety two seventy degree से कम होगा। मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि ये जो चीज है वो दसवीं क्लास के कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से नहीं पूछी जानी चाहिए थी। तो अगर ये इससे कम हुआ तो ऐसा नहीं है कि 45 के बाद कभी 10 एग्जिस्ट नहीं करता या 90 के बाद 10 एग्जिस्ट नहीं करता। दसवीं क्लास में होता है कि दसवीं क्लास में एंगल 90 तक ही होता है मैक्सिमम बोर्ड्स में, ठीक है, लेकिन एंगल जो होता है वो कोण जो होता है वो 90 से ऊपर भी जाता है, कहाँ तक जाता है हमें नहीं पता, ठीक है, इनफाइनाइट तक, अनंत तक जाता है। तो ये 270 से कम है, अगर ये 270 से 70 से कम है तो ऐसे बहुत सारे एंगल हो सकते हैं जहाँ ये एक हो सकता है। क्या क्या एंगल हो सकते हैं? कुछ मत करो, 45 में 180 और जोड़ दो, तो 45 के बाद 180 डिग्री के बाद फिर जो एंगल होगा वहाँ पर भी टेन एक सौ या टेन दो सौ पच्चीस वन होगा। फिर क्या होगा, उसके बाद एक और कहानी होगी, इसके बाद फिर इसमें 180 जोड़ दो, पर इसमें 180 जोड़ने पर थ्री पी जो होगा वो 270 से ऊपर पहुँच जाएगा, जो हमें नहीं चाहिए। मतलब ये जो थ्री पी है ये या तो 45 हो जाएगा या फिर 225 हो जाएगा, ठीक है सर। तो अगर P का मान या तो 15 डिग्री आ जाएगा या फिर यहाँ से 75 डिग्री आ जाएगा, option number 3। So this is the right answer in this case. Okay, the ratio of length of vertical road and the length of its shadow is root three one. देखो थोड़ा ध्यान से देखना ना, मैं आप लोगों को सवाल एक बार इन्वर्ट करके दिखाता हूँ। सवाल पहला ये था, दूसरा ये था, तीसरा सवाल जो था वो कहीं ना कहीं चौथा पांचवा सवाल ट्रिग्नोमेट्री पर, ठीक है, उसके बाद फिर सवाल ट्रिग्नोमेट्री पर, उसके बाद फिर सवाल ट्रिग्नोमेट्री पर, और फिर सवाल कहीं ना कहीं ट्रिग्नोमेट्री पर। ये ट्रिग्नोमेट्री से आसान हो सकता था, ठीक है। तो आ, तीन सवाल ट्रिग्नोमेट्री पर आए, इसका मतलब है कि ट्रिग्नोमेट्री बहुत काम की चीज है। तो देखो एक length, the ratio of length of vertical road, तो मान लो ये वर्टिकल रोड है, ठीक है, ए बी लेंथ है, और इसकी शेडो जो आ रही है उसका इसके साथ जो रेशियो है ये सी डी है। तो शेडो का that means we can say the length of A B divide by C B is equal to root three by one.
और ये एंगल किसके बराबर, ये एंगल टेन थीटा के बराबर। तो एंगल ऑफ एलिवेशन यही एंगल होगा जो ये एंगल होता है, हमें पता है। तो यहाँ पर एंगल की वैल्यू आ जाएगी सीधा सीधा 60 डिग्री। तो सन का एलिवेशन 60 डिग्री हो जाएगा। तो आ, दूसरा सवाल ऐसा था कि in the given figure BE या DE पैरेलल टू बीसी, और अगर एडी ये चीज और डीबी ये चीज थ्री रेशियो फाइव है और एसी 16 यूनिट्स है, तो एई कितना होगा? तो हमें पता है यार कि अगर ये दोनों पैरेलल है तो एडी बटा DB is equal to AE बटा एसी, या तो ऐसे निकाल लो या फिर इन दोनों का रेशियो सम करके निकाल लो, तरीका वही है, ठीक है। So in this case let suppose this is x that we have to count, then what should be, it should be 16 minus x. बस फटाफट निकालो यार, ठीक है। एडी का मान 3, तो थ्री अपॉन फाइव ये हो जाएगा, यहां से three upon five is equal to x upon 16 minus x. So, uh, that should be equal to 3 into 16 minus 3x is equal to 5x. यहां से कहानी 48 is equal to 8x और x is equal to 6. तो 6 यूनिट्स का सही जवाब था इस आंसर में, इस सवाल में। तो, आ, in a single throw of two dice what is the probability of getting a total of 8? तो देखो अगर दो डाइस फेंकी जाती है, ठीक है, तो कई बार क्या होता है बच्चे जो बोर्ड का पैटर्न होता है ना उसी से क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। मैं फिर बता रहा हूं कि ऐसा हमें नहीं करना है। हमें क्या करना है, हमें यह करना है कि 8 हम कैसे बना सकते हैं नेचुरल नंबर्स का सम करके। तो नेचुरल नंबर कौन से, अगर मैंने एक डाई फेंकी तो मुझे मिलता है 1 2 3 4 5 और 6। टोटल आउटकम कितने होंगे अगर एक डाई को फेंकेंगे तो टोटल आउटकम होंगे 36, अगर दो डाई को एक साथ फेंकेंगे तो। तो 8 इनके सम से कैसे बन सकता है? अगर मैं एक लूं पहला पे और दूसरे पे चाहिए 7 तब जाके 8 बने, तो ये तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि 7 तो हमारे पास है ही नहीं, 6 तक है। 2 लिया तो 2 प्लस 6 हो जाएगा। अच्छा 6 प्लस 2 भी चलेगा क्या? क्यों ऐसा क्यों? या तो पहले पे 2 दूसरे पे 6 आ जाए, या फिर पहले पे 6 दूसरे पे 2 आ जाए। वैसे ही मैं 3 प्लस 5 की बात कर लूं तो 5 प्लस 3 की भी बात करूंगा। वैसे ही मैं 4 प्लस 4 की बात करूं, अब दूसरे में 4 प्लस 4 का तो मतलब नहीं, पहले पे 4 आए दूसरे पे 4 आए, बात तो सेम है। टोटल आउटकम हुए 5, तो पांच बटा छत्तीस सही जवाब है इस चीज का, ठीक है। तो यार सवाल बहुत थे, बहुत सारी चीजें थी, लेकिन हमें यह देखना था कि पेपर कैसा था। ये पेपर हमने इसलिए बनाया, सेशन का इंपॉर्टेंट क्या था, सेशन का इंपॉर्टेंस ये था कि जो बच्चे बहुत बार कई बार डीमोटिवेट होते हैं, कई बार बोलते हैं कि पेपर सिंपल था, आंसर तो आप लोगों को बताना था ही, वो तो एक प्राइमरी यूज होता है, ठीक है। दूसरा यूज है कि जो लोग क्लास 9th में है, they can start their preparation for the NTSE class 10th। It is very easy, very simple and very useful examination for your future. So start for the examination and think about it. Thank you.